हेलो स्टूडेंट्स, मैं संदीप सिंह वेलकम करता हूं आपके अपने channel magnet brains Hindi medium में, जहां पर मिलता है आपको complete school education free of cost. मतलब यहां पे कुछ चैप्टर्स देखने के बाद आपको किसी भी तरीके का कोई सा भी सब्सक्रिप्शन, कोई पैकेज खरीदने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि हम लेकर के आते हैं पूरा course content free of cost and experience teachers के साथ। तो जैसा कि हम मिला करते हैं हमारे Physics सब्जेक्ट के साथ, और इन दिनों हम डिस्कस कर रहे हैं साथ मिलकर के चैप्टर नंबर 7 class 11 के लिए, जो कि है कणों के निकाय तथा घूर्णी गति। इस चैप्टर में हमने हर एक छोटे बड़े कॉन्सेप्ट्स को देखा है, समझा है, सीखा है। अब बारी है उनके इंप्लीमेंटेशन की। मतलब हम कर रहे हैं न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स को, मतलब कुछ क्वेश्चंस जो कि हमने पढ़े हैं उनके बेसिस पर कि क्या-क्या वैरायटीज हो सकती है यहां से क्वेश्चंस की, जो कि हमारे स्कूल एग्जामिनेशंस में इंपॉर्टेंट तो है ही है, साथ ही साथ अगर आप जेई एस्पिरेंट हो या फिर आप नीट एस्पिरेंट हो तो वहां पर भी ये आपको पूरी तरीके से मदद करने वाली है। तो हम प्रोसेस वाइज, स्टेप वाइज सब कुछ देखते चले आ रहे हैं और इसी सिलसिले में इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे घूर्णन गतिज ऊर्जा पर आधारित प्रश्न। मतलब जैसे हमने रैखिक गतिज ऊर्जा पढ़ी हुई है, उसी तरीके से हमने देखा है कि जब कभी कोई पिंड अपने अक्ष के परितः घूमेगा तो उसके पास में रैखिक गतिज ऊर्जा के साथ साथ घूर्णी गतिज ऊर्जा भी होगी। तो हम अल्टीमेटली डिस्कस करने वाले हैं घूर्णी गतिज ऊर्जा और रैखिक गतिज ऊर्जा, यानी टोटल काइनेटिक एनर्जी को हम डिस्कस करने वाले हैं सेशन में। इसके अतिरिक्त हम बहुत सारे मिसलेनियस क्वेश्चंस को भी देखेंगे, जहां पर हम समझेंगे कि भाई और कौन-कौन से टाइप्स के क्वेश्चंस इस चैप्टर से फ्रेम हो सकते हैं, क्योंकि इसके प्रीवियस वन सेशंस में हमने लगभग सभी तरीके के न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स को, सभी फॉर्मूले पर बेस्ड क्वेश्चंस को कर लिया है। यह हमारी न्यूमेरिकल सीरीज की हम करना चाह रहे हैं कि लास्ट सेशन है जहां पर मिसलेनियस क्वेश्चंस भी लेकर के आऊंगा, एंड ये तो हम डिस्कस करेंगे ही कि हमारी गतिज ऊर्जा पर आधारित किस प्रकार के प्रश्न होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस सेशन को फटाफट से। एंड सबसे पहला क्वेश्चन रहा यह आपके सामने, लेकिन लेकिन उसके पहले मैं एक बार आपको फॉर्मूले रिवाइज करा देता हूं जो कि बेस्ट है गतिज ऊर्जा और हमारी घूर्णी गतिज ऊर्जा पे। तो देखिए हमारे पास, हमें जैसा कि पता है कि घूर्णी गतिज ऊर्जा की जब बात आती है, है ना, तो घूर्णी गतिज ऊर्जा, तो गतिज ऊर्जा तो भाई सेम वही चीज होनी है क्या, हाफ एम वी स्क्वायर। कौन से वाले में, रैखीय गतिज ऊर्जा की जब हम चर्चा करना प्रारंभ करते हैं तो रैखीय गतिज ऊर्जा में हम कहते हैं कि ये होती है हमारी हाफ एम वी स्क्वायर। कितनी, हाफ एम वी स्क्वायर। अब हाफ एम वी स्क्वायर में हमें बात पता है कि मास के जैसा जब हम घूर्णी गतिज ऊर्जा में बात करते हैं तो जड़त्व आघूर्ण आता है आई। जैसे कि द्रव्यमान किसकी प्रॉपर्टी है भाई, इनर्शिया की, जड़त्व की, वैसे ही घूर्णी गति में जड़त्व का नाम बदल के जड़त्व आघूर्ण हो गया और द्रव्यमान एम जैसा ही बिहेवियर शो करने वाला कौन आ जाता, आई।
और इसके बाद we square मतलब वेग का स्क्वायर, तो यहां पर कोणीय वेग का स्क्वायर, तो हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। कितना आसान है ना। अब इसी तरीके से मैं कहूंगा कि तो कोई भी अगर एक मान लीजिए ये एक पिंड है, है ना, ये इसका अक्ष है, इस अक्ष के परितः ये घूर्णी गति कर रहा है, तो ये क्या होगा, अगर मैं इसको चला रहा हूं, थोड़े समय बाद मैं देखूंगा कि ये चल करके यहां से यहां तक पहुंच गया। अगर ये चल करके यहां से यहां तक पहुंच चुका है तो इसका मतलब इसने यहां से यहां तक में और रैखिक गति भी की। अगर यहां से यहां तक पहुंचा तो इसने रैखिक गति भी की, और ये घूम रहा है तो इसमें घूर्णी गति तो हो ही रही है, घूम रहा है इसका मतलब घूर्णी गति तो हो रही है। ये क्या है भाई, जिस अक्ष के परितः घूम रहा है, ये है उसका अक्ष जिसके परितः ये घूर्णी गति कर रहा है। ये इसकी पहली पोजीशन है, ए पोजीशन। थोड़ी देर बाद देखा तो मैं कहां पहुंच चुका था, बी पर पहुंच चुका था। तो कुल मिलाकर के इसमें रैखिक गतिज ऊर्जा और घूर्णी गतिज ऊर्जा दोनों हो रही है। तो इस पहिए की अगर मैं बात करता हूं कुल कुल गतिज ऊर्जा, तो कुल गतिज ऊर्जा तो इसमें दो हो गई, एक हो गई कौन सी भाई, घूर्णी गतिज ऊर्जा प्लस रैखिक गतिज ऊर्जा। तो मैं दोनों को ही लिख लेता हूं। कुल का मतलब हो गया घूर्णी गतिज ऊर्जा प्लस रैखीय गतिज ऊर्जा। अगर दोनों को हम सम अप करें तो कुल गतिज ऊर्जा काइनेटिक एनर्जी टोटल कह लेता हूं, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी टोटल कितना होगा भाई, तो घूर्णी गतिज ऊर्जा मतलब हाफ आई ओमेगा स्क्वायर, और रैखीय कितना होता है भाई, तो हाफ एम वी स्क्वायर। इन दोनों का समेशन हो जाएगा कुल कुल गतिज ऊर्जा। और सिर्फ घूर्णी की बात करेंगे तो आई ओमेगा स्क्वायर। यहां पर हमें इनके फॉर्मूलेस और क्लियर है, बट स्टिल मैं लिख देता हूं। आई क्या होता है भैया, तो ये होता है एम आर स्क्वायर, ठीक है। और ओमेगा क्या होता है, तो ओमेगा की अगर आप चर्चा करेंगे तो ये कोणीय वेग है। इसका मतलब है अगर मैं इसको लिखूं तो ये है d theta upon d t. और अगर मैं इसको रिलेट करने की कोशिश करता हूं किससे, रैखीय से, जैसे ये I am R square की बात करते हैं तो ये एम क्या है, ये रैखीय गति में द्रव्यमान है। उसी तरीके से मैं इसको अगर रैखीय गति से रिलेट करने की कोशिश करूं किसको भैया, हमारे ओमेगा को, तो ओमेगा आर टाइम्स होता है कौन, हमारा वी, ठीक है ना। आर ओमेगा इक्वल्स टू क्या होता है, वी। इसका मतलब क्या है भाई, तो हम ऐसा कह सकते हैं कि ओमेगा इक्वल्स टू क्या हो जाता है, वी अपॉन आर. तो क्यों ना इन सभी फॉर्मूलेस को एक जगह कर लिया जाए, क्योंकि अभी हम इस पे बार बार क्वेश्चंस करने वाले हैं। तो आइए चलिए, हमने क्या क्या बातें देख ली भाई। तो हमने सबसे पहले देखा हमने सबसे पहले देखा यहां पर कि भाई हमारे पास में I equals to होता है कितना, M R square, I equals to M R square. Omega, अच्छा ओमेगा इक्वल्स टू हमने क्या देखा भाई, तो ओमेगा इक्वल्स टू हमने देखा यहां पर कि ये होता है d theta upon d t, या फिर इसी ओमेगा को लिखे इस टर्म में कि भैया अगर रैखीय वेग बराबर आर यानी त्रिज्या इंटू त्रिज्या यानी जो घूर्णी अक्ष से चल रही है उससे, त्रिज्या इंटू कोणीय वेग, तो इसका मतलब हो गया रैखीय वेग यानी v equals to R omega, क्या हो जाएगा आर ओमेगा. अब फिर सवाल ये आता है कि भैया ये तो बना ओमेगा इक्वल्स टू ही, अगर मैं लिखना चाहूं तो ओमेगा इक्वल्स टू और क्या लिख सकता हूं, तो मैं लिख सकता हूं v upon are, क्या लिख सकते हैं v upon are. फिर हमने काइनेटिक एनर्जी देखी कौन सी, तो मैंने स्थानांतरीय, कौन सी काइनेटिक एनर्जी, स्थानांतरणीय, ठीक, ये कितनी होती है भैया, तो ये होती है हाफ एम वी स्क्वायर. और इसी तरीके से काइनेटिक एनर्जी कौन सी भाई, तो घूर्णी, ये कितनी होगी, तो हाफ आई ओमेगा स्क्वायर, ठीक है। इसी प्रकार से हमने और एक बात करी कुल गतिज ऊर्जा, किसकी बात करी, कुल गतिज ऊर्जा। तो कुल गतिज ऊर्जा में हमने कहा कि ये स्थानांतरीय, काइनेटिक एनर्जी कौन सी भाई, स्थानांतरीय, प्लस काइनेटिक एनर्जी कौन सी भैया, तो कोणीय। अब अगर मैं कंप्लीटली लिखूं तो काइनेटिक एनर्जी टोटल ये है हमारा half I omega square, sorry M V square plus half I omega square, यही होंगे, है ना। अच्छा, अब अगर ये दोनों भी मिल गए यहां से, ठीक है, तो मैं अगर इसी फॉर्मुलेशंस में चाहूं तो कुछ कुछ वैल्यूज और बना सकता हूं। खैर थोड़ी सी आपको देखने में आसानी सी लगेगी, लेकिन हम कर लेते हैं क्या भाई, एम आर स्क्वायर क्या होगा भाई, आई कितना हो गया एम आर स्क्वायर इंटू, ध्यान से देखेंगे तो यहां पर ओमेगा स्क्वायर, ओमेगा कितना है भैया, तो v upon are square, क्या हो जाएगा ये v upon are, इसका क्या करना है मुझे स्क्वायर, तो ये half of M R square से आर स्क्वायर कैंसिल हो गया, तो ये बचेगा क्या, half of M V square. तो अब इसको आपको समझ में आ सकता है ये कि भैया ये देखिए ना, जैसे ही इसकी वैल्यूएशंस हम पुट अप कर देते हैं किसकी, रैखीय की, तो ये उसके बराबर ही दिखने लगेगा, कैसी, स्थानांतरीय के बराबर, ठीक है। चलिए आते हैं हम जरा अपने सवाल पे एंड शुरू कर लेते हैं हम अपने सबसे पहले क्वेश्चन को, जहां पर हमसे डिस्कस किया जा रहा है कि 50 ग्राम द्रव्यमान तथा 20 सेंटीमीटर व्यास का एक गोला है। 50 ग्राम द्रव्यमान है उसका और 20 सेंटीमीटर व्यास का गोला है, यानी द्रव्यमान जो है दिया गया क्या क्या है भैया, चलिए, गिवन डेटा सबसे पहला काम है हमारा, एम द्रव्यमान दिया गया। हमेशा ये काम हम करते हुए चलते हैं कि भैया जो गिवन डेटा है उसको हम लिखने की कोशिश करते हैं, ताकि हमारा आधा से ज्यादा काम अगर हमने गिवन डेटा लिख दिया तो ही हो जाता है। तो कितना है भैया, ये है 50 ग्राम, ठीक है। अच्छा, 20 सेंटीमीटर व्यास है, तो मतलब व्यास जो गिवन है वो डी बेसिकली गिवन है कितना, 20 सेंटीमीटर। लगे हाथों आर निकाल लेता हूं मैं, क्योंकि मुझे त्रिज्या चाहिए। त्रिज्या होता है डी अपॉन टू, मतलब 20 अपॉन दो यानी 10 सेंटीमीटर। अच्छा ठीक है, गोला 5 सेंटीमीटर प्रति सेकंड। अब एक यूनिट से पकड़ने की कोशिश करते हैं, 5 सेंटीमीटर प्रति सेकंड, इसका मतलब क्या है, सेंटीमीटर प्रति सेकंड मतलब रैखीय वेग की बात हो रही है। तो वेग, वेग वी का मान है भैया ये 5 मीटर प्रति सेकंड। कोणीय की कोई बात नहीं हो रही है, बिना फिसले लुढ़क रहा है। अच्छा, फिसलना नहीं चाहिए, है ना। ये क्या हो रहा है, ये बिना फिसले लुढ़क रहा है, फिसल नहीं रहा है, लुढ़क रहा है, मतलब वो गोल गोल ऐसा घूमता हुआ ही जाएगा। जैसे साइकिल के पहिए की बात करते हैं तो साइकिल के पहिए अगर चलती है बिना फिसले ही चलेगी ना भाई, है ना, तो वो ऐसे लुढ़कती हुई चलेगी। एट द सेम वे कि हमारे पास में 50 सेंटीमीटर सॉरी 50 ग्राम का ये हमारा एक गोला, ठीक है, एक बॉब टाइप कुछ, और ये इस समतल पे क्या हो रहा है भाई, तो ये लुढ़कते हुए जा रहा है। इसका सेंटर ये रहा जिसके परितः इसको घूमना है, ये ऐसे गोल लुढ़कता हुआ आगे की तरफ बढ़ रहा है, ठीक है। तो बढ़ने दीजिए। क्या करना है मुझे, मुझे करना है भैया कि ये कह रहे हैं कि कुल गतिज ऊर्जा निकाल के दे दीजिए, मतलब ये कहना चाह रहे हैं कि काइनेटिक एनर्जी टोटल दे दीजिए। तो ये तो होता है काइनेटिक एनर्जी कौन सा भाई, स्थानांतरीय प्लस रैखीय। तो काइनेटिक एनर्जी स्थानांतरीय प्लस काइनेटिक एनर्जी रैखीय, क्या हो जाएगी, काइनेटिक एनर्जी रैखीय, ठीक है। तो कैलकुलेट करते हैं, दोनों को जोड़ देंगे। सबसे पहले क्या लिखे भाई, काइनेटिक एनर्जी जो हमारा, अच्छा ये दोनों तो सेम ही लिख गया मैं, रैखीय लिखते हैं, है ना, कंफ्यूजन क्यों, इसको रैखीय कह देता हूं। स्थानांतरीय मतलब जो लीनियरली चले, और काइनेटिक एनर्जी ये कौन सा भैया, ये घूर्णी, घूर्णी, ठीक है। तो एक काम करता हूं मैं, काइनेटिक एनर्जी सबसे पहले निकालता हूं रैखीय। तो रैखीय तो निकालना बहुत आसान है ना, कितना होता है भैया, हाफ एम वी स्क्वायर। इसकी चर्चा हमने कर ली, हमने चर्चा कर ली। कितना होता है भैया ये, ये होता है हमारा हाफ एम वी स्क्वायर, ठीक है। तो ये हो गया हमारा हाफ एम वी स्क्वायर, ठीक है। ऐसे ही हमसे कह रहे हैं दूसरा काइनेटिक एनर्जी कैसी, घूर्णी। तो घूर्णी काइनेटिक एनर्जी अगर निकालने की बारी आती है तो हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। अब सवाल यह है ना तो आई है ना ही ओमेगा है, तो ये सब तो निकालनी पड़ेगी। क्या कर दूं मैं, मैं निकालता हूं एक एक करके, जरा देखिए।
आई की वैल्यू, आई कितना होता है भैया, तो ये होता है एम आर स्क्वायर। कितना होता है आई जो होता है, ये होता है हमारा एम आर स्क्वायर, ठीक। लेकिन यहां पर जो दिया गया है, क्या दिया गया हमारा गोला, ठीक है ना, क्या गिवन है हमारा गोला। तो गोला के लिए अगर हम एम आर स्क्वायर की वैल्यू लिखना चाहेंगे तो क्या होगा भाई इसका एम आर स्क्वायर, तो देखिए I M R square, M की वैल्यू 50 ग्राम और आर की वैल्यू कितनी है भाई 10, तो ये हो जाएगा 10 का स्क्वायर। कितना हो जाएगा 10 का स्क्वायर। अब करना क्या है भाई, तो हमको यहां पर पता है कि ये होता है गोले के लिए two upon five M R square, तो टू अपॉन फाइव का और गुणा करते चलेंगे। गोले के लिए तो ये होता है ना two upon five M R square, तो टू अपॉन फाइव का और गुणा करते चलेंगे। तो ये हो गया हमारा पूरा टर्म आई निकल जाएगा यहां से। तो ये 5 से 10 बार में कैंसिल हो गया है ना, ये हो जाएगा 10 दूनी 20, ये 10 दूना 20, ठीक, और 10 का स्क्वायर मतलब 100, यानी ये हो गया 2000 केजी मीटर स्क्वायर, ठीक है। ये मिल गया हमारा आई। अब ओमेगा चाहिए, तो ओमेगा क्या होगा, ओमेगा की अगर मैं बात करता हूं तो यहां पर v गिवन है, है ना, v गिवन है और r गिवन है। तो मुझ मैंने अभी ये देखिए ओमेगा के लिए भी हम लोगों ने अभी चर्चा करी है। ओमेगा क्या होता है, velocity upon radius, v upon r। तो मैं क्यों ना यहां पर ओमेगा इक्वल्स टू लिख लूं यही v अपॉन are. अब v की वैल्यू हमारे सामने गिवन है 5 और r की वैल्यू गिवन है 10, तो ये कितना हो गया 0.5 क्या रेडियन प्रति सेकंड, ये हो जाता है क्या रेडियन प्रति सेकंड। अब इन दोनों की वैल्यूज निकल गई। अब चलते हैं काइनेटिक एनर्जी, कौन सी kinetic energy, I omega square में। तो आई ओमेगा स्क्वायर के अब मान को बताइए, तो मैं कहता हूं काइनेटिक एनर्जी घूर्णी, ठीक है, घूर्णी काइनेटिक एनर्जी का मतलब हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। इनकी वैल्यूज हमारे पास में है, सबको रखते हैं। तो एक काम करता हूं, मैं सीधे वैल्यू ही रख लेता हूं। हाफ आई की वैल्यू है ना, आई की वैल्यू अभी जस्ट हमने कैलकुलेट करी है 2000, तो ये हो गया भैया 2000। और ओमेगा स्क्वायर, तो ओमेगा हम लोगों ने अभी निकाला 0.5, तो 0.5 का स्क्वायर। अब फाइनली ये मिल जाता है हमारे पास वन अपॉइंट, अच्छा कैंसिल कर ही लेता हूं ना, ये काय के लिए छोड़ना, 1000 और 5 से करेंगे 25 मतलब 0.25, तो 1000 गुणे ये हो जाएगा 0.25। अब अगर इसको करते हैं तो ये मिल जाता है मेरे को 250 जूल।
देख लीजिए भाई, डेसिमल दो अंक के बाद लगाना था राइट साइड से, तो दो डिजिट के बाद हमने डेसिमल लगा दी 250 जूल। और यहां पर मुझे रैखीय गति जो रैखीय काइनेटिक एनर्जी जो निकालनी थी ये भी निकालते हैं। तो हाफ एम की वैल्यू तो वही है 50 ग्राम, और वेलोसिटी जो वेग यहां पर गिवन है, है ना, उसको और रखते हैं हम, तो वेग हमारे पास है 5 मीटर पर सेकेंड, तो रख लीजिए 5 का स्क्वायर, है ना। ये कितना हो जाएगा अल्टीमेटली, तो ये हो गया हमारा 25, और ये पांच पंजे पच्चीस, तो पच्चीस पच्चीस छह सौ पच्चीस, ये मिल गया मुझे 625 जूल। अब क्या काम करना, अब ये सारी वैल्यूज मिल गई तो मैं यहां पर लेकर के ऐड कर देता हूं। और रैखिक कितनी मिली है 625, और घूर्णी कितनी मिली है भाई, तो 250। कितनी हो जाएंगी, छह दो आठ सौ पिछहत्तर जूल। कितनी होगी, 875 जूल। तो काइनेटिक एनर्जी टोटल जो मिल गई वो मिल गई 675 जूल। कितना आसान से है ना। हमने क्या क्या निकाल लिया अभी, हमने निकाल लिया उसकी स्थितिज ऊर्जा, उसकी सॉरी रैखीय गतिज ऊर्जा और उसकी घूर्णी गतिज ऊर्जा, दोनों को उठा करके ऐड कर दी। बड़ा ही सिंपल काम था। अब चलिए बढ़ते हैं हम जरा अगले सवाल पे। चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट रख सकते हैं, हम अपने अगले सवाल पे बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दोनों सिरों पर खुला एक पतला खोखला सिलेंडर जिसका द्रव्यमान m है। अच्छा ऐसा कुछ कह रहे, देखिए दोनों सिरों पे खुला है और पतला खोखला सिलेंडर है, तो ये वाला सिरा भी खुला है और ये वाला सिरा भी जो है ये खुला है। ये दोनों सिरे कैसे दिख रहे हैं भाई, खुले हुए हैं, ठीक है। ये इसका एक्सिस ऑफ रोटेशन होगा जिसपे इसको क्या करना रहेगा, घूमना होगा, ठीक है। अच्छा द्रव्यमान m है, तो पहली बात तो लिख लूं मैं, द्रव्यमान m, ठीक। बिना लुढ़के v वेग से फिसलता है और बिना फिसले उसी वेग से लुढ़कता है। पहला है क्या भाई कि बिना लुढ़के, लुढ़क नहीं रहा है, फिसल रहा है, और दूसरा कह रहे हैं कि फिसल नहीं रहा है, लुढ़क रहा है। दोनों स्थिति में गतिज ऊर्जाओं की तुलना कीजिए, ठीक है। दोनों स्थिति में क्या करनी है, गतिज ऊर्जाओं की तुलना करनी। तो भाई एक पॉइंट ये है कि अगर वो सिर्फ और सिर्फ क्या करता है, फिसलता है, तो फिसलने का मतलब कि उसमें घूर्णी गति नहीं है। इसको इसको ऐसा देखिए, ये ये एक तो ऐसा हो रहा है कि ऐसे ही ऐसे ऐसे ये स्लिप करता हुआ जा रहा है, ये क्या हो रहा है, ऐसा स्लिप करते हुए जा रहा है। और दूसरा क्या हो रहा है, दूसरे केस में ये घूर्णी भी कर रहा है और फिसल, घूर्णी भी कर रहा है और स्थानांतरीय गति भी कर रहा है, है ना, ये घूम भी रहा है और आगे भी बढ़ रहा है, है ना। तो दोनों केसेस में जब मैं पहली केस की बात करता हूं, पहला केस क्या कहना है भाई, बिना लुढ़के, बिना लुढ़के, ठीक है, वी वेग से फिसलता है, अगर ये बिना लुढ़के वी वेग से फिसलता है, इसका मतलब क्या होगा? तो इसका मतलब होगा भाई कि ये सिर्फ और सिर्फ क्या कर रहा है, ये कर रहा है हमारी स्थानांतरीय गति, घूर्णी गति नहीं हो रही है, अर्थात स्थानांतरीय गति करने में, ये स्थानांतरीय गति हो रही है, स्थानांतरीय गति करने में गतिज ऊर्जा जो काइनेटिक एनर्जी आपको यहां पर मिलेगी वो कितनी मिलेगी, हाफ एम वी स्क्वायर। ये कौन सी भाई, ये हमारी रैखीय, कौन सी गतिज ऊर्जा होगी, और रैखीय गतिज ऊर्जा हाफ एम वी स्क्वायर। अब इसको कहते हैं दूसरी स्थिति में आते हैं। पहली स्थिति में तो कुछ करना ही नहीं था, नॉर्मली वो स्लाइड होकर के ऐसे चल रही थी। अब ये ये यहां पे क्या हो रही है, रोल हो रही है, स्लाइड नहीं हो रही। तो जब रोल होती है तब गतिज ऊर्जा निकालेंगे। तो गतिज ऊर्जा कौन सी भैया, टोटल कितनी होती है, तो काइनेटिक एनर्जी जो होती है रैखिक प्लस जो काइनेटिक एनर्जी होती है घूर्णी, इन दोनों का इन दोनों का योगफल होता है। तो काइनेटिक एनर्जी टोटल अब मैं एक एक करके निकालूं तो सबसे पहले मैं तो रैखिक निकालता हूं, फिर एक्स के बाद यहां पे रखते हैं। चलिए, तो काइनेटिक एनर्जी रैखिक हमारे पास में हाफ एम वी स्क्वायर है। काइनेटिक एनर्जी घूर्णी की हम बात कर लेते हैं, तो काइनेटिक एनर्जी ये हो गया half M V square plus घूर्णी कितनी होती है, घूर्णी होती है आई ओमेगा स्क्वायर, कितनी होती है भैया, तो half of I omega square कितनी हो जाएगी, half of I omega square. ठीक, चलिए तो मैं इसको जरा लिखता हूं, हाफ एम वी स्क्वायर को तो रहने दीजिए, आई ओमेगा स्क्वायर इसकी वैल्यू को रख सकता हूं मैं क्या यहां पे, देखिए यहां से मैं यहां पे लिख देता हूं पर I equals to क्या होता है भैया, तो ये होता है एम आर स्क्वायर, कितना होगा एम आर स्क्वायर। यहां पर हमारे पास बेलन है, क्या है, बेलन। तो बेलन के केस में हमारा जो एम आर स्क्वायर ही होगा, है ना, खोखला बेलन, ठीक है, खोखला बेलन सेम होता है भाई, है ना, एम आर स्क्वायर के बराबर। अगर ये भरा हुआ बेलन होता है तब चेंज होता, खोखला बेलन है तो इसकी जड़त्व आघूर्ण जो होता है वो कितना होता है, एम आर स्क्वायर। ये हो गया जड़त्व आघूर्ण। अच्छा, ऐसे ही मेरे को ओमेगा भी चाहिए, तो ओमेगा कितना होगा, तो ओमेगा की वैल्यू के लिए तो हमने बार बार चर्चा की हुई है, ये देखिए ओमेगा के लिए हमने यहां पर डिस्कशन किया हुआ है। ओमेगा कितना होता है, V upon R, velocity upon radius. तो मैं यहां पर करता हूं क्या, V upon are. अब यहां पर ओमेगा स्क्वायर गिवन है तो इसके हिसाब से चलिए लिखिए, मैं इसको लिखता हूं one upon two M R square, omega square मतलब क्या हो जाएगा, तो we upon are का होल स्क्वायर, यही बनेगा। अब कह रहे हैं क्या कि भैया इसमें तुलना कीजिए, दोनों स्थिति, दोनों स्थिति में गतिज ऊर्जा की तुलना करनी है। तो तुलना करने का मतलब क्या है भाई, तो देखिए मैं कहता हूं दोनों की तुलना, यहां पे लिखता हूं तुलना, कंपैरिजन। कंपैरिजन बड़ा ही आसान सा काम है। क्या करना है, सबसे पहले मैं लिखता हूं रेखीय, ठीक है, क्या करूं मैं, के रेखीय अपॉन में काइनेटिक एनर्जी रेखीय अपॉन काइनेटिक एनर्जी कुल टोटल। तो रेखीय में तो हाफ एम वी स्क्वायर कितना हो जाएगा ये one upon two M V square, और नीचे में अगर टोटल की बात करते हैं तो यह है पूरा टोटल कितना, one upon two M V square plus one upon two M R square V upon V square upon R square. तो ये हो गया भैया V square upon R square, ठीक है। फर्दर इसको आगे की तरफ बढ़ाता हूं मैं, तो क्या देखने को मिल रहा है, ये आर स्क्वायर आर स्क्वायर वाले टर्म्स तो कैंसिल हो गए, है ना, इक्वल्स टू ऊपर में बचा है भैया हाफ एम वी स्क्वायर, नीचे में जो बचा ये हाफ एम वी स्क्वायर, देखिएगा half M V square plus plus ये R square R square cancel होगा तो हाफ एम वी स्क्वायर ही होगा। ये बिल्कुल मैं इसी की चर्चा करना चाह रहा हूं। ये जो देखिए आखिरी में हमने लिखा हुआ है घूर्णी हाफ आई ओमेगा स्क्वायर, ये हाफ एम वी स्क्वायर के बराबर ही होती है। तो इनको अगर मैंने दोनों को एड ऑन किया तो ऊपर तो बच रहा है हाफ एम वी स्क्वायर, लेकिन नीचे पूरा हो गया एम वी स्क्वायर। ये आधा एम वी स्क्वायर और आधा एम वी स्क्वायर मतलब क्या हो गया भाई, पूरा एम वी स्क्वायर। तो ये एम वी स्क्वायर से एम वी स्क्वायर कैंसिल हो गया, मुझे मिल गया के ई कौन सी रैखीय बटा में काइनेटिक एनर्जी कुल टोटल बराबर इक्वल्स टू वन अपॉइंट टू। हो गया कंपैरिजन। अगर चाहे तो लिख भी सकते हैं क्या, कुल रैखीय कुल kinetic energy equals to two times of रैखीय। तो मैं यहां पे लिख भी देता हूं, क्या मैं इसको एक छोटू लाइन में और लिख लेता हूं कि भैया कुल जो होगा ये बदल चुका है, कितना, तिर्यक गुणा कर दीजिए भैया, काइनेटिक एनर्जी कुल बराबर होगा दो गुणे काइनेटिक एनर्जी रैखीय, है ना। टोटल जो होगा वो ऑब्वियसली जो रैखीय हो रहा था उसका जस्ट कैसा होगा भाई, डबल। तो मतलब इससे आपको एक बात समझ में आती है क्या, किसी को ऐसे खींच कर ले जाने से बेहतर क्या होता है कि उसको ऐसा रोल करके ले जाए।
इसलिए समटाइम्स आपने देखा होगा कि कोई भारी चीज जब चल करके मतलब खिसकाना होता है तो उसके नीचे क्या करते हैं, कुछ रोलर्स लगा देते हैं जिसके ऊपर वो स्लाइड होकर के इजीली क्या हो सके, मूव हो सके। ये बहुत बार देखा होगा, है ना। कोई जैसे भारी बक्सा अगर खिसकाना हो तो क्या कहते हैं भाई, नीचे कुछ पाइप रख देते हैं उसके। अब उस पाइप पे क्या होता है, ये इस तरीके से रोल होकर के आ जाता है। क्यों? क्योंकि इसमें काइनेटिक एनर्जी जो होगी वो ऑब्वियसली जो रैखीय हो रही थी उससे ज्यादा होगी। उसको बक्से को ऐसा खिसका के ले आना आपको ज्यादा टिपिकल होगा, अगर ऐसा घुमा करके ले आ रहे हैं तो वो इजीली मूव होगा। क्लियर हो गई बात? तो भैया इसलिए मैं कहता हूं कि Physics इंटरेस्टिंग के साथ साथ इंपॉर्टेंट भी है, क्योंकि आपके जो रोज आपके आसपास में जो घटनाक्रम चल रही है उन्हीं के बारे में स्टडी है। और ये आपने कितनी बार ही देखा होगा अपने आसपास कि भैया ऐसा क्यों करते थे कि एक भारी बक्से को खिसकाना है तो उसके नीचे क्या करें, कुछ है ना रोलर्स डाल दें तो इजीली खिसक जाएगी। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं हम अगले सवाल की तरफ। Question number, question number third. यहां पे कह रहे हैं कि एक पहिया है जिसका द्रव्यमान 5 किलोग्राम और त्रिज्या जो है वो 0.4 मीटर है, ठीक है। सड़क पर बिना फिसले 10 रेडियन प्रति सेकंड के कोणीय वेग से लुढ़क रहा है। पहिए का घूर्णन अक्ष के सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण भी गिवन है। पहिए का संपूर्ण गतिज ऊर्जा में कितने प्रतिशत घूर्णन गतिज ऊर्जा है, मतलब उसकी जो संपूर्ण गतिज ऊर्जा है उसमें कितने प्रतिशत जो है वो घूर्णन गतिज ऊर्जा का पार्ट है। यानी ऐसा कहना चाह रहे हैं कि संपूर्ण गतिज ऊर्जा जो रैखीय गतिज ऊर्जा और घूर्णी गतिज ऊर्जा से मिलकर के बना होगा, तो रैखीय गतिज ऊर्जा कितनी है और उसकी घूर्णी गतिज ऊर्जा कितनी है। तो इसकी रैखीय गतिज ऊर्जा और घूर्णी गतिज ऊर्जा हमको अलग-अलग से निकालनी पड़ेगी, फिर हम उनको क्या कर सकेंगे, कंपेयर कर सकेंगे। तो चलिए सबसे पहले तो लिखते हैं एक पहिया जिसका द्रव्यमान, तो सबसे पहले दिया गया है, क्या दिया गया भैया, तो द्रव्यमान m गिवन है 5 केजी, ठीक है। त्रिज्या कितनी है भाई, 0.4 मीटर, त्रिज्या मतलब r हमें गिवन है 0.4 मीटर, 40 लिखो या 4 लिखो बात बराबर है। सड़क पर बिना फिसले 10 रेडियन पर सेकंड, 10 रेडियन पर सेकंड का मतलब क्या है भाई, यह है कोणीय वेग। कैसे क्लियर है, तो इस यूनिट से, ये रेडियन प्रति सेकंड से क्लियर है कि ये कोणीय वेग है, मतलब ओमेगा की वैल्यू हो गई 10 रेडियन प्रति सेकंड। कोणीय वेग से लुढ़क रहा है, अच्छा कह भी दिया है तो और अच्छी बात है। चलिए, पहिए का घूर्णन अक्ष के सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण, मतलब आई की वैल्यू दे दी, जड़त्व आघूर्ण हमारे पास में गिवन है, आई हमारे पास में गिवन है, कितना है भैया, तो 0.65 केजी मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो संपूर्ण गतिज ऊर्जा है ना और घूर्णन गतिज ऊर्जा, तो एक एक करके हम इसको निकालते हैं, इसकी घूर्णी गतिज ऊर्जा और टोटल काइनेटिक। तो सबसे पहले घूर्णी को ही निकाल लेता हूं मैं, ठीक है। तो देखिए काइनेटिक एनर्जी कौन सी, घूर्णी, घूर्णी काइनेटिक एनर्जी मतलब हाफ आई ओमेगा स्क्वायर, सीधे सीधे हाफ आई ओमेगा, आई की वैल्यू गिवन है, ओमेगा की भी वैल्यू गिवन है, तो सीधे सिंपली रखिए वन अपॉइंट टू, आई की वैल्यू है point six five, zero point six five, और ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू कितनी है भैया, दस रेडियन, तो दस का स्क्वायर ये हो गया, ठीक है। ये कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा वन अपॉइंट टू को ऐसे ही छोड़ते हैं, ये पैंसठ है अभी, या चलो एक लाइन के बाद लिखता हूं मैं, ये अभी पॉइंट सिक्स फाइव है और ये कितना हो जाएगा भैया, तो ये सौ हो जाएगा, सौ हो जाएगा मतलब ये पैंसठ सौ, यानी पैंसठ सौ बटा में दो, तो ये हो गया पैंसठ बटा में दो, डेसिमल ये दो जीरो खत्म। तो दो से अगर इसको काट दूं, ये चलिए छोड़ता हूं, देखते हैं आगे की तरफ हो सकता है कुछ कट जाए, तो ये हो गया पैंसठ बटा में दो घूर्णी, ठीक है। चलिए तो चलो भैया बत्तीस दूनी चौसठ होता है, काटो, ठीक है, इतना जूल। अब किसके ऊपर चलें, तो अब चलते हैं हम किसके ऊपर भाई, तो अब चलते हैं हमारा जो रेखीय था, है ना, तो काइनेटिक एनर्जी कौन सी वाली, रेखीय वाली, स्थानांतरीय वाली, रेखीय वाली। तो रेखीय में क्या होता है, तो ये तो होता है हाफ एम वी स्क्वायर। अब भैया वन अपॉइंट टू तो यहीं कहीं रखा है, एम की वैल्यू, एम की वैल्यू कितनी है, पांच के जी, तो इसको रख लिया हमने पांच, और वी स्क्वायर, अब वी स्क्वायर के लिए यहां पर मुझे थोड़ी सी मेहनत I think करनी पड़ेगी, ठीक है, क्योंकि रेडियस दिया हुआ है। तो भैया v इक्वल्स टू क्या होता है, r omega, v equals to क्या होता है, तो आर ओमेगा का स्क्वायर, ये देखिए v equals to, v equals to क्या होता है, ये आर ओमेगा, तो मैं यहां पर इसको भी यूटिलाइज कर सकता हूं ना, आर ओमेगा को मैं क्या लिख रहा हूं, आर ओमेगा का स्क्वायर, तो ये कितना हो जाएगा one upon two times of five into R की वैल्यू पॉइंट फोर है, तो पॉइंट फोर इंटू ओमेगा कितना है भैया टेन, इसका स्क्वायर, तो ये हो जाएगा one upon two times of five, ये चार हो गया अल्टीमेटली, यानी चार का सोलह, दो सौ हो गया आठ, आठ पंजे कितना चालीस, चालीस जूल, ये चालीस जूल आ गया। अब अब जो कुछ भी पूछ रहे हैं हम उसकी बात कर सकते हैं, है ना। हम कह रहे हैं संपूर्ण गतिज ऊर्जा में कितने प्रतिशत घूर्णन गतिज ऊर्जा है, तो पहले संपूर्ण गतिज ऊर्जा निकाल लेते हैं, काइनेटिक एनर्जी हम निकाल लेते हैं टोटल कुल, तो कितना होता है भैया काइनेटिक एनर्जी रैखीय, और इसमें जोड़ दीजिए काइनेटिक एनर्जी कौन सा, घूर्णी, इन दोनों को जोड़ सकते हैं। तो काइनेटिक एनर्जी रैखीय की बात अगर करेंगे तो ये 40 जूल होता है, कितनी है ये, ये 40 जूल है। और घूर्णी की अगर बात करेंगे तो ये 32.5 जूल है।
तो ये हो गया भैया 40 और 30 70 दो बहत्तर, बहत्तर दशमलव पांच जूल। अब कहते हैं कितने प्रतिशत है, तो चलो भैया निकालते हैं प्रतिशत। तो प्रतिशत निकालने के लिए क्या काम कर सकता हूं मैं, सबसे पहला तो यही काम कर लेता हूं कि पहले इनका रिलेशन निकाल लेता हूं इंटू हंड्रेड परसेंट, तो खत्म होगी बात। देखिए घूर्णन गतिज ऊर्जा, घूर्णन गतिज ऊर्जा की बात करें तो घूर्णन गतिज ऊर्जा ऊपर, यही काम पहले भी करते आ रहे हैं भैया। जैसे आपको आपके आए हुए मार्क्स के परसेंटेज निकालने होते हैं तो आया हुआ मार्क्स अपॉन में टोटल मार्क्स इंटू हंड्रेड परसेंट, तो वही काम कर रहा हूं। घूर्णन गतिज ऊर्जा अपॉन कुल गतिज ऊर्जा इंटू हंड्रेड परसेंट, यही काम करना है। तो घूर्णन गतिज ऊर्जा कितना था, घूर्णन गतिज ऊर्जा थी चालीस और टोटल कितना था बहत्तर दशमलव पांच, ठीक है चालीस है और सॉरी चालीस नहीं है भाई, घूर्णन गतिज ऊर्जा बत्तीस दशमलव पांच है, सॉरी ये बत्तीस दशमलव पांच और ये कितना है बहत्तर दशमलव पांच, ठीक है, का हंड्रेड परसेंट। ये डेसिमल से डेसिमल तो कैंसिल हो गया है ना, तो ये कितना बच जाएगा, ये बच जाएगा तकरीबन फोर फोर्टी एट, तो four four eight four four point eight percent. कितना प्रतिशत है ये, चौवालीस दशमलव आठ प्रतिशत है ये टोटल एनर्जी का, ठीक है ना। ये कह रहे हैं ना कि जो हमारा घूर्णन गतिज ऊर्जा है, घूर्णन गतिज ऊर्जा वो चौवालीस प्रतिशत हिस्सेदारी रखता है, बाकी की जो हिस्सेदारी है वो किसकी है, वो स्थानांतरीय गतिज ऊर्जा की। जो टोटल काइनेटिक एनर्जी है भैया वो घूमता हुआ आगे की तरफ बढ़ रहा है, तो उसके पास में स्थानांतरीय गतिज ऊर्जा भी है और घूर्णी गतिज ऊर्जा भी। तो घूर्णी गतिज ऊर्जा का जो पार्ट है वो चौवालीस परसेंट है, बेसिकली चौवालीस दशमलव आठ प्रतिशत है। क्लियर हो गया भाई ये भी। चलिए तो इसका भी स्क्रीनशॉट रखिए, हम अपने अगले सवाल पे बढ़ने वाले हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ, ठीक है। बढ़ते भैया अगला सवाल क्वेश्चन नंबर फोर्थ। यहां पे कुछ दिया गया, अच्छा क्या दिया गया भैया, चित्रानुसार चार कण दिए ए बी सी डी, चार कण, ठीक है, एक्स वाई तल में प्रदर्शित है, ये एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है, इसमें प्रदर्शित है, ये भी चलेगा। ओ से लंबवत गुजरने वाले अक्ष के सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण तथा घूर्णन गति ऊर्जा ज्ञात करनी, मतलब इसमें आई ज्ञात करना है, ठीक है, और क्या ज्ञात करना है भाई, घूर्णन गतिज ऊर्जा, मतलब काइनेटिक एनर्जी घूर्णी। तो इधर लिखते हैं जरा, ठीक है, दिया क्या है, कोणीय वेग दिया हुआ है और कुछ कुछ वैल्यूज यहां पर दी गई। तो यही यही नीचे की तरफ हम कुछ काम कर लेते हैं। हमारे पास में ओमेगा जो गिवन है वो है चार रेडियन, चार रेडियन प्रति सेकंड, ये ओमेगा गिवन है। एंड अब हमारे पास में कुछ गिवन है क्या भाई, तो अब कुछ तो भी नहीं गिवन है। मेरे से आई की मांग कर ली गई और काइनेटिक ऊर्जा की बात कर ली गई। आई जो है इसकी बात कर रहे हैं और काइनेटिक एनर्जी कौन सी बात कर रहे हैं भैया, ये बात कर रहे हैं घूर्णी वाली, ठीक है। मतलब ये बात करना चाह रहे हैं अल्टीमेटली आई ओमेगा स्क्वायर की बात कर रहे हैं। तो सबसे पहला काम तो आई निकालने का ही है, फिर ही कुछ मतलब बन सकेगा। तो मैं कहता हूं यहां पर आई निकालने के लिए, ठीक, तो आई आई के लिए हमने देखा है कि जब एक से ज्यादा कण है तो फिर क्या करते हैं भाई, तो देखिए जड़त्व आघूर्ण का फॉर्मूला तो भैया फिक्स है, कौन, जड़त्व आघूर्ण, जिसको अभी तक हम सिंपली लिख रहे थे क्या, एम आर स्क्वायर। अब मैं इसको लिखूंगा कैसा, summation of M R square. इसका मतलब क्या हो जाएगा भाई, तो इसका मतलब होगा M one R one square plus M two R two square plus M three R three square plus M four R four square. यही चलने वाला है इन सभी के लिए। अब इस घूर्णी अक्ष यहां से अब सबके लिए अगर मुझे निकालनी होगी तो मैं ये डिस्टेंस कैलकुलेट करना है भैया, ये वाला डिस्टेंस चाहिए। तो कोई सा भी एक त्रिभुज बना लेते हैं, कहीं पर भी हम जरा बात कर लेते हैं, है ना। इसको कुछ नाम दे दीजिए, मैं इसको नाम दे देता हूं, मैं कहता हूं कि ये है हमारा एक पॉइंट डी। अच्छा एबीसीडी तो होगा ही, ई कहना पड़ेगा, मैं इसको कह लेता हूं ई। तो मुझे ये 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 चाहिए ना, ओ बी चाहिए सभी में। अगर मैं कहता हूं तो जरा देखिए, मैं यहां से लिखना शुरू करता हूं, I equals to M one R one square. M one की वैल्यू, एम वन की वैल्यू है ना वन के जी, यहीं से शुरू करते हैं। इसको मैं कहता हूं ये this is M one, this is M two, this is ये ये एम थ्री और इसको मैं कहता हूं एम फोर। तो M one R one, M one की वैल्यू कितनी है भैया, तो एम वन की वैल्यू है वन के जी, तो वन के जी इंटू डिस्टेंस की अगर बात करेंगे तो इसके लिए कौन सा डिस्टेंस है, है ना, ये जो आपको दिख रहा है इसके लिए डिस्टेंस कौन सा होगा, ये होगा डिस्टेंस ओ ए, है ना। डायग्राम से आपको ये बातें क्लियर है, ये हो जाता है ओ ए स्क्वायर, ठीक। ये अल्टीमेटली ये सभी चार कोनों पे ये रखे गए हैं और ये नीचे चार मीटर की है हमारी, क्या चार मीटर का है हमारे पास लेंथ, तो मतलब ये जो डीसी है वही हो जाएगी ए बी, और इधर से कितना भी है छह मीटर का है, तो ये एडी भी कैसा है छह मीटर का ये ये एक अल्टीमेटली आयत है चार बाई छह का। तो जब आयत है, आयत के चारों कोनों पर उठा करके रखे गए हैं हमारे द्रव्यमान, क्योंकि ओरिजिन पर ही इन दोनों के डायगोनल्स कट हो रहे हैं, इनके जो डायगोनल्स है ओरिजिन पे कट हो रहे हैं, तो सब बराबर बराबर ही होंगे। तो भैया ये हो गया ओ ए स्क्वायर प्लस, ऐसे ही कहता हूं M two, M two two K G है और डिस्टेंस कितना होगा तो ओ बी स्क्वायर। ऐसे ही मैं कहता हूं एम थ्री, एम थ्री कितना है भैया तो तीन के जी है और डिस्टेंस जो है वो कितना हो जाएगा O C square plus four K G है हमारा एम फोर, एम फोर जो है कितना है चार किलो है ना, ये देखिए चार किलो। और डिस्टेंस इसके लिए भी अगर आप बनाएंगे, देखिए ओडी। M4 की अगर बात करते हैं तो तीन केजी है और डिस्टेंस सॉरी ओसी स्क्वायर ये है हमारा, जस्ट होल्ड ऑन, लाइन से ही लिख लेता हूं, एक दो तीन हो ही गया था, चार के लिए अगर बात करते हैं तो ये हमारा ओडी के स्क्वायर। ठीक, अब क्या करना, O A O B O C O D सब निकालना पड़ेगा। तो मैं कहता हूं चलिए एक छोटू सा मेहनत करके मैं कहता हूं त्रिभुज कौन सा भाई, ओ बी ई में त्रिभुज ओ बी ई, ये दिख गया होगा ये वाला। इस त्रिभुज में अगर आप चर्चा करेंगे तो क्या दिख रहा है भाई, ये बेस है, ये 90 डिग्री बना हुआ है, है ना, ये पूरा 6 सेंटीमीटर का है, तो यहां से यहां तक ये जो डिस्टेंस रही होगी, है ना, ये OE जो रहा होगा ये कितने का हो जाएगा, ये 3 मीटर का होगा, यहां से यहां तक 3 मीटर। वैसे ये यहां से यहां तक कितना हो जाएगा भाई, तो ये यहां से यहां तक पूरा 4 है, तो ये हो जाएगा 2 मीटर का। तो मतलब ये वाले डिस्टेंस भी कितनी हो जाएगी, 2 मीटर की, यानी इसका बेस 2 मीटर का हो गया और हाइट 3 मीटर का हो गया। तो फिर सीधे सिंपल सी बात है, मुझे चाहिए कौन भाई, ओबी। तो भैया ओबी का square is equals to OE का स्क्वायर प्लस ईबी का स्क्वायर, पाइथागोरस थ्योरम से ही मिलेगा। तो क्या कर लूं मैं, ओबी का स्क्वायर कैलकुलेट करने के लिए, अच्छा इसी के लाइन में कर देता हूं मैं, जगह चाहिए, तो ओबी का square is equals to OE मतलब 2 का स्क्वायर प्लस ईबी मतलब 3 का स्क्वायर, मतलब ये कितना हो गया भाई, तो ये हो गया 4 प्लस 9 13, यानी OB equals to under root of 13। अच्छा एक बात समझिए, ये जो ओबी है अगर ये ओरिजिन पर ही है तो ये सभी डिस्टेंसेस बराबर होंगी, ठीक है। यहां ओ केंद्र बिंदु विकर्णों का प्रतिच्छेद बिंदु है, विकर्ण यहीं पर एक दूसरे को काट रहे हैं, अतः क्या लिख सकते हैं, अगर यहीं पर विकर्ण काट रहे हैं तो मैं कह सकता हूं कि ये जो एओ है ये बराबर है ओबी के, यही बराबर है ओसी के, यही बराबर है ओडी के, और ये सब बराबर है रूट थर्टीन के। ये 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 सब एक दूसरे के बराबर है, तो ये किसके बराबर हो गया, रूट थर्टीन के। पुटअप, तो देखिए I equals to finally मिल गया मुझे वन ओ ए स्क्वायर, तो वन इंटू रूट थर्टीन का स्क्वायर, plus two into root thirteen का square plus three into root thirteen का square plus four into four into root thirteen का स्क्वायर। अब ये कितना बन जाएगा भाई, रूट थर्टीन का स्क्वायर मतलब ये हो गया हमारा thirteen plus two into thirteen plus three into thirteen plus four into thirteen. कितना अच्छा सा बन गया भाई, ये तो टेबल जैसा बनना शुरू हो गया है ना, यही होना है। चलिए तो ये तेरह, ये अल्टीमेटली I कितना आ गया तेरह मेरा है ना, छब्बीस, तेरह तिया उनचालीस, तेरह चौका बावन। अब इन सबको उठा करके जोड़ दीजिए, तेरह छब्बीस उनचालीस बावन, इन सभी को अगर हम जोड़ देंगे तो हमारे पास में मिल जाएगा ये कितना, ये हो जाता है करीब ये 130 मीटर, 130 केजी मीटर स्क्वायर के बराबर। कितना हो गया 130 केजी मीटर स्क्वायर के बराबर, ठीक है। ये किसकी वैल्यू आई है भाई, ये वैल्यू आई है आई की। तो पहला सवाल इन्होंने मेरे से मांगा था आई, हमने आई निकाल लिया। अब क्या करना, आई ओमेगा स्क्वायर निकालिए। तो आई ओमेगा स्क्वायर करने के लिए अब तो आसान काम हो गया ना, जब मेरे पास आई मिल ही चुका है, अब ओमेगा स्क्वायर की हमको बात करनी है। हाफ छूट चुका है भैया, हाफ आई ओमेगा स्क्वायर है ना। तो हाफ आई ओमेगा स्क्वायर की जब हमको बात करनी है तो क्या करना पड़ेगा, one upon two I omega square, I रखा हुआ है, ओमेगा स्क्वायर चार गिवन है, तो ये इजीली यहां पर बन जाएगा हमारा इसका भी सॉल्यूशन, ठीक है। मैं चलिए इसको हटाई देता हूं, यहां तक की बात क्लियर है। I equals to एक सौ तीस के जी मीटर स्क्वायर, इसकी वैल्यू यहीं पर लिख लेता हूं, है ना। ये कितना मिल गया भाई, तो ये I equals to मिल गया एक सौ तीस के जी मीटर स्क्वायर। हटा दो, चलो भैया ये हो गया हमारा इसका एक पार्ट सॉल्व। अब दूसरे पार्ट के लिए हम पहुंचते हैं, और दूसरा पार्ट में क्या कह रहे हैं, दूसरे पार्ट में कह रहे हैं काइनेटिक एनर्जी निकालनी है। अब क्या करनी है भैया, गतिज ऊर्जा या घूर्णी गतिज ऊर्जा। तो घूर्णी गतिज ऊर्जा की जब आप बात करेंगे, काइनेटिक एनर्जी कौन सी वाली, घूर्णी वाली, तो काइनेटिक एनर्जी घूर्णी में ये होता है हाफ, है ना, आई ओमेगा स्क्वायर। तो हाफ आई की वैल्यू 130, ओमेगा की वैल्यू इन्होंने चार रेडियन प्रति सेकंड कहा ही हुई है, तो चार का स्क्वायर। तो ये हो गया भैया एक, एक बटा दो, एक सौ तीस, चार चौका सोलह, दो से कैंसिल कीजिए आठ दूनी सोलह, है ना। तेरह से अगर करते हैं तो तेरह, तेरह से तेरह छब्बीस तेरह उनतालीस, तेरह चौके बावन, तेरह पचास पैंसठ, तेरह छक तेरह आठ है, कितना हो जाएगा भाई, तो ये हो जाएगा हमारा एक सौ चार, ठीक है ना, क्योंकि अगला नौ सत्रह आने वाला है। तो तेरह आठ से करेंगे एक सौ चार और एक जीरो और यहां पर वेट कर रहा है, तो वन जीरो फोर जीरो कितना हो गया, वन जीरो फोर जीरो जूल।
ये हमारा फाइनल आंसर, एक हजार चालीस जूल की घूर्णी गतिज ऊर्जा और 130 केजी स्क्वायर मीटर की हमारी जड़त्व आघूर्ण इसके केस में मिलने वाली है, जो यहां पर इन्होंने डायग्राम दिया। और डायग्राम बेस्ड और भी बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर चार दिए थे, उस तरीके से हमने त्रिभुज के लिए भी किया है। हमने कुछ क्वेश्चंस को जब हमने इस टॉपिक को समझा हुआ है उसके साथ में भी मैंने करा हुआ है। ये एडिशनल क्वेश्चंस है भाई, है ना, एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए आपके लिए, ताकि और क्वेश्चन स्मूथ होते जाए, क्योंकि मेनली न्यूमेरिकल्स का मतलब ही है ना नंबर ऑफ टाइम प्रैक्टिस, जितने टाइम ये प्रैक्टिस होते चले जाएंगे उतना ही आसान होता चला जाएगा। चलिए तो बढ़ते हैं हम जरा अगले सवाल की तरफ, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की तरफ। यहां कह रहे हैं कि 20 किलोग्राम द्रव्यमान की एक 3 मीटर लंबी सीढ़ी एक घर्षण विहीन दीवार के साथ में झुकाकर टिकाई गई है, जैसा कि चित्र में। अच्छा भैया चित्र बनाता हूं मैं, है ना, फिर दर्शाता हूं, ठीक है। इसका निचला सिरा फर्श पर दीवार से 1 मीटर की दूरी पर है। दीवार और फर्श के बीच में प्रतिक्रिया बल को ज्ञात करना है। तो चलिए इसके लिए सबसे फर्स्ट काम करते हैं, हम डायग्राम प्लॉट करते हैं ताकि समझ में आ जाए कि हमें करना क्या है इसके अंदर। तो जो गिवन डेटा है उसको तो रखना ही रखना है कि भाई 20 केजी द्रव्यमान है, तो हमें द्रव्यमान यहां पर गिवन है, क्या गिवन है भैया, द्रव्यमान गिवन है m 20 KG, और इसके साथ में 3 मीटर लंबी एक सीढ़ी है, मतलब सीढ़ी की जो लंबाई है, सीढ़ी की लंबाई, सीढ़ी की लंबाई जो है हमारी वो है 3 मीटर, ठीक है। घर्षण विहीन दीवार के साथ झुककर टिकाई गई है। अब इसलिए ऐसा कुछ ही होता भाई, है ना, घर्षण रहित ही दीवार होगी तो सीढ़ी टिकेगी, अदरवाइज हम फिसल के गिर जाएंगे। तो भैया क्या हुआ, ये घर्षण रहित हमारी दीवार है, इस पे ये एक सीढ़ी टिकाई गई है, this is the step, ये सीढ़ी रही। अच्छा क्यों ना मैं इसको नाम देता हूं, मैं कहता हूं ये जो पॉइंट है ये ए है, यहां पर ये पॉइंट है वो बी कह लेता हूं, ये मेरी दीवार है, ये अल्टीमेटली क्या भैया, ये दीवार है, ऑब्वियसली खड़ी सी है दीवार है, ये फर्श है, यहां पर रखी गई है। हो क्या रहा है इसमें, तो सीढ़ी की लंबाई 3 मीटर गिवन है, मतलब ये जो ए बी डिस्टेंस आप देख रहे हैं ये हमको गिवन है कितना, तो ये पूरा गिवन है 3 मीटर, ठीक है। चलिए अब क्या कह रहे हैं कि इसका निचला सिरा फर्श पर दीवार से 1 मीटर की दूरी पर है। ये जो निचला सिरा है ये ए पॉइंट है, इसको सी नाम दे देते हैं। यहां से यहां तक की ये पूरी जो दूरी है, ये पूरी दूरी है भैया 1 मीटर की, ठीक है। दीवार और फर्श के प्रतिक्रिया बल ज्ञात कीजिए, दीवार और फर्श की प्रतिक्रिया बल ज्ञात करनी है, ठीक है। तो मैं क्या कहता हूं जरा देखिए ना, अगर स्टेयर यहां पर है तो इसका सेंटर ऑफ मास कहां होगा, तो इसके लेंथ के बिल्कुल बीचों बीच एल बाई टू पे यहां पर इसका सेंटर ऑफ मास होगा, ठीक है। मैं यहां पे कह लेता हूं इसका सेंटर ऑफ मास होगा, मतलब सीढ़ी का जो द्रव्यमान m, बेसिकली उसकी वैल्यू दी है 20 केजी, इसके ऊपर जो गुरुत्वीय त्वरण काम करेगा नीचे की तरफ, जो इसका भार होगा सीढ़ी का, वो कहां कंसीडर होता है, तो इसके द्रव्यमान केंद्र पर। तो ये होगा इसका द्रव्यमान केंद्र। अब क्या करना है भाई, तो अब मुझे सिंपली बात करनी है कि ये तो हो गई हमारी यहां पर। अब सीढ़ी ऐसा रखेंगे तो इस पे क्या होगी, ये इसका रिएक्शन जो होगा, ये दीवार का जो रिएक्शन होगा वो इस डायरेक्शन में होगा। तो मैं कह देता हूं कि भैया ये F1 फोर्स के साथ में दीवार रिएक्शन लगा रहा है। एंड सेम टाइम पे देखिएगा ये जो सीढ़ी है ये क्या होगी, ये ये सीढ़ी इधर की तरफ बाहर की तरफ खिसकने की कोशिश करेगी, लेकिन लेकिन यहां पर घर्षण बल होने के कारण, तो घर्षण बल किधर की तरफ हो, अंदर की तरफ घर्षण बल हो। अगर अंदर की तरफ घर्षण बल होगा तो सीढ़ी आगे नहीं फिसलेगी। ये देखिए ऐसी सीढ़ी रखी हुई है ऐसी, अब घर्षण बल अगर प्रॉपर होगा तो आगे नहीं बढ़ेगी और नहीं होगा तो ये सीढ़ी ऐसी खिसक जाएगी। मैं इसी सेगमेंट में यहीं पे बात कर रहा हूं। ये देखिए अगर सीढ़ी ऐसी रखी हुई है, सीढ़ी को ऐसा रखा गया है और अगर घर्षण हुआ तब तो सीढ़ी यहीं पे है, और घर्षण नहीं हुआ तो क्या होगा, ये इस तरीके से, ये इस तरीके से क्या हो जाएगी, फिसल जाएगी सीढ़ी। तो मतलब फ्रिक्शन किधर की तरफ, अंदर की तरफ होगा तो इस सीढ़ी को क्या करेगा, होल्ड करके रखेगा। आई होप ये बात आपको समझ में आ रही होगी, है ना। ये ऐसी ऐसी ऐसी, मैं डबल लाइन इसलिए नहीं बना रहा हूं क्योंकि है ना थोड़ा सा डायग्राम्स बनाते समय दिक्कत आने लगी, इसलिए नहीं बना रहा हूं। ये देखिए इसकी जो बीचों बीच से पोर्शन होगा mg नीचे की तरफ, और फर्श पे जहां पे ये सीढ़ी रखी जाएगी यहां पे घर्षण बल इधर की तरफ काम करेगा क्योंकि सीढ़ी आगे की तरफ भागने की कोशिश कर रही है। तो पॉइंट ठीक है। सिमिलरली ये F1 फोर्स इधर क्यों लगाया, क्योंकि सीढ़ी ने दीवार के ऊपर फोर्स लगाया होगा तो उसका प्रतिक्रिया बाहर की तरफ आया होगा। सीढ़ी जब दीवार पे ऐसे टिकाएंगे तो ये ये देखिएगा इसका फोर्स ये अंदर की तरफ लग रहा है, तो ये किधर फोर्स लगेगा, इधर बाहर की तरफ, तो परपेंडिकुलरली बाहर की तरफ। अच्छा उसी तरीके से जब सीढ़ी को जमीन पर रखेंगे तो यहां पे एक रिएक्शन भी तो काम करेगा, या फिर ऐसा कह लेता हूं मैं, ये mg बल, mg जब नीचे की तरफ लग रहा है तो रिएक्शन ऊपर की तरफ लगेगा, और रिएक्शन लगाएगा कहां, क्या वो गुरुत्व केंद्र पे लगा देगा रिएक्शन? तो नहीं भाई, वो कहां लगाएगा रिएक्शन, जहां पे आकर के धरातल से टच हो रहा वहां पर। ये हमारी धरातल है, धरातल, ठीक है, ये रिएक्शन यहां पर लगेगा। तो मुझे एक बात यहीं कहीं समझ में आई कि भैया यहां पर एक फोर्स है फ्रिक्शन फोर्स इधर की तरफ और रिएक्शन इधर की तरफ, तो इन दोनों का एक रिजल्टेंट फोर्स भी आना चाहिए F2, और उसको भी कैलकुलेट करेंगे कि मान लीजिए अल्फा कोण के साथ में ये फाइनल किसका रिजल्टेंट है भाई, ये R और F2 का, F का रिजल्टेंट है, ये R और F, R और इस F घर्षण का रिजल्टेंट है, परिणामी बल है F2। तो क्या क्या किया, मैं कहता हूं कि देखिए सीढ़ी को पूरा स्टेप वाइज प्रोसेस फॉलो करेंगे भाई। सीढ़ी को दीवार से लगाकर रखने पर, सीढ़ी को क्या करें, दीवार से लगाकर रखने पर दीवार द्वारा प्रतिक्रिया बल, दीवार द्वारा क्या हो रही है भैया, प्रतिक्रिया बल F1 लगाया जाता है तथा जो सीढ़ी है हम उसकी अगर बात करें तो सीढ़ी तथा सीढ़ी के गुरुत्व केंद्र पर mg बल नीचे की ओर कार्यरत है। mg बल किधर की तरफ लग रहा है, नीचे की ओर, नीचे की तरफ लग रहा है, नीचे की ओर कार्यरत है तथा इसका रिजल्टेंट फोर्स है ना, इसका नॉर्मल रिएक्शन, इसका प्रतिक्रिया बल आर बिंदु ए पर कार्यरत होगी। यदि सीढ़ी यदि सीढ़ी फिसल नहीं रही है, यदि सीढ़ी फिसल नहीं रही है अर्थात बिंदु ए पर घर्षण बल F कार्यरत होगा। अगर फिसल नहीं रही है मतलब घर्षण बल F कार्यरत है, जिसके कारण यह क्या हो रही है, ये फिसल नहीं रही है। इसको इस BC height को भी कुछ ना कुछ मान लेते हैं, चलिए मान लेता हूं H, वैसे बहुत हद तक इसकी जरूरत पड़ने वाली है नहीं, बट स्टिल चलिए ठीक है। ये इतनी सी कंडीशन समझ में आई है भाई, है ना। हमने इसको लेट कर लिया। अब क्या करना है मुझे, मुझे निकालना है कि भैया ये जो फोर्सेस जो यहां पर लग रहे हैं, है ना, तो मैं कहता हूं कि अगर मैं इसको निकालता हूं सबसे पहले कि भाई घर्षण बल है ना अगर लग रही है तो देखिए घर्षण बल जो लगेगा वो किधर लगेगा, अंदर की तरफ। घर्षण बल F ऐसा लिख लेता हूं, ए जो डायग्राम है उसके अकॉर्डिंगली ये किधर, ए से सी के अनुदिश, ए से सी की तरफ लग रहा है घर्षण बल F AC के अनुदिश कार्यरत है, ठीक है, किसके अनुदिश कार्यरत है भाई, एसी के अनुदिश। अब क्या करना है कि भैया अगर इस तरीके से है कि एसी के अनुदिश ये कार्यरत है तो मैं कहता हूं कि सीढ़ी के रैखीय संतुलन में होने की कंडीशन, सीढ़ी के और रैखीय संतुलन के स्थिति में, किसमें होना भैया, रैखीय संतुलन। रैखीय संतुलन में क्या कहेंगे, तो मैं कहता हूं कि ये जो वेट है और ये जो रिएक्शन है, इन दोनों की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, जीरो। जितना ये इसका वेट नीचे की तरफ काम करेगा, रिएक्शन उतना ही किधर की तरफ काम करनी चाहिए, ऊपर की तरफ। ये दोनों की वैल्यू कितनी होनी चाहिए भैया, जीरो। तो मेरे सर रिएक्शन की बात कर रहे थे तो मैं ये लिखता हूं reaction minus weight equals to क्या होना चाहिए, जीरो। क्या हो गया, reaction minus weight equals to कितना होना चाहिए, जीरो। तो ये कंडीशन में कहते हैं कि ये रैखीय संतुलन की स्थिति में, ठीक है। ये क्या होगा इस कंडीशन में, ये रैखीय संतुलन की स्थिति में होगी, ठीक। तो इसका सीधा मतलब हो गया कि भाई मैं ऐसा लिख सकता हूं कि ये जो आर है वो किसके बराबर है, वेट के बराबर है, और वेट किसके बराबर है, mg के। M की वैल्यू यहां पर गिवन है, कितनी है भैया, m की वैल्यू 20 केजी। तो मैं लिख देता हूं 20 केजी इंटू 9.8, तो 98 टू द 196, 196.0, मतलब रिएक्शन 196 है ना, कितना 196 न्यूटन। ये तो रैखीय संतुलन की बात हो गई। अब क्या काम करना है भाई, तो अब हमें लिखना है कि भैया अगर यह घूर्णी संतुलन में हो तब बिंदु ए यदि घूर्णी संतुलन में है तब, अगर ये घूर्णी संतुलन में हो गई तो घूर्णी संतुलन में कैसे कह सकते हैं भाई, तो मैं कहता हूं कि जो इसके ऊपर फोर्स लग रहा है कौन सा, F1 into BC. घूर्णी संतुलन में कब कहा जाएगा, तो मैं कहता हूं कि ये F1 into ये जो लग रहा है परपेंडिकुलर डिस्टेंस BC, ठीक है, ये माइनस, ठीक है, ये बराबर हो या माइनस भी लिख सकते हैं, वेट जो है उसका AE के अलोंग, वेट किसके अलोंग भैया, AE के अलोंग। तो इसको, अच्छा इसको AE कुछ नाम दे देते हैं ना, ये रहा था ये वेट किसके अलोंग, AE के अलोंग। मतलब घूर्णी संतुलन की स्थिति में होने का मतलब है कि एक फोर्स जो इधर की तरफ काम कर रहा है और एक फोर्स ये जो नीचे की तरफ काम कर रहा है, ये दोनों ही फोर्सेस कैसे होने चाहिए, force into perpendicular distance, basically बल आघूर्ण है ना, इन दोनों बिंदुओं पर काम करने वाले जो बल आघूर्ण है उनका मान कैसा होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। अगर इन दोनों का मान बराबर है F1 into BC और mg into AE, ठीक है, mg into AE, mg into AE का मतलब क्या है, वही रिएक्शन इंटू AE, ठीक है ना, रिएक्शन इंटू AE। तो मैं इसको लिख लेता हूं, इसको रिएक्शन इंटू AE ही कर देता हूं, ठीक है, चलेगा। अगर इसके बराबर हुआ तो ये दोनों किसमें आ जाएंगे भाई, घूर्णी संतुलन, घूर्णी संतुलन में दोनों ही आ जाएंगे। अच्छा, घूर्णी संतुलन में अगर आ गए तो मुझे यहां से किसकी वैल्यू निकालूं, F1 की वैल्यू अगर मैं निकालता हूं तो क्या लिख सकता हूं, R into A E upon B C. अब R into ए ई की बात करिए, ठीक है, R into ए ई की अगर बात करता हूं तो R कितना है भैया, R की वैल्यू 196। ए ई की अगर बात करते हैं सिर्फ और सिर्फ ए ई की, तो ये ए से ई तक की ये डिस्टेंस कितनी है, अगर ये पूरा एक था तो ये एक बटा दो है, ठीक है ना। ये ये जो आर मैं लिख रहा हूं ये अल्टीमेटली क्या है, ये वेट ही है ना, हमारा जो वेट है उसी के बराबर है। क्योंकि ए ही लिख रहा हूं तो वेट इंटू ए ही कर लेता हूं, है ना। ये अपने को पता है फोर्स है ना, एक्शन इंटू एक्शन आर्म और इसके बाद लोड इंटू लोड आर्म, ठीक है। जिस बल को आप लगाते हैं इंटू अप्लाई की गई बल की भुजा, और ये कौन सा रहता है भैया, भार इंटू भार की भुजा। तो यहां पर हो गया 196 किसकी वैल्यू, W की, क्योंकि ये ही बराबर है किसके, R के। ये देखिए, अब इसके बाद AE की वैल्यू कितनी है, तो AE की वैल्यू हमने निकाली वन अपॉइंट टू, और BC की वैल्यू हमारे पास में निकालनी पड़ेगी किसकी भाई, BC की। तो BC की वैल्यू यहां पर कैलकुलेट कर लेते हैं। देखिए ये तीन था और ये एक था, तो BC कितना होगा, तो BC का square is equals to AB का स्क्वायर माइनस AC का स्क्वायर। भाई हाइपोटेनियस का स्क्वायर माइनस बेस का स्क्वायर, कर्ण का स्क्वायर बटा माइनस में क्या हो जाएगा, आधार का स्क्वायर। अच्छा ठीक है, तो BC square is equals to AB square मतलब तीन का स्क्वायर माइनस ये कितना होगा भाई पूरा, तो ये हो जाएगा हमारा एक का स्क्वायर। तो BC equals to कितना हो गया, अंडर रूट ऑफ नौ माइनस एक मतलब अंडर रूट ऑफ आठ, या फिर चाहूं तो लिख सकता हूं टू रूट टू, कितना टू रूट टू। तो ये आ गया टू रूट टू, किसकी वैल्यू आई है, BC की। तो यहां पर BC की जगह पर रख देता हूं मैं टू रूट टू, ठीक है, क्या हो गया टू रूट टू, कितना आ जाएगा भैया, तो टू से इसको कैंसिल कर लेते हैं और ये one upon two one upon four हो जाएगा अल्टीमेटली। और अगर वन नाइनटी सिक्स को कैंसिल करते हैं तो चौबीस अट्ठाईस अड़तालीस, ठीक है, तो ये हो जाता है भैया करीब चौंतीस दशमलव छह न्यूटन के पास, है ना। एफ वन कितना हो जाएगा, चौंतीस दशमलव छह न्यूटन, ठीक। हमने रूट टू की भी वैल्यू यहां पर रख दी है, इसके बाद ये चौंतीस दशमलव छह न्यूटन। अच्छा ये तो हो गई हमारी क्या, ए जो है उसकी घूर्णी संतुलन में है तब, ए जो है, ये जो ए है, है ना, ये घूर्णी संतुलन में है तब। अगर ये इतनी सी बात निकल चुकी है तो मैं कहता हूं कि क्षैतिज दिशा में रैखीय संतुलन की स्थिति होगी तो क्या होगा, क्षैतिज दिशा में रैखीय संतुलन की स्थिति, क्षैतिज दिशा मतलब क्या, ये जो है ये इधर की तरफ भाग नहीं रही है, इधर की तरफ जा नहीं रही, इसका मतलब है कि इस पे काम करने वाला जो ये F फोर्स है, जो कौन सा फोर्स भैया, ये F फोर्स जो है, है ना, ये हमारा घर्षण बल जो है, इसका मान यहां जो अप्लाई हो रहा होगा फोर्स उसके बराबर होगा। मतलब मैं इसको कह सकता हूं कि ये जो हमारा फोर्स होगा, ये फोर्स किसके बराबर होगा, तो यही F1 ना, यही F1 के बराबर ना। ये ये रेखीय संतुलन में कब कहलाएगी भैया, इधर की तरफ क्षैतिज संतुलन में, इधर की तरफ खिसक नहीं रही है, तो मतलब ये जो F1 इधर की तरफ काम कर रहा है और यहां पर जो घर्षण बल F काम कर रहा है, ये देखिए यहां पर F1 और यहां पर घर्षण बल F, ये दोनों अगर बराबर हो गए तो ये सीढ़ी कहीं खिसक के जाने वाला नहीं है। तो मैं यहां पर कह देता हूं कि क्षैतिज संतुलन की स्थिति में, क्षैतिज संतुलन की स्थिति में, तो क्षैतिज संतुलन की स्थिति में आपको क्या मिल जाएगा भाई, तो आपको मिलेगा कि ये F1 माइनस F की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, जीरो होनी चाहिए, या F1 F के बराबर होना चाहिए। तो यहां पर मैं लिख लेता हूं, ये जो F1 है वो बराबर होना चाहिए F के, या फिर F1 माइनस F की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, जीरो होनी चाहिए। ठीक है, चलिए तो अब एक काम कर लेते हैं, हम इसको निकाल लेते हैं ना। तो ये F is equals to कितना था, है ना, ये F F1 equals to कितना आया, तो F1 equals to thirty four point six newton, कितना, 34.6 न्यूटन। तो ये हो गया 34.6 न्यूटन। अब मुझे कौन चाहिए, तो मुझे चाहिए भैया वो F2। क्यों मुझे F2 चाहिए, क्योंकि रिएक्शन मांग रहे थे, ये R मांग रहे थे, लेकिन मुझे अल्टीमेटली पता है कि एक फ्रिक्शन इधर काम कर रहा है और रिएक्शन इधर, तो इन दोनों का रिजल्टेंट होगा, ये होगा मेरा परिणामी, ये F2 होगी मेरी परिणामी। तो इस परिणामी F2 की हम चलिए चर्चा कर लेते हैं, है ना। तो मैं इसके लिए काम करता हूं, मैं लिखता हूं जरा देखिए, चूंकि R तथा F एक दूसरे के लंबवत हैं, अतः परिणामी बल, इन दोनों का जो परिणामी बल है, परिणामी बल F2, F2 कितना होगा भैया, तो F2 होता है अंडर रूट ऑफ, क्या कर दूं मैं, तो R square plus F square, क्या हो जाएगा, इन दोनों का स्क्वायर कर देता हूं, R square plus F square. दो वेक्टर्स अगर होते हैं 90 डिग्री पे तो क्या होता है, R square A square plus B square. होता क्या है पूरा फॉर्म, तो हमको ये बहुत अच्छे से ध्यान में होगा कि ए वेक्टर का स्क्वायर प्लस बी वेक्टर का square plus two A B, है ना, कॉस थीटा। अब कॉस की वैल्यू रख रही है 90 डिग्री, तो ये वाला पूरा टर्म तो जीरो हो गया, तो under root of A square B square ही बचता है, तो मैं वही लिख रहा हूं under root of A square B square, तो under root of R square plus F square. अब इसकी वैल्यू देखिए, आर स्क्वायर, रिएक्शन की वैल्यू है 196, तो ये हो गया 196 का स्क्वायर प्लस एफ की वैल्यू जो फ्रिक्शनल फोर्स आया था वो 34.6 न्यूटन है, तो ये हो गया 34.6 न्यूटन, है ना, इसका स्क्वायर। तो फाइनली अगर हम F2 को सॉल्व करते हैं तो ये मुझे मिल जाएगा 199.0 न्यूटन, मतलब ये आ जाएगा 199 न्यूटन। यानी ये जो रिएक्शन फोर्स है यहां पर, ये जो रिएक्शन फोर्स प्रतिक्रिया बल जो यहां पर लग रहा होगा, है ना, वो F2 लग रहा होगा, और ये कितना 199 न्यूटन का, कितने का 199 न्यूटन का। और ये जो F1 force लग रहा है, है ना, इसकी भी बात अगर कर लीजिए तो F1 force कितना बताया था भैया, ये F1 force है हमारा 34.6 न्यूटन, यानी यहां पे ये जो लग रहा है ये कितना है 34.6 न्यूटन। तो अब सीधी सिंपल सी बात है, आपको क्या प्रतीत हो रहा है भैया, यहां पर रिएक्शन ज्यादा मिल रहा है और ये जो है बल जो F1 जिसके सहारे दीवार पर टिका हुआ है वो सिर्फ 34.6 न्यूटन है, तो क्या ये सीढ़ी खिसक जाएगी? तो नहीं खिसकेगी, रिएक्शन ज्यादा मिल रहा है, एक्शन जो है वो कम लग रहा है, तो ये सीढ़ी खिसकने वाली नहीं। ये F1 क्यों कैलकुलेट कर रहा हूं, क्योंकि F1 ही यहां पर भी कार्यरत होगा ना, वही अमाउंट ऑफ फोर्स सीढ़ी के साथ में कार्यरत होगा जिसके साथ ये खिसकती हुई सीढ़ी जो है आगे आ जाए। तो ये सिर्फ 34.6 न्यूटन से सीढ़ी जो है ये इधर की तरफ बल लगा रही है, तो सीढ़ी खिसकने वाली नहीं है, क्योंकि जो इसके ऊपर रिएक्शन फोर्स है जो इसको रोक के रखने वाला है वो 199 न्यूटन का है, तो ऑब्वियसली नहीं होने वाला। ठीक है, चलिए, तो अभी समझ में आया कि भैया सीढ़ी जब खड़ी करते हैं तो किसी किसी केस में क्या होती है, आ, सीढ़ी जो है वो खिसक जाती है, और किसी किसी केस में हम देखते हैं कि सीढ़ी जो है वो नहीं खिसकती। अब एक और काम कर लेते हैं भैया, क्या कर लें, तो आप पहले तो इसका स्क्रीनशॉट रख लो, क्योंकि हम निकालना है, हमें निकालना है इस अल्फा की वैल्यू, है ना, ये अल्फा निकालना जरूरी है भाई, वो एंगल भी तो निकालना पड़ेगा कि कितने डिग्री के एंगल पे ये F2 काम कर रहा है। चलिए, तो हम कैसे निकालेंगे अल्फा, तो अल्फा निकालने के लिए क्या होता है भाई, इसको हटाता हूं, यही निकालता हूं, परिणामी बल F2 का, ये जो परिणामी बल आया है F2, इसका क्या निकालना है भैया, तो इसका निकालना है दिशा, परिणामी बल F2 की दिशा कैसे निकलेगा, तो tan अल्फा लगा देते हैं। tan अल्फा, tan अल्फा होता है क्या भाई, तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस, परपेंडिकुलर कौन है आर, बेस कौन है भैया F, तो ये हो गया आर अपॉन एफ, क्या लिख लूं आर अपॉन एफ। आर की वैल्यू एज you know कि भैया आर की वैल्यू रिएक्शन की जो वैल्यू आई है इधर रखी हुई है, और रिएक्शन की जो वैल्यू है 196 और एफ की जो वैल्यू है 34.6, 196 अपॉन 34.6, ये वैल्यू आपकी मिल गई किसकी, अल्फा की, ठीक है, tan अल्फा की इनफैक्ट। और tan अल्फा की अगर इसको कैंसिल आउट करेंगे, ये तकरीबन पांच बार में कैंसिल हो जाना चाहिए ना, तो इसको लिख लेता हूं मैं यहां पर tan alpha is equals to 5.66, ठीक है। अगर अल्फा लिखेंगे तो ये लिख सकते हैं tan इनवर्स 5.66, और इसके लिए घबराने की जरूरत नहीं है, इसकी वैल्यूज क्या रहती है भाई, जनरली गिवन होगी अगर उसको चाहिए डिग्री में तो, है ना, अदरवाइज अपन सीधे टेबल से देख करके, चार्ट जो होती है उससे देख करके इसकी सीधे वैल्यू लिख, लिख भी सकते हैं कि tan इनवर्स 5.66 जो होता है वो तकरीबन 80 डिग्री के बराबर होता है। तो tan इनवर्स 5.66 कितना हो गया, 80 डिग्री, यानी ये जो इनके बीच में एंगल लगने वाला है, ये जो कोण जो लगा बना हुआ है, ये कितने डिग्री का है, 80 डिग्री का। जो रिजल्टेंट फोर्स होगा, ये कह रहे हैं ना कि दीवार और फर्श के प्रतिक्रिया बल ज्ञात कीजिए, कर लिया भैया, सिर्फ और सिर्फ हमने प्रतिक्रिया बल ही ज्ञात नहीं किया, हमने उसके बीच के एंगल भी ज्ञात कर लिया, ठीक है। यहां तक में कोई समस्या, कोई परेशानी आज सच नहीं आनी चाहिए, क्योंकि सवाल में जितने भी पार्ट्स पूछे जाते हैं उनको अगर आपने स्टेप वाइज फॉलो कर लिया तो पूरा का पूरा सवाल हल हो जाता है और बड़ी आसानी से हो जाता है। चलिए बढ़ता हूं मैं अपने अगले सवाल की तरफ। तो भैया सवाल नंबर दूसरा है ना, मतलब कितना, छठवां। हाँ, समान द्रव्यमान और त्रिज्या का एक वलय, एक चकती और एक गोला एक नत समतल पर समान ऊंचाई से लुढ़कते हैं। तीनों में से कौन सा पिंड तली पर सबसे पहले पहुंचेगा और कौन सा पिंड सबसे आखिरी में? तो इसके लिए तो बड़ा ही आसान सा काम होता है। क्या होता है भाई, तो अगर समान त्रिज्या है तीनों की, ठीक है ना, तो मैं काम करता हूं, मुझे एक छोटी सी बात पता है, वो क्या पता है भाई कि नत समतल पर, अब कुछ गिवन में तो सब बराबर ही है तो लिख ही नहीं रहा हूं, मैं सीधा आंसर करूं। नत समतल पे, नत समतल का मतलब समझ ही गए होंगे कि इंक्लाइंड प्लेन पे ऐसी एक समतल है, है ना। यहां पे क्या है भाई, एक चकती भी है, गोला भी है, वलय भी है, तीनों को क्या किया है एक साथ, एक साथ क्या क्या है भाई, हाँ चकती है, वलय है और गोला है, तीनों को एक साथ क्या किया, छोड़ा। सबका रेडियस जो रहने वाला है वो सेम रहने वाला, तो कौन जल्दी यहां नीचे पहुंचेगा इसकी बात कर रहे हैं। तो नत समतल पर हम लोगों ने त्वरण के लिए बात की थी, त्वरण एसिलरेशन होती है भैया g sine theta upon one plus k square upon r square. अब ये वाला फॉर्मूला आपको डायरेक्टली याद रखना पड़ेगा, है ना, क्योंकि हमने एक टेबल बनाया था और उस टेबल में इस फॉर्मूले को रखा था, कंपैरेटिव एनालिसिस की थी कि भैया नत समतल में कैसा होता है, रैखिक में कैसा होता है, है ना, और ऊर्ध्वाधर बेसिकली लेके जाते हैं तो कैसा होता है। तो एसिलरेशन कितना होता है भैया, g sine theta upon one plus k square upon r square. अब ये k square upon r square की वैल्यू सीधे सीधे समझो, बहुत ही आसान लैंग्वेज, हालांकि मैं पूरा सॉल्व करूंगा, लेकिन अगर ये कॉम्पिटेटिव में आपको देखने को मिलता है तब क्या करना है आपको, ये k square upon r square की वैल्यू जिसकी कम आएगी, उसका एक्सेलरेशन ज्यादा होगा, और जिसका त्वरण ज्यादा होगा वो जल्दी पहुंचेगा। इतनी सी बात है। तो चलिए हम एक एक करके काम कर लेते हैं। हमें इसमें वैल्यूज रखनी है, तो सबसे पहला काम करता हूं मैं वलय के लिए, ठीक है। सबसे पहला क्या लेते हैं, वलय के लिए। पहला वलय ही है ना, तो वलय ले लेते हैं। वलय के लिए K square upon R square की वैल्यू ले आते हैं, है ना, पहला वलय। तो वलय में क्या होता है भैया, तो ये जो होती है हमारी I equals to M R square is equals to M K square, ठीक। अब एम आर स्क्वायर और एम के स्क्वायर क्या है भैया, तो ये हमको पता है ये जड़त्व आघूर्ण है। जड़त्व आघूर्ण जो होता है जिसको हम एम आर स्क्वायर लिखते हैं, अगर यही रेडियस ऑफ गायरेशन के तहत है, ये जो आर जो है ये त्रिज्या अगर घूर्णी त्रिज्या हो, मतलब आर यदि घूर्णी त्रिज्या हो, घूर्णी त्रिज्या, घूर्णी त्रिज्या मतलब रेडियस ऑफ गायरेशन, तो इसी आर को क्या लिखने लगता है, के। तो इसी समय पे हम क्या कहते हैं भैया, तो हम कहते हैं कि I equals to क्या हो गया, एम के स्क्वायर। अब इसी रिलेशन से मैं लिख रहा हूं, देखिए इसी रिलेशन से मैं लिख रहा हूं क्या कि भैया ये जो है I equals to M R square equals to M K square, तो एम से एम कैंसिल हो गया। अगर यहां से निकालते हैं K square upon R square की वैल्यू तो कितना आएगा, वन आएगा। K square upon R square की वैल्यू कितनी आएगी, वन। इसके लिए भी हम लोगों ने अलग से एक लेक्चर भी कवर अप किया हुआ है, आप प्लेलिस्ट में जाकर के चेक कर सकते हैं, जहां पे हमने इसको पूरा ही एक्सप्लेन किया हुआ है कि नत समतल पे कोई भी पिंड की लोटनी गति कैसी होगी, ठीक है। वो घर अगर वहां पे घर्षण है, लोटनी गति हो रही है, और फिर क्या होती है, एक स्लाइडिंग, एक रोलिंग है और एक स्लाइडिंग, एक जिसमें फिसलती हुई जाएगी और एक है जिसमें बिना फिसले जाएगी। तो इसके लिए हम लोगों ने ये काम किया हुआ है। और यहां पर हम कह रहे हैं कि भैया समान ऊंचाई से लुढ़क रहा है, ठीक है, इसका मतलब इसमें क्या हो रहा है भाई, फिसलन नहीं है, यह बिना फिसलन के। तो K square upon R square की वैल्यू होगी वन, अतः ए की वैल्यू कितनी होगी, तो जी साइन थीटा अपॉन ये one plus K square upon R square की वैल्यू आएगी वन, तो मतलब ए इक्वल्स टू कितना हो गया, one upon two G sine theta, ठीक है। ये किसके लिए हो गया, वलय के लिए, है ना, ये किसके लिए हो गया, वलय, ए वलय, one upon two G sine theta, ठीक है। अब किसकी बात करते हैं भाई, तो दूसरा है हमारे पास चकती, तो सेकंड में आते हैं चकती के लिए। सेकंड हम बात करते हैं चकती के लिए। तो चकती के लिए अगर I equals to लिखते हैं एम के स्क्वायर, तो ये होता कितना है, तो चकती होती है भैया हमारी one upon two M R square, कितनी, one upon two M R square, है ना। अगर ये one upon two M R square होती है, इसका मतलब यहां से अगर मैं निकालता हूं के एम से एम, देखिए एम से एम कैंसिल हो गया, ये के स्क्वायर यहीं के ही है और आर स्क्वायर नीचे आएगा, तो K square upon R square की वैल्यू कितनी होगी, वन अपॉन टू। अब इसके लिए भी फिर से जी का ए, ए का मान निकालिए, तो A equals to how much, G sine theta Upon one plus K square upon R square की वैल्यू कितनी है भैया, वन अपॉन टू। तो one plus one upon two कितना होगा, थ्री अपॉन टू, है ना, ये कितना हो जाएगा थ्री अपॉन टू। तो थ्री अपॉन टू अगर लिखता हूं मैं g sine theta upon three upon two, तो ये टू तो ऊपर चला गया, मतलब two by three g sine theta, इसकी वैल्यू आ गई, ठीक। और ध्यान रखिएगा इसकी कितनी आई थी भैया, इसकी K square upon R square की वैल्यू वन और इसकी K square upon R square की वैल्यू कितनी वन अपॉन टू। तो मैंने क्या बोला, ये अगर वन अपॉन टू आएगा तो ये इसकी इसकी एक्सेलरेशन देखिए ये टू थर्ड है, ये कितनी है टू थर्ड, जबकि ये कितनी है one upon two. Two third की अगर मैं बात करता हूं, ठीक है ना, कितने की टू थर्ड की अगर मैं बात करता हूं तो अगर इससे आप अगर इसको डिवाइड करते हैं तो डेसिमल में निकाल लीजिए ना, ये मैं कहता हूं कितना हो जाएगा भैया, तो पहली फुर्सत में लग गया ये पॉइंट सिक्स हो गया, कितना हो गया ये पॉइंट सिक्स। वहीं पे ये वन अपॉइंट टू लिखा है तो टू और यहां पर वन लिखिए, तो टू से अगर करेंगे तो कितना लगेगा भाई, तो ये पॉइंट फाइव दिख रहा है। किसकी वैल्यू भाई, इसकी वैल्यू यहां पर वन अपॉइंट टू है, इसकी वैल्यू कितनी है one upon two. K square upon R square की वैल्यू कम है तो इसकी एसिलरेशन की वैल्यू देखिए पॉइंट सिक्स है, और K square upon R square की वैल्यू अगर वन है तो एसिलरेशन की वैल्यू कितनी है पॉइंट फाइव। तो हमने क्या बात करी थी कि जिसका K square upon R square का मान कम होगा उसका एसिलरेशन ज्यादा होगा। तो इसका K square upon R square का मान क्या है, कम है, तो देखिए इसका एसिलरेशन ज्यादा आया पॉइंट सिक्स आया, और इसके K square upon R square का मान कंपैरेटिवली इसके है ना, चकती के कंपैरिजन में इसका ज्यादा है, तो इसका एसिलरेशन देखिए कितना आया, सिर्फ और सिर्फ पॉइंट फाइव। अब क्या करना है, तीसरे वाले पे पहुंचते हैं, और तीसरा कौन था भैया, तो ये था गोला। तो अगर मैं गोले की चर्चा करनी शुरू करूं तो गोले में आपको क्या काम करना भैया, तो गोला में हम लिखते हैं सेम टू सेम फिर से वैल्यूएशंस की, I equals to कितना होता है गोले के लिए, तो ये हो गया M K square equals to two upon five M R square. तो क्या होगा, एम से एम अगेन कैंसिल, और K square upon R square के फिर मान कितना हो गया two upon five, K square upon R square की वैल्यू टू अपॉन फाइव। अब टू अपॉन फाइव को अगर आप कैंसिल करते हैं तो ये कितना हो जाएगा पॉइंट फोर करीब, है ना। तो ये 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 वन था, ये पॉइंट फाइव था, ये पॉइंट फोर हो गया, पॉइंट फोर हुआ मतलब और कम हुआ, यानी एक्सेलरेशन इसमें और ज्यादा आना चाहिए। चलिए चेक करते हैं। तो a इक्वल्स टू कितना लिखेंगे इसके लिए, g sine theta upon one plus two upon five, one plus two upon five. अब क्या हो गया, तो g sine theta, g sine theta upon ये five two seven upon five है ना, five two seven upon five.
सेवन अपॉन फाइव। अब ये फाइव ऊपर चला गया, मतलब five g sine theta upon में seven, five upon seven g sine theta, ये हो गया एक्सेलरेशन की वैल्यू। तो मतलब मेरे को एक्सेलरेशन वलय के लिए मिल गया, एक्सेलरेशन चकती के लिए मिल गया, और एक्सेलरेशन किसके लिए मिल गया भाई, तो आखिरी जो तीसरा, अच्छा लिखा ही नहीं मैंने, ओ, ओ गोला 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 लिख लें दो भाई। चलो ये गोले के लिए बात हो गई, ये है गोला। अब चलते हैं हम जरा फटाफट कंपेयर करते हैं कि कौन सा एक्सेलरेशन कम है कौन सा ज्यादा, ठीक है। तो ये एक्सेलरेशन क्या हो गया भाई, तो एक्सेलरेशन वलय की बात करें, मतलब इसको लिख लेते हैं रिंग, और ये एक्सेलरेशन रिंग हो चुका है, ये क्या है चकती, चकती मतलब डिस्क, और ये एक्सेलरेशन किसके लिए भैया, तो स्फीयर है ना, ये एक्सेलरेशन किसके लिए हो गया, स्फीयर के लिए। और अगर इन तीनों में आप कंपैरिजन लेकर के चलेंगे तो आपको क्या दिख रहा है यहां पर, है ना, ये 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 इसकी बात करिए फाइव अपॉन सेवन, तो सेवन से अगर आप इस फाइव को कैंसिल करते हैं, पहले ही डेसिमल लगाएंगे कितना लगेगा फिफ्टी, तो सात से कितनी बार में जाएगा भैया, तो सात से ये कितनी बार में चला जाए, सात सत्ते उनचास, ये पॉइंट सेवन है, ठीक है, कितना हुआ पॉइंट सेवन आया। तो या तो आप ऐसा कीजिए या फिर मैं सीधे सीधे लिखता हूं इन सभी मानों को, ठीक है। देखो आप यहां पर क्या कहते हैं, सभी मानों को लिख लेते हैं, ए आर, ए डी और ए एस। ए आर अनुपात ए डी अनुपात ए एस, मतलब ये क्या हो गया, रिंग, डिस्क और स्फीयर, इन तीनों के लिए अगर बात करते हैं तो one upon two g sine theta, ये कितना हो गया one upon two g sine theta अनुपात two upon three g sine theta, two upon three g sine theta अनुपात क्या लिख सकते हैं, five upon seven g sine theta, five upon seven g sine theta. अच्छा एक काम करते हैं ना, इसको अनुपात लिखने की जगह पे मैं तो ऐसे ही लगाता हूं, कॉमा लगाता हूं, चलो इसको भी कॉमा लगाता हूं, ठीक है। कंपेयर करते हैं, करना है तीनों को कि आरोही अवरोही में कैसे होंगे, तो क्या करना पड़ेगा, पहले तो इनके ये जो फैक्टर्स है इनको है ना इक्वेट करनी पड़ेगी, कुछ ना कुछ तो बनाना पड़ेगा, तब जा करके या तो एलएचएस से आ, मतलब क्या कहते हैं डिनोमिनेटर, और डिनोमिनेटर को तो एटलीस्ट सेम करना पड़ेगा, तब जा करके न्यूमरेटर को हम कंपेयर कर पाएंगे, है ना। तो क्या करते हैं भैया, तो इसको एक काम करते हैं, सात तिरिके इक्कीस, है ना। अब इसको हमें उठा करके क्या करना पड़ेगा, गुणा कर करके और इसको बराबर कर देते हैं। तो मैं करता हूं गुणा, है ना, क्या कर दूं मैं, 21 का गुणा और 21 का भाग कीजिए इसमें, तो 21 बटा में ये हो गया 42 जी साइन थीटा, ठीक है। क्या किया, 21 का क्यों किया, क्योंकि इन सबको इतना ही बनाने वाला हूं, है ना। अब इसमें कितना करेंगे भाई, तो सात दूनी चौदह और चौदह तिया बयालीस, ठीक है। तो चौदह का गुणा यहां कीजिए, तो चौदह दूनी अट्ठाईस बटा में बयालीस जी साइन थीटा, ठीक है। और तीसरे में जैसे ही बात करेंगे तो सात तो है ही है, तो तीन दूना की छह, तो छह पंजे तीस बटा सतछक बयालीस जी साइन थीटा, ठीक है ना। सब में गुणा किया, कैसे गुणा करते हैं आपको पता होगा। ये फैक्टर को छोड़ दीजिए, इन दोनों का गुणा करके ऊपर नीचे गुणा कर दीजिए। मतलब इसमें क्या किया होगा, तो वन अपॉइंट टू गुणे तीन गुणे सात अपॉन में गुणे तीन गुणे सात, वैसे यहां पे किया तो टू अपॉन थ्री, तो गुणे क्या भाई, तो गुणे जो भी यहां पर वैल्यूज दिख रही है आपको टू और सेवन, तो two seven into two seven, अब करके देख लीजिए, ठीक। तो इसी तरीके से हम क्या करते हैं, इनके डिनोमिनेटर या न्यूमरेटर, डिनोमिनेटर को सबके बराबर कर देते हैं, न्यूमरेटर कंपेयर हो जाता है। या फिर आप सीधे सीधे भाग देकर के दशमलव में बदल दीजिए, अगर इतना नहीं कर सकते दशमलव में भी बदल सकते हैं, तब भी आपको यहाँ पे आंसर मिल जाएगा। अब क्या दिख रहा है आपको, तो आपको सीधे सिंपली दिख रही है कि भैया ये है तीस, ये है अट्ठाईस और ये है इक्कीस। मतलब अगर यहां पर लगाऊं मैं तो ये रही क्या भाई ए एस, ये है मेरा ए डिस्क और ये है ए मेरा क्या भाई रिंग। तो यहां पर जो स्फीयर दिख रहा आपको इसका मान ज्यादा दिख रहा है, इसका एक्सेलरेशन ज्यादा, तो ये ज्यादा, ये कम और ये कम, यही मिलने वाला है। अब एक और फैक्टर समझ में आता है क्या भाई, तो मैं यहां पर लिखता हूं, देखिए कि अगर समय की बात करते हैं, समय पूछा है ना, समय पूछा गया, तो समय की बात अगर करते हैं तो मैं कहता हूं कि समय के लिए सेकेंड लॉ कहता है भैया एस इक्वल्स टू होता है U T plus half A T square, है ना, S equals to U T plus half A T square. इसको क्यों ले रहे हैं जरा देखिए, एस यहां पर कैसा है भैया, तो नियतांक है, कांस्टेंट है, क्योंकि सबको कहा हुआ है हमने कि एक ही दूरी, यही वाली दूरी सबको तय करनी है। Suppose this is B, this is C, this is A, तो सबको ये एसी ही तय करना है, सबको ये एसी दूरी ही तय करनी है। अगर ये सबको एसी दूरी तय करनी है, मतलब एस जो होगा, डिस्प्लेसमेंट जो होगा नियतांक, तीनों को रेस्ट से ही छोड़ा था, मतलब u equals to zero लिख लेता हूं। तो अपने को क्या दिख रहा है, u equals to zero लिखने पर s equals to, ये पूरा टर्म हो गया zero plus one upon two A T square, चलेगा। तो s equals to मतलब two, two A equals to S भाई, two S equals to A T square. मतलब अगर मैं ऐसा लिखता हूं कि ए टी स्क्वायर तो क्या हो जाएगा टू एस। ऐसे ही मैं लिखता हूं टी स्क्वायर इक्वल्स टू, तो क्या मिलेगा टू एस अपॉन में ए। अब जैसा कि मैंने क्या कहा था, एस नियतांक है और टू भी नियतांक हो गया, तो यहां से आपको साफ सुथरा एक रिलेशनशिप दिख रहा है, है ना। और रिलेशनशिप क्या दिख रहा है भैया, तो यहां पर रिलेशनशिप है कि ये जो टी स्क्वायर है ये समानुपाती है वन अपॉन ए के, या टी स्क्वायर व्युत्क्रमानुपाती है किसके, त्वरण के। अतः मैं यहां पर अब लिखता हूं कि अतः जो हमारा टी स्क्वायर है, ठीक है, क्या है भैया, टी स्क्वायर जो है वो समानुपाती हो गया, अतः टी स्क्वायर त्वरण के व्युत्क्रमानुपाती होता है। अर्थात क्या समझ में आया भाई कि जिसका जिसका एसेलरेशन ज्यादा है उसमें टाइम कम लगे। भाई जो बहुत तेजी से चल रही है, बहुत तेजी से त्वरित हो रही है, उसमें समय कम लगेगा ना पहुंचने में। तो मैं यहां पर कहता हूं ये टी एस, इसको लिखता हूं टी डी और इसको मैं लिखता हूं टी आर। तो क्या लगता है ये रिलेशनशिप मुझे ऐसी पलटने पड़ेगी। व्युत्क्रमानुपाती का मतलब यही होता है, मतलब समय रिंग का, है ना, वलय, वलय का समय सबसे ज्यादा होगा, फिर किसका होगा भाई, तो ये डिस्क का, फिर चकती का समय, और सबसे कम जिसमें समय लगेगा वह है गोला। ये तो हो गया बिल्कुल ट्रेडिशनल तरीके से पूरा हल करना। लेकिन अगर किसी ने मेरे से सवाल पूछा है कॉम्पिटेटिव के पॉइंट ऑफ व्यू से, मैं बोलूं मुझे सिर्फ और सिर्फ आंसर मार्क करनी है, तो मैं बहुत कुछ नहीं करने वाला। मैं क्या करने वाला हूं, K square upon R square का मान देखने वाला हूं और उसको कंपेयर करूंगा। यहां पर वन था, यहां पर वन अपॉन टू था, यहां पर टू अपॉन फाइव था। तो भैया ये सबसे क्या था, ये सबसे, ये जितना ज्यादा होता जाएगा, है ना, इसका मान जितना ज्यादा होता जाएगा उतना ही उतना ही कम होगा एक्सेलरेशन, क्योंकि डिनोमिनेटर में आपने जो हर में है नंबर बड़ा रखेंगे तो भाग देंगे तो ये क्या होगा, ये छोटा आएगा। ये अगर बड़ा नंबर होगा भाग देने से क्या होगा, ए हमेशा कैसा होता जाएगा, छोटा होता जाएगा। ए छोटा हो रहा है, त्वरण कम हो रहा है, त्वरण कम हो रहा है तो समय ज्यादा लग रहा है, ठीक है, ऐसे याद रख सकते हैं। और अगर त्वरण क्या है भैया ज्यादा है, तेजी से त्वरित हो रही है, जल्दी जल्दी अपने वेग में परिवर्तन कर रही है, ज्यादा वेग में परिवर्तन हो रहा है, तो समय कम ले रहा है, ठीक है ना। चलिए बढ़ते हैं हम अपने अगले सवाल की तरफ। चाहे तो भैया आप पहले इसका स्क्रीनशॉट रख लीजिए। हमने यहाँ पे सॉल्व किया एंड यहां पर हमने उनके रिलेशंस की बात करी, हमने यहाँ पे उनके बीच में संबंध निकाला। I hope कि अब आपको बातें क्लियर है। चलिए अगर यहां तक की पिक्चर क्लियर है तो बढ़ते हैं हम अपने अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल क्या कहना है, देखिए सातवां सवाल है और यहां पे कह रहे हैं कि m द्रव्यमान का एक पिंड क्षैतिज से 45 डिग्री के कोण पर v वेग से प्रक्षेपित किया गया। कण जब अपनी अधिकतम ऊंचाई h पर होता है तो प्रक्षेप बिंदु के परितः कोणीय संवेग ज्ञात करें, मतलब प्रक्षेप बिंदु जो है उसके परितः कोणीय संवेग ज्ञात करें। ठीक है, तो पहले तो इसके लिए मैं डायग्राम प्लॉट करूं ताकि आपको इसको एक्सप्लेन कर सके इजीली। ये एक m द्रव्यमान का कण है, ये यहां पर रखा है और ये क्या कर रहा है भैया, प्रक्षेप्य गति। तो पहले इसका प्रक्षेप्य पाथ बना देते हैं। ठीक है, यहां से ये ये कितने डिग्री के कोण पे निकल रहा है भैया, तो ये निकल रहा है 45 डिग्री के कोण पे। ये कौन है, v है, है ना, v वेग से निकल रहा है, द्रव्यमान m है, यहां पर पिंड है, इसका द्रव्यमान कितना भैया, तो m द्रव्यमान का गिवन है मुझे, द्रव्यमान इसका m है और क्षैतिज से कोण 45 डिग्री का है। तो यहां पे ये जो कोण बनना है 45 डिग्री का, तो v अगर इधर है तो यहां पर दो दो इसके कंपोनेंट्स ब्रेक होंगे और दोनों कंपोनेंट्स क्या क्या होंगे, तो एक कंपोनेंट ये होगा मेरा Vx और एक होगा मेरा कंपोनेंट इधर की तरफ Vy, एक होगा Vx और एक इधर होगा Vy। और हमें पता है कि Vy जो होता है, है ना, इसकी जब वैल्यू की बात करेंगे तो ये क्या होगा भाई, तो ये होगा V sin theta और ये क्या होगा, तो ये होगा V cos theta. No doubt यहां पर cos theta का मान कितना भैया, 45 डिग्री, तो V cos 45 degree, इसका मान हो गया V sin 45 degree. इतनी बातें तो हमें पहली फुर्सत में दिमाग में आती है, लेकिन कह रहे हैं कि जब पिंड अपने अधिकतम ऊंचाई पे, मतलब यहां पर आ गया अधिकतम ऊंचाई, ये है भैया हमारी h। h कौन है भैया, तो यहां पर मैं लिख देता हूं h जो है ये हमारी अधिकतम अधिकतम ऊंचाई। अब कहानी यहीं पर शुरू होती है कि जैसे ही मैं अधिकतम ऊंचाई पर पहुंचता हूं, मेरा जो वर्टिकल वेलोसिटी होती है उसकी वेग, उसका मान जीरो हो जाता है। मतलब यहां पर सिर्फ और सिर्फ हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी होगी, सिर्फ और सिर्फ vx होगा। ठीक है, तो मैं कहता हूं h अधिकतम ऊंचाई पर, h अधिकतम ऊंचाई पर केवल वेग का क्षैतिज घटक ही कार्य करता है तथा ऊर्ध्वाधर घटक का मान शून्य हो जाता है। कैसा हो जाता है? शून्य हो जाता है। ऊर्ध्वाधर वर्टिकल वाले का मान शून्य हो गया, क्योंकि भाई अधिकतम ऊंचाई पे मैं अगर किसी चीज को फेंकता हूं, अधिकतम ऊंचाई किसको कहूंगा? जहां पर जाकर के अब ऊपर की तरफ गति ना करे, मतलब वर्टिकल वेलोसिटी कैसी हो जाए? जीरो हो जाए, सिर्फ हॉरिजॉन्टल बचे, सिर्फ क्षैतिज बच जाए, ठीक है ना। ये v sin theta का मान कैसा हो जाए? जीरो। यहां पे अगर vx मिल रहा है तो यहां पर vy का मान कितना होगा? तो जीरो होगा। Vy का मान कितना होगा? जीरो। अब इसी कंडीशन में हमसे कुछ कुछ बातें हो रही है, तो यहां पर देखिए ना, यहां पर वेग का मान, मैं वेलोसिटी का मान अगर लिखना चाहता हूं तो क्या लिखूंगा? तो वेलोसिटी अतः क्षैतिज वेग, ठीक है। अब क्षैतिज वेग अकेला ही बचा है तो मैं इसको लिख देता हूं, ये कितना होगा? V cos theta. अब सीधे लिखता हूं cos 45 कितना है? V cos 45 degree. और cos 45 की वैल्यू कितनी होती है भाई? तो वन अपॉन रूट टू, ठीक है ना। 45 में साइन और कॉस का मान कितना होता है? वन अपॉन रूट टू। तो भैया हो गया ये वन अपॉन रूट टू, मतलब हो गया v upon root two. क्या हो गया? V upon root two. तो मैं अब कहता हूं कुछ बातें, क्या भाई, तो ये होता है, अगर मेरे को निकालनी है यहां पर, चलो क्या निकालनी है भाई? कोणीय संवेग। तो कोणीय संवेग का जो फॉर्मूला होता है, कोणीय संवेग का जो फॉर्मूला होता है उसकी बात कीजिए भाई। कोणीय संवेग है ना, कोणीय संवेग जो होता है वो क्या होगी? तो अधिकतम ऊंचाई पर, यहां पर कोणीय संवेग क्या होगा? तो यहां पर जो एमवी, एमवी जो होगी, मतलब रैखीय संवेग इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, रैखीय संवेग इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, यही होता है भाई। तो कोणीय संवेग होगा रैखिक संवेग इंटू लंबवत दूरी, ये पहले से होता आ रहा है। अब लंबवत दूरी होगी कौन? यही होगी ना, ये मैक्सिमम हाइट ही, ये जो मैक्सिमम हाइट है यही लंबवत दूरी है, क्योंकि इसी अक्ष के पर, तो कहना है जब कण अपनी अधिकतम ऊंचाई एच पर है तो प्रक्षेप बिंदु के, प्रक्षेप बिंदु जहां से प्रक्षेपित हुई थी इसके परितः इसको घुमाना है, तो इसी हाइट के अलोंग घूमेंगे, यही त्रिज्या रह जाएगी। तो भैया मैं कहता हूं कोणीय संवेग, इसको एल से डिनोट करते हैं, रैखीय संवेग होता है पी, तो इसको लिख लेते हैं पी इंटू are. अब समस्या किसकी है भाई? तो ये कोणीय संवेग के जो मान है उसको हम निकालते हैं, आर के मान को भी निकाल करके ले आएंगे। तो मेरे पास में है ना, अच्छा लंबवत दूरी को आर क्यों लिखूं, अब एच लिख ही देता हूं। लंबवत दूरी मतलब यही अधिकतम ऊंचाई है ना, ये जो लंबवत दूरी लिख रहे हैं ये कौन है? अधिकतम ऊंचाई। और यहां पर L equals to P का मान, P का मान कितना होगा भाई? तो मास इंटू वेलोसिटी, इसमें तो कोई लफड़ा है ही नहीं, तो कितना हो जाए mv, P की जगह पर लिख देता हूं mv और ये तो चल ही रहा है। अच्छा v का मान हमें पता है कि भाई कितना है, v upon root two, ये कितना है v upon root two, तो L equals to कितना हो गया m v upon root two times of h, ठीक है। M इसको हटाता हूं नहीं तो कंफ्यूजन आएगा, है ना। M v upon root two, m v upon root two upon h, ये किसका मान है भैया, तो ये P का मान है। किसका मान है, P का मान। अब h का मान तो निकालना पड़ेगा। H का मान अगर निकालते हैं अधिकतम ऊंचाई पर, है ना, h का मान कहां पर भैया, अधिकतम ऊंचाई पर, तो h का मान होता है अधिकतम ऊंचाई पर हमारा, ठीक है। देखिए मैं लिख देता हूं, अधिकतम ऊंचाई पर, अधिकतम ऊंचाई h बराबर क्या होता है भाई, तो ये होता है हमारा v square sine square theta upon two g, ठीक है। कितना होता है, v square sine square theta upon two g. तो भैया यहां पर हमारे पास में सारे मानों के बात करी गई है, तो एक एक करके चलिए रख लेते हैं। तो ये हो गया भैया v square sine square 45 degree upon two g, two g, ठीक है। चलिए जी को छोड़ते हैं, आखिरी में देखेंगे वैल्यू रखते समय, जी को छोड़ता हूं, टू जी, ये कितना हो गया h equals to v square sine square 45 degree, 45 मतलब वन अपॉन रूट टू, तो ये हो गया वन अपॉन रूट टू का स्क्वायर अपॉन टू जी, मतलब ये हो गया v square upon four g. कितना मिल गया भाई, तो ये मुझे मिल गया h equals to v square upon four g, h equals to v square upon four g. अब ये तो मिल गया, मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए था भैया, है ना, मैं v की वैल्यू और कैलकुलेट करना चाह रहा हूं, तो यहां से v की वैल्यू निकाल करके लाइए, तो v कितना हो जाएगा भाई, तो v equals to हो जाएगा under root of four g h, कितना हो जाएगा under root of four g h. अब चलते हैं और इसको हम रख देते हैं हमारे L की वैल्यू में, जो हमने ये L निकाला है, जो हमें कोणीय संवेग निकालना है, इस कोणीय संवेग में ले आइए रखिए। तो L बराबर m कितना, m v upon root two into h. V की जगह पे रख दूं तो m, v की जगह पे under root of four g h upon root two into h, ठीक है, इंटू एच। अब इस h को अंदर ले चलते हैं, तो ये सब कुछ अगर रूट के अंदर आता है तो क्या बनेगा भाई, तो ये देखिए m को तो यहीं रखता हूं मैं, अंडर रूट ऑफ, ये फोर है, एक टू बाहर आएगा, रूट टू से रूट टू कैंसिल हो जाएगा, तो अंदर कितना बच जाएगा भाई, टू बच जाएगा, जी बच जाएगा, और ये h को अंदर ले चलिए तो ये हो जाएगा h इंटू एच स्क्वायर। ये एक h है और एक h बाहर से आएगा तो h square हो जाएगा। ये रूट टू, ये फोर अगर बाहर भी आता है तो एक रूट टू से एक रूट टू कैंसिल हो जाएगा, या फिर उसको अंदर ही ले चलिए, इस रूट टू को इसके अंदर रखिएगा, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, ठीक। तो ये फाइनली कितना मिल गया, M under root of two G H cube. कितना मिल गया? M under root of two G H cube. मतलब कोणीय संवेग यहां लिखता हूं मैं फाइनल आंसर एल जो मिला वो m under root of two G H cube, ठीक है, m under root of two G H cube, ये रही वैल्यू, ठीक। चलिए ठीक है भैया, तो क्या क्या किया हमने, हमने कहा कि भैया जब इसको हमने प्रक्षेपित किया है तो मैक्सिमम हाइट पर सिर्फ और सिर्फ इसके पास vx होगा, मतलब क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ इसके पास हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी होगी, और हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी के साथ में हमने निकाला कि v cos 45 degree कितना हो जाएगा, v upon root two, और हमने L इक्वल्स टू देखा, मतलब कोणीय संवेग होता है रैखिक संवेग इंटू लंबवत दूरी, लंबवत दूरी वही होगी जो अधिकतम ऊंचाई होगी, क्योंकि इसी के अक्ष के परितः घूमना है। तो भैया ये हो गया h, हमने निकाला कि अधिकतम ऊंचाई जो होती है वो होती है v square sine square theta upon two g. ये कहां से चल करके आया भाई, तो इसको अगर हम कहते हैं तो प्रक्षेप्य गति जब हमने पढ़ा था तब हमने ये फॉर्मूला निकाला हुआ है कि h होता कितना है, v square sine square theta upon two g. सीधे सीधे उस फॉर्मूले को रखा, यूज किया एंड उससे वेलोसिटी निकाली। फाइनली मेरी जो यहां पर वेलोसिटी आ रही थी ये v इसके अंदर में रखा और फाइनल आंसर कैलकुलेट करके दे दिया, क्योंकि ये h तो मेरा पार्ट है, ये अधिकतम ऊंचाई वाला h तो मेरा पार्ट है, तो इसको फॉर्मूले के अंदर छोड़ा है, लेकिन वेलोसिटी मेरा पार्ट नहीं था, वेग मेरे घर से नहीं आई थी, तो इसलिए वेग को क्या किया हमने, एलिमिनेट किया। ये रहा हमारा फाइनल फॉर्म, ठीक। चलिए आगे बढ़ते भाई सवाल नंबर आठ में, आठवें सवाल पे आते हैं। आठवां सवाल कह रहे हैं कि 0.1 केजी द्रव्यमान और 2 सेंटीमीटर त्रिज्या का एक ठोस गोला एक नत समतल sine theta equals to value given है वन अपॉइंट टेन में लुढ़कता है, ये लुढ़क रहा है, ठीक है। विरामावस्था से चलना प्रारंभ करने के 2 सेकंड के पास इसका वेग तथा कुल ऊर्जा ज्ञात कीजिए, ठीक है। दिया क्या क्या है, क्या क्या दिया गया भाई, तो दिया गया सबसे पहले 0.1 केजी का द्रव्यमान, मतलब मास दिया गया है, द्रव्यमान यहां पर क्या है गिवन है 0.1 केजी। कितना गिवन है भाई, 0.1 केजी। अब क्या काम करना है, तो 2 सेंटीमीटर त्रिज्या, तो त्रिज्या वाले में काम तो करना पड़ेगा, चलो ठीक है। त्रिज्या जो गिवन है वो गिवन है 2 सेंटीमीटर, अगर मैं इसको डिवाइड करता हूं तो अपॉन में क्या करना पड़ेगा 100, है ना, तो कितना हो गया 0.02 मीटर, ठीक है। एक ठोस गोला, गोला ठोस है नत समतल से, साइन थीटा का मान सीधे सीधे साइन थीटा का मान है वन अपॉइंट टेन, ठीक है, यानी कि डिग्री विग्री कुछ नहीं दिया भैया, सीधे सीधे दिया है कि वन अपॉइंट टेन इसका मान लुढ़कता है। विरामावस्था से चलना प्रारंभ करता है, मतलब यू की वैल्यू जीरो है, ठीक है। तो दो सेकंड के बाद यानी t equals to two second, T equals to two two second में इसकी वेग निकालना, सबसे पहले तो वेग बताना है, मतलब वी बताना है, और फिर इसके बाद बताना है kinetic energy total, total kinetic energy ज्ञात करनी है। तो टोटल काइनेटिक एनर्जी क्या होती है भाई? तो टोटल काइनेटिक एनर्जी हमको जैसा कि पता है कि टोटल है ना, काइनेटिक एनर्जी टोटल ये कुल ऊर्जा है। तो इसको निकालने के लिए करना होता है कि हमारा जो घूर्णी गतिज ऊर्जा है प्लस हमारी स्थानांतरीय गतिज ऊर्जा है ना, कुल ऊर्जा का मतलब क्या है, घूर्णी गतिज ऊर्जा प्लस स्थानांतरीय गतिज ऊर्जा। ठीक है, तो एक काम करते हैं, सबसे पहले तो हम इस वेग की कैलकुलेशन करके ले आते हैं, फिर हम बाकी की चर्चा कर सकेंगे। ठीक, तो चलिए हम निकालते हैं जरा। तो क्या कर दूं मैं, ठीक है, तो भैया देखिए इसके लिए एसिलरेशन पे पहुंचे पहले। तो एसिलरेशन क्या होता है, तो मैं कहता हूं कि नत समतल पर घूर्णी गति करते हुए, घूर्णी गति मतलब फिसल नहीं रही है, अगेन ये फिसल नहीं रही है ना, घूर्णी गति करते हुए क्या है भाई, गोले का, गोले की त्रिज्या। तो गोले की त्रिज्या नत समतल में है भाई, गोले की त्रिज्या क्यों भाई, त्वरण, इसका जो त्वरण होता है नत समतल पे अगर बात करते हैं तो होगा क्या, तो जो अभी हम लोगों ने फॉर्म किया था बिल्कुल सेम टू सेम लिखेंगे क्या, तो g sine theta upon one plus K square upon R square. अब यहां पे K square upon R square का मान रखना पड़ेगा। तो गोले के लिए, गोले के लिए जड़त्व आघूर्ण, गोले का जड़त्व आघूर्ण कितना होता है भाई, तो कहेंगे आपकी I equals to हम कहते हैं भैया एम के स्क्वायर, ये बराबर होता है two upon five M R square के, किसके, two upon five M R square के बराबर होता है। तो ये हो गया two upon five M R square. यहां से एम से एम तो कैंसिल हो गया, लेकिन K square upon R square की जो वैल्यू है ये मिल गई मेरे को कितनी, टू अपॉन फाइव। ठीक है, कितनी होगी, टू अपॉन फाइव। अब चलिए मैं यहां पर रखता हूं सबके मान को। तो ए बराबर कितना मिलेगा, तो ए के मान में सब कुछ रखना पड़ेगा। जी की वैल्यू बताइए तो ये आप कहेंगे 9.8, ये ए में जी का मान 9.8, साइन थीटा, इस साइन थीटा का मान सीधे सीधे एक बटा दस दिया हुआ है, तो ये एक बटा दस तो रख ही लो, upon one plus K square upon R square कितना है, टू अपॉन फाइव, कितना है, टू अपॉन फाइव, तो ये हो गया टू अपॉन फाइव। अब इसको हल कर लीजिए, तो ये हो गया भैया 9.8 को अगर सॉल्व करते हैं तो ये तो 0.98 हो गया, दस से और विभाजित कर दिया, पॉइंट नाइन एट हो गया, और ये कितना हो गया, तो पांच कम पांच दो सात बटा में पांच, इसको ऊपर ले चलिए तो पांच गुणे पॉइंट नाइन एट अपॉन सात। तो फाइनली हमारे पास जो ए का मान आ जाएगा वो ए का मान आ गया भैया पॉइंट कितना, point seven metre per second square. ये एक्सेलरेशन मिल गई। अच्छा मेरे पास ए अवेलेबल है, है ना, और दो सेकंड बाद वेग की बात कर रहे हैं, ठीक है, एक्सेलरेशन अगर अवेलेबल है, टाइम अवेलेबल है, तो क्या वेलोसिटी नहीं निकाली जा सकती, फाइनल वेलोसिटी? तो आइए चलिए हम चलते हैं, जरा बात करते हैं। मैं कहता हूं कि भैया प्रथम समीकरण से, प्रथम समीकरण गति के, है ना, पूरा लिख लीजिए, गति के प्रथम समीकरण से, प्रथम समीकरण से। अब गति के प्रथम समीकरण ने क्या कहा था, तो गति के प्रथम समीकरण ने कहा था भाई कि हमारा जो होता है v इक्वल्स टू होता है u प्लस ए टी। क्या होता है, v इक्वल्स टू होता है हमारा u प्लस ए टी, और v का मान, है ना, v का मान हमें चाहिए, तो v is equals to u की वैल्यू तो जीरो, इन्होंने खुद ने कहा था कि भैया विरामावस्था से प्रारंभ होकर, तो u की वैल्यू जीरो प्लस a की वैल्यू हमने, a की वैल्यू हमने पॉइंट सेवन निकाली, और टाइम की वैल्यू भी इन्होंने मेरे को दे रखी है टू सेकेंड, तो रख दो भैया टू सेकेंड। ये v इक्वल्स टू कितना आ गया, one point four metre per second square. ये v निकल गया, ये a निकल गया, क्या क्या निकल गया भाई, v निकल चुका है और a निकल चुका है। अगर v और a निकल गया तो इन्होंने वेग मांगा था, एक तो हमारा आंसर फुलफिल हो गया कि भैया वेग बता दो, लो भैया बता दिए 1.4 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। अब किधर चलना, तो अब चलते हैं हम हमारे किसके तरफ भाई, तो अब कुल ऊर्जा निकालने के लिए, किस तरह, कुल ऊर्जा। देखिए मैं कहता हूं क्या, कुल ऊर्जा, कुल ऊर्जा हमेशा क्या होती है भाई, तो घूर्णी गतिज ऊर्जा प्लस घूर्णी गतिज ऊर्जा प्लस स्थानांतरीय, या रैखीय लिख लेता हूं सीधे। ये घूर्णी गतिज ऊर्जा कितनी होती है भैया, तो हाफ आई ओमेगा स्क्वायर, बिल्कुल ऐसे ही हाफ एम वी स्क्वायर जैसा ही फील देता है, है ना। आई मतलब जड़त्व आघूर्ण है जो कि द्रव्यमान के ही इक्विवेलेंट चलता है, ठीक है, प्लस ये हो जाता है भैया हाफ एम वी स्क्वायर। अब मैं यहां पे आपको आई क्या मान कहता हूं किसके लिए, गोले के लिए, तो आप कहते हो ये होता है two upon five टू अपॉन फाइव क्या भाई, तो एम आर स्क्वायर क्या हो जाता है, two upon five M R square. और ओमेगा की वैल्यू कितनी होती है भाई, तो ओमेगा होता है वेलोसिटी अपॉन रेडियस, तो इसका भी स्क्वायर क्या कर दूंगा, वेलोसिटी अपॉन रेडियस का स्क्वायर। कैसे कर रहा हूं तो ये चलिए मैं इधर साइड में लिख देता हूं। क्या है ये, I equals to, I equals to क्या हो गया भाई, गोले के लिए होता है two upon five M R square, इसकी तो चर्चा कर ही रहे थे। ओमेगा जो है ये क्या है, कोणीय वेग, ठीक है। तो रैखीय वेग और कोणीय वेग के बीच में संबंध होता है कि रैखीय वेग बराबर और रैखीय वेग बराबर क्या भाई, तो कोणीय वेग इंटू त्रिज्या, कोणीय वेग इंटू क्या होगा, त्रिज्या। तो रैखीय वेग मतलब v की बात हो गई, कोणीय वेग मतलब ओमेगा, तो ये होता है भैया ओमेगा टाइम्स ऑफ are. तो मैं कहता हूं ओमेगा इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, तो v upon are. तो मैं वही लिख रहा हूं क्या, वेलोसिटी अपॉन are का स्क्वायर। क्लियर हो गई बात, है ना। ये ब्रैकेट में लगा देता हूं ताकि दिखता रहे। ये आई की वैल्यू थी और ये किसकी वैल्यू हो गई, ये ओमेगा की वैल्यू हो गई, प्लस ये तो चलने दो, इसमें तो कोई लफड़ा ही नहीं। अच्छा तो वन अपॉइंट टू, अच्छा एक काम करते हैं, ये टू से ये टू तो खत्म, कितना बचा वन अपॉइंट फाइव, ये आर स्क्वायर से आर स्क्वायर भी खत्म हो जाएगा, एम we square बचेगा, प्लस वन अपॉइंट टू यहां से भी बचेगा तो वो एम we square ही बचेगा। ध्यान से देखिए, ये we upon are का होल स्क्वायर था, तो ये आर स्क्वायर से एक आर स्क्वायर क्या हो जाएगा, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, तो कितना बचा M V square plus one upon two M V square. अगर इन दोनों को जोड़ दूं, है ना, तो कितना बचा भैया, one upon two plus one upon five. I think इन दोनों का एलसीएम ले लीजिए, हो गया दस, है ना, यानी ये हो जाएगा सात बटा में दस, ठीक है ना। कितना बन गया ये, ये बन जाएगा सात बटा में दस एम we square. अब सात बटा में दस, एम का मान आपको देखिए गिवन है क्या, एम गिवन है पॉइंट वन के जी, तो चलो भैया ये हो गया जीरो पॉइंट वन के जी। और we square का मान, वी का मान अभी निकाला वन पॉइंट फोर, तो वन पॉइंट फोर का स्क्वायर, वन पॉइंट फोर का स्क्वायर, तो भैया ये कितना हो गया सात बटा में, ये दशमलव हटाएंगे नीचे सौ आ जाएगा, चौदह से चौदह बार में कितना हो जाएगा भाई, तो वन नाइनटी सिक्स होना चाहिए मेरे हिसाब से, है ना, एक सौ चौवालीस और वन, हाँ ठीक है वन नाइनटी सिक्स। ये कितने डिजिट, तो वन पॉइंट नाइन सिक्स, ठीक है, कितना हो गया वन पॉइंट नाइन सिक्स। अब अगर इसको फाइनली सॉल्व कर दें तो ये कितना बन जाएगा भाई, तो ये बन जाएगा zero point one three seven joule. क्यों भाई, क्योंकि ये कुल ऊर्जा थी, कुल ऊर्जा, काइनेटिक एनर्जी टोटल।
ठीक है, 0.137 जूल के बराबर हो जाएगी। तो पॉइंट क्लियर हो गया भाई, कैसे निकाला हमने, तो हमें आ, कुल ऊर्जा होती है हमारी घूर्णी गतिज ऊर्जा प्लस रेखीय गतिज ऊर्जा, दोनों को उठा करके जोड़ दिया हमने। बाकी के कैलकुलेशन के लिए मतलब वेलोसिटी लाने के लिए इस्तेमाल किया किसका, तो नत समतल पे हमको त्वरण पता है, उसी त्वरण के फॉर्मूले का यूज किया और हमने फाइनल रिजल्ट को प्राप्त कर लिया। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर एट तक में कहीं पर भी कोई समस्या आज सच नहीं होनी चाहिए। तो क्यों ना बढ़ लिया जाए हमारे अगले सवाल की तरफ, नाइन्थ क्वेश्चन। और जैसा कि मैंने आपसे कमिटमेंट किया हुआ है कि हम क्या करने वाले हैं भाई, हम करने वाले हैं अलग अलग पैटर्न के बहुत सारे क्वेश्चंस को, मिसलेनियस टाइप क्वेश्चंस को, क्योंकि हमें क्या करना है, हमें करना है ब्रेन एक्सरसाइज, है ना। ये पूरा चैप्टर पढ़ लिया है, सीख लिया, समझ लिया है, अब उस पर बेस्ड क्वेश्चंस करने इसलिए जरूरी है ताकि उसका प्रैक्टिकल इंप्लीमेंट इंप्लीमेंटेशन समझ में आ जाए, प्रैक्टिकल एप्लीकेशन समझ में आ जाए, किस तरीके से इन फॉर्मूले को यूज करना है ये बात भी समझ में आ जाए। और फिर हम जब कभी भी अब कोई एपरेटस या कोई मशीन ऐसे चलते हुए देखेंगे, किसी चीज को घूमते हुए देखेंगे, तो उसके पीछे की लग रही हमारी जो विज्ञान है उसको हम समझ सकें। तो यहां पर अब सवाल आ चुका है क्वेश्चन नंबर नाइन, कह रहे हैं कि चित्र में दो पहिए, एक ए और एक बी, जो एक ही बेल्ट द्वारा, ये एक चेन एक बेल्ट है जिससे जुड़ा हुआ है। बी की चित्र ए की त्रिज्या की तीन गुनी है, है ना। अच्छा त्रिज्या भाई, सॉरी, बी की त्रिज्या ये जो है ना, ये वाली त्रिज्या, ये अगर आर है तो ये थ्री टाइम्स ऑफ आर है, ठीक है, तीन गुनी है। तो पहिए ए बी के जड़त्व आघूर्ण मतलब I A upon I B ज्ञात करनी है, ठीक है। यदि दोनों पहियों का कोणीय संवेग समान है, दोनों का क्या है भाई, कोणीय संवेग अगर समान है तथा दोनों पहियों की घूर्णी गतिज ऊर्जा समान है, तो इन दोनों कंडीशन में आई ए अपॉन आई बी के मान को ज्ञात करना है। तो भाई चित्र देख करके बातें समझ में आ रही हैं कि ये दोनों एक ही बेल्ट से अगर जुड़े हुए हैं, है ना, ए और बी दोनों क्या है, एक ही बेल्ट से जुड़े हुए हैं, तो इसका मतलब है जितना वेग इसका होगा उतना ही वेग इसका हो रहा होगा, ठीक है। अब मैं ऐसा कहना चाह रहा हूं कि भाई जब गिवन है कि ए और बी दोनों जो पहिए हैं, ठीक है ना, इनकी अगर ए की त्रिज्या जो मैंने अभी लिखी हुई थी कि इसकी आर है तो इसकी थ्री are है, हो गई बात खत्म। चलिए कहता हूं मैं जरा कि ए और बी, ए तथा बी एक ही बेल्ट से जुड़ा है, अतः और रैखीय वेग है ना, रैखीय वेग समान होगा। कोणीय वेग तो अलग अलग होगा लेकिन ये तो सेम होगा।
ठीक, मतलब मैं कहता हूं कि वी ए बराबर होगा किसके, वी बी के। जितना ये घूमेगा उतना ही ये घूमेगा, क्योंकि एक ही बेल्ट से चल रहे हैं। ये बिल्कुल सेम टू सेम मैं बात करूं तो आपके साइकिल के में जो लगी होती है ये आपकी पैडल वाला हिस्सा जिसमें रेडियस बड़ा होता है, और चेन के जरिए पीछे आपकी साइकिल की जो पहिया होती है वहां पर भी एक लगी होती है बियरिंग, और उसका रेडियस जो होता है वो कैसा होता है भाई, कम होता है। तो ये मेरे साइकिल का ये पैडल वाला हिस्सा है, यहां पर पैडल लगा हुआ है, ये मान लीजिए एक इधर है तो एक यहां पर होगा, है ना। ये हमारे पैडल वाला हिस्सा है जहां से हम चला करके ले जाने। और ये ये क्या है भाई, तो ये ये जब आप चलाएंगे इसको, ये बेल्ट ऐसा चल रहा होगा तो यहां पर ये पीछे वाले बेयरिंग को चलाएगा जिसमें पहिया जुड़ा हुआ होता है, तो इसको चलाएगा, है ना। तो दोनों की वेलोसिटी, रैखीय वेग दोनों का सेम हो गया। तो मैं कहता हूं कि चूंकि और रैखीय वेग बराबर त्रिज्या इंटू कोणीय वेग, क्या होगा, त्रिज्या इंटू कोणीय वेग। मतलब ये हो गया रैखीय वेग यानी v equals to ये हो जाता है हमारा r, कोणीय वेग मतलब कितना होगा भाई, ओमेगा, कितना हो जाएगा r omega. तो क्यों ना मैं यहां पर लिख लूं R A omega A equals to R B omega B, ठीक है, R A omega A equals to R B omega B. अगर मैं इसको लिखता हूं omega A upon omega B, है ना, तो इसको इधर लाइए, इसको इधर भेजते हैं, तो omega A upon omega B is equals to R B upon R A, कितना हो जाएगा R B upon R A. इसी के साथ साथ में देखिए और एक पॉइंट लिखते चलें, आर बी और आर ए के बीच में भी इन्होंने रिलेशनशिप दिया हुआ है। क्या दिया भैया कि ये जो है ये मेरा आर ए है, ये जो है मेरा आर ए, और ये जो है मेरा आर बी, जो कि थ्री टाइम्स है इसके। तो मतलब ऐसा कह रहे हैं कि चूंकि आर ए जो है, ठीक है, आर बी के अगर बराबर करना है तो आर बी का मान, इस आर बी का मान कितना होना चाहिए भैया, तो देखिए आर ए का मान अगर आर है तो आर बी का मान होगा हमारा थ्राइस ऑफ are. कितना होगा, थ्राइस ऑफ are. कैसे पता, ये देखिए यहां पर कह रहे हैं त्रिज्या तीन गुनी है, तो मैं अगर कहता हूं आर बी अपॉन are कितना होगा, तो R B upon R A is equals to three R upon R, कितना हो गया थ्री आर अपॉन are.
ये कैंसिल हो गया, ये कितना मिलेगा थ्री। तो W A upon W B equals to कितना हो जाएगा भाई, तो आर बी अपॉन में आर ए, इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी थ्री अपॉन वन। ठीक है, यहां पे हमको इसकी वैल्यू मिल गई। अब काम करना शुरू करना है एक एक करके। सबसे पहले कह रहे हैं कि दोनों पहियों के कोणीय संवेग समान है, कोणीय संवेग दोनों के समान है। फर्स्ट कह रहे हैं कि कोणीय संवेग समान है, तो कोणीय संवेग समान होने का मतलब कह रहे हैं कि L1 बराबर है किसके, L2 के। और L1 होता कितना, आई ओमेगा, कितना होता भाई, ये होता है हमारा आई ओमेगा। तो I1 omega one, अच्छा L1 क्यों लिखूं, AB लिखना है मुझे। तो आई ए ओमेगा ए बराबर होगा आई बी ओमेगा बी के। ठीक है, मुझे क्या चाहिए, I A upon I B, तो ये I A upon I B, I A upon में ले आइए इसको आई बी, ये हो जाएगा omega B upon omega A. अब omega A upon omega B होता है थ्री अपॉन वन, तो omega B upon omega A कितना होगा भाई, तो वन अपॉन थ्री हो जाएगा। ये कितना आ गया one upon three. Omega B upon omega A के मान कितना आया वन अपॉन थ्री। कोई समस्या कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना। तो ये है कोणीय संवेग के लिए। ठीक, चलिए आगे बढ़ता हूं मैं। अब जरा बात करता हूं मैं कि दोनों पहियों की घूर्णी गतिज ऊर्जा समान है, दोनों की जो घूर्णी गतिज ऊर्जा है वो समान है। तो घूर्णी गतिज ऊर्जा कितनी होती है, तो देखिए घूर्णी गतिज ऊर्जा दूसरे में कह रहे हैं कि दोनों पहियों के घूर्णी गतिज ऊर्जा समान है। अब अगर इन दोनों की घूर्णी गतिज ऊर्जा समान है, इसका मतलब मैं कह सकता हूं कि भाई आ, ऐसा लिख लेता हूं, काइनेटिक एनर्जी ए बराबर है किसके, काइनेटिक एनर्जी बी के। कितना होता है काइनेटिक एनर्जी, तो हाफ आई ओमेगा स्क्वायर, तो आई ए ओमेगा ए का स्क्वायर ये हो जाएगा half of I B omega B का स्क्वायर। अब अगर मैं इसमें से हाफ और हाफ कैंसिल कर दूं तो ये निकलेगा, मुझे आई ए अपॉन आई बी चाहिए, तो आई ए अपॉन आई बी का मान हो जाएगा omega B upon omega A का स्क्वायर स्क्वायर। अब अगर omega A upon omega B की बात, omega B upon omega A की बात करें, omega B upon omega A कितना है वन अपॉन थ्री, कितना भैया वन अपॉन थ्री, तो ये वन अपॉन थ्री का क्या हो जाएगा स्क्वायर, मतलब I A upon I B आया, आई ए और बैठी है, है ना। चलो वन अपॉन कितना हो गया भैया nine, I A upon I B का मान कितना हो गया वन अपॉन नाइन, ठीक। और यहां पर आई ए अपॉन आई बी का मान अलग से भी लिख लेता हूं, I A upon I B, इसका जो मान है वो आया है हमारा वन अपॉन थ्री। ठीक है, तो भैया जो हमारा जड़त्व आघूर्ण ए का था और जड़त्व आघूर्ण बी का था, इन दोनों का अनुपात जब दोनों पहियों का कोणीय संवेग समान हो तो इनका अनुपात वन अपॉन थ्री है। अगर इन दोनों पहियों का गतिज ऊर्जा समान हो जाएगा तो इन्हीं दोनों का जो अनुपात रहने वाला वो कितना हो जाएगा, वन अपॉन नाइन के बराबर हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर है ना, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा क्वेश्चन नंबर कितना होगा, नाइन तो आ चुका है भैया, टेन आ चुका है। दसवें प्रश्न पे आते हैं। यहां कह रहे हैं कि दस किलोग्राम द्रव्यमान का एक बेलन तीस डिग्री झुकाव वाले नत समतल पर लुढ़कता है। नत समतल की सतह और बेलन के बीच का जो घर्षण बल है उसको हमें कैलकुलेट करना है। ठीक है, तो चलिए भैया इसको कैलकुलेट कर लेते हैं। तो ये रहा भाई हमारा नत तल, है ना, कितने डिग्री पर, तो तीस डिग्री, इसका झुकाव कितना है तीस डिग्री। अब इसमें जो बेलन है, है ना, यहां कहीं पर मैं रख लेता हूं इस बेलन को, और इस बेलन के ऊपर क्या-क्या कार्यरत हो जाता है, तो हमें कुछ बातें पता है यहां पर कि जैसे ये बेलन होगा इसके ऊपर नीचे की तरफ स्ट्रेट नीचे की तरफ mg जो गुरुत्वाकर्षण बल है इसके ऊपर कार्यरत होगी, मतलब इसका भार होगा अल्टीमेटली। यहां पे सतह के लंबवत एक नॉर्मल रिएक्शन, और इस mg के दो कंपोनेंट्स टूट जाएंगे, एक हो जाएगा mg sin 30 degree, ये 30 है तो ये भी 30 ही होगा, तो सीधे लिखता हूं ना, और एक होगा इधर mg cos 30 degree. यहां पे ये नीचे की तरफ क्या कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि ये नीचे की तरफ ma से ही चल रहा है, तो इसमें घर्षण बल का जो मान होगा वो पीछे की तरफ लग रहा होगा। हमने इस पे पूरी अपनी एफबीडी अप्लाई कर दी, फ्री बॉडी डायग्राम हमने इसकी बनाई, जहां पर हमसे कह रहे हैं कि घर्षण बल का मान ज्ञात कीजिए, इस एफ को ज्ञात करके दीजिए, इतनी सी बात हो रही है। तो इस एफ को ज्ञात करने के लिए हमें यहां पर लिखना होगा क्या, इसकी इक्वेशन, इसकी समीकरण, है ना। तो मैं कहता हूं कि फ्री बॉडी डायग्राम से, मतलब चित्र से हमें क्या समीकरण समझ में आता है भाई, तो मुझे समझ में आ रहा है कि जो एम ए से आगे की तरफ चल रही है उसका कारण कौन है भैया, तो यह है एम जी साइन थीटा। तो मैं कहता हूं mg sine thirty degree, mg sine thirty degree minus कौन, तो ये घर्षण बल एफ माइनस हो गया, बराबर किसके होगा भैया, तो ये एम ए के बराबर होगा, जिससे कि ये आगे की तरफ चल रही है। अब अगर मैं F इक्वल्स टू, यही फ्रिक्शन फोर्स ही चाहिए ना, ये आप समझिएगा, ये लुढ़केगा जब नीचे की तरफ तो फ्रिक्शन फोर्स इसको पीछे खींच रहा है, और mg sin theta जो है नीचे की तरफ इसी के कारण नीचे लुढ़क रहा है ना, तो mg sin theta में से इस F को माइनस कर दूंगा तो जो रिजल्टेंट फोर्स होगा, नेट फोर्स होगा, उसके कारण ये ma से आगे की तरफ गति कर रहा है। तो भैया हो गया, ये F को इधर ले जाइए, इसको इधर ले आइए, तो क्या हो गया, F equals to m g sine thirty degree minus m a, ठीक है, क्या हो जाएगा m g sine thirty degree minus m a, ठीक है। चलिए रखते हैं हम जरा कुछ कुछ बातें करते हैं। तो M G sine thirty, sine thirty one upon two होता है, तो ये तो रख देता हूं, और कुछ दिया, चलिए सभी रखता हूं मैं। M G sine thirty degree minus M, A की वैल्यू, ए की वैल्यू बेलन हो या फिर कुछ भी हो, नत तल पर हमने अभी देखा, नत तल पर, नत तल पर त्वरण ए, इसके लिए हम तब से क्वेश्चंस किए जा रहे हैं, G sine theta upon, G sine theta upon one plus K square upon R square. तो यहां पर कितना हो जाएगा भाई, तो ये हो गया, इस ए की जगह पे कलर चेंज कर देता हूं मैं, ए की जगह पे लिख रहा हूं सिर्फ और सिर्फ जी साइन थीटा, तो साइन थीटा की जगह मेरे पास 30 डिग्री है तो 30 डिग्री लिख दे रहा हूं, G sine 30 degree upon one plus K square upon R square, ठीक है। अब समस्या क्या आन पड़ी कि K square upon R square बेलन के लिए कितना होगा, तो मैं कहता हूं बेलन के लिए K square upon R square का मान, ठीक है। तो बेलन के लिए जड़त्व आघूर्ण I equals to कितना होता है भैया, तो M K square is equals to हमारा हो जाता है one upon two M R square, कितना, one upon two M R square बेलन के लिए। तो ये फाइनली एम से एम कैंसिल हो गया, तो कितना हो गया भाई, तो ये हमारा जो आया K square upon R square का मान होता है हमारा वन अपॉन टू। यहां रख देता हूं मैं, एम का मान टेन, अच्छा इसको कॉमन कर दूं तो कैसा लगेगा, एम जी साइन थर्टी डिग्री को कॉमन कर देता हूं, यहां पे बच गया one minus one upon one plus K square upon R square की वैल्यू है वन अपॉन टू, तो वन प्लस वन अपॉन टू कितना हो जाएगा, ये one minus one plus one upon two मतलब थ्री अपॉन टू, मतलब टू अपॉन थ्री, कितना हो गया ये टू अपॉन थ्री। चलिए तो ये हो गया भाई हमारा टू अपॉन थ्री। अब क्या काम करें, तो अब इसमें से इसको माइनस कर देते हैं, तो फाइनली मेरे को वैल्यू मिल जाएगी एम जी साइन थीटा मतलब साइन थर्टी इंटू ये हो जाएगा हमारा वन अपॉन थ्री। अब यहां पर सारी वैल्यूज रख ली जाए, है ना, तो a equals to, ठीक, sorry F equals to M की वैल्यू यहां पर गिवन है 10 केजी, तो रख देता हूं 10 into nine point eight into sine thirty मतलब one upon two into one upon three. Finally F equals to कितना मिल जाएगा भाई, तो ये हो गया 16.3 न्यूटन। यानी यहां पर जो बल का मान कौन सा, ये घर्षण बल जो पीछे की तरफ लग रहा है इसका जो मान आएगा वो कितना आएगा 16.3 न्यूटन। ठीक है, क्लियर है भैया इस डायग्राम से ये पूरा का पूरा सवाल। चलिए तो बढ़ते हैं हम अपने अगले सवाल की तरफ, सवाल नंबर 11 की तरफ। तो भाई कह रहे हैं इसमें कि पृथ्वी को अपने घूर्णन अक्ष के परितः कोणीय संवेग ज्ञात करना है। पृथ्वी का इसके घूर्णन अक्ष के परितः क्या करना है, कोणीय संवेग ज्ञात करना है। और दिया गया यहां पर पृथ्वी का द्रव्यमान, पृथ्वी की औसत त्रिज्या, ये दोनों दी गई है। तो घूर्णन अक्ष के परितः कोणीय संवेग, हमारी जो पृथ्वी है इसके घूर्णन अक्ष, घूर्णन अक्ष मतलब ये होगी इसकी घूर्णन अक्ष, इसके परितः हमारी पृथ्वी क्या कर रही है, घूम रही है। तो इस घूर्णन अक्ष के परितः हमें निकालना है क्या, इसका कोणीय संवेग। तो यहां पर गिवन क्या क्या है भाई, द्रव्यमान गिवन है, त्रिज्या गिवन है। तो ये देखिए यहां से इसकी रेडियस मुझे गिवन है, है ना, इसका मास गिवन है। तो मुझे निकालना है भैया कोणीय संवेग। तो मुझे पता है होता क्या है कोणीय संवेग, कोणीय संवेग क्या होता है भाई, तो कोणीय संवेग हमारा L होता है I omega. जिस तरीके से P equals to M V, वैसे ही ये I omega. अब आ रही है क्या, I भी नहीं पता और ओमेगा भी नहीं पता, तो दोनों को कैलकुलेट करके ले आते हैं, फिर हम चर्चा करते हैं। तो मैं कहता हूं पृथ्वी का जड़त्व आघूर्ण, ठीक है, पृथ्वी का जड़त्व आघूर्ण, इसी को आई से डिनोट करते हैं भाई। तो I equals to होगा कितना, तो पृथ्वी मतलब ठोस गोला, मतलब two upon five M R square, ये कितना हो जाएगा two upon five M R square. ठीक है, ये आई हुई। अब आई की वैल्यू अगर चाहे तो आप रख सकते हैं टू अपॉन फाइव, एम की वैल्यू कितनी है भैया, तो five point nine eight into ten to the power twenty four into R square, तो six point three seven into ten to the power six का square, six point three seven into ten to the power six का स्क्वायर, ये हो गई पृथ्वी का जड़त्व आघूर्ण। अब इसके बाद कौन चाहिए भैया, ओमेगा। अब पृथ्वी के लिए चाहिए क्या, इसका हमें कोणीय वेग, कोणीय वेग। अब कोणीय वेग जो ओमेगा है ये कैसे लिखेंगे भाई, तो विस्थापन, कोणीय विस्थापन बटा में समय, कोणीय विस्थापन बटा में समय। अब एक कंप्लीट रोटेशन करते समय ये कितने का विस्थापन होगा, तो टू पाई का अपॉन में समय, समय मतलब कितना भैया, तो 24 घंटे में एक रोटेशन कंप्लीट होता है। लेकिन क्या ये आवर्स जो है स्टैंडर्ड यूनिट है क्या, नहीं है, तो इसको इसके स्टैंडर्ड यूनिट में कन्वर्ट कीजिए। तो 24 को क्या करूं मैं, गुणे 60 गुणे साठ। यह हमारा क्या बन गया इसका स्टैंडर्ड यूनिट। अब ये ले आकर के यहां पर रखते हैं सभी मानों को, तो कोणीय संवेग L equals to कितना हो गया भाई, तो ये हो गया two upon five into five point nine eight into ten to the power twenty four into six point three seven into ten to the power six का स्क्वायर। ये तो हो गया आई इंटू ओमेगा, मतलब two into three point one four है ना, पाई को थ्री पॉइंट वन फोर लिख लेते हैं, अपॉन में twenty four into three six double zero. चलिए तो भैया जब इसको सॉल्व करेंगे तो हमको ये वैल्यू मिल जाएगी यहां पर seven point zero five into ten to the power twenty thirty three basically, है ना, ten to the power thirty three. और यूनिट क्या होती है भैया, तो इसकी यूनिट होती है KG metre square per second, है ना। कोणीय संवेग की यूनिट क्या होती है, KG metre square per second. यह एक्चुअल डेटा है भाई, एक्चुअली पृथ्वी के लिए इतना ही मान होता है, इसीलिए इसके जो कैलकुलेशन पोर्शन में नंबर्स आ रहे हैं वो एक्चुअल फिगर होने की वजह से बड़े नंबर्स आ रहे हैं, ठीक है। तो आप आराम से इसको मल्टीप्लाई करेंगे और आप इस रिजल्ट तक बिल्कुल पहुंचेंगे, ठीक है। करना कुछ नहीं था, है ना, ये सारे मान दिए थे आपको, दोनों के फॉर्मुलेशन में रखनी थी और उठा करके आपको एल की वैल्यू निकाल लेनी थी। मैंने कहा ये कि हम इसमें मिसलेनियस क्वेश्चंस कर रहे हैं, तो मिसलेनियस क्वेश्चंस है भाई साहब, ठीक है, यहां तक। चलिए तो अगर यहां तक की पूरी पिक्चर क्लियर है तो हम बढ़ते हैं अपने अगले सवाल पे, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे, बारहवें सवाल पे पहुंचते हैं और देखते हैं यहां पे क्या कह रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में कह रहे हैं कि पॉइंट वन केजी द्रव्यमान और दो सेंटीमीटर त्रिज्या का एक ठोस है, है ना, गोला है अल्टीमेटली, नत समतल, जहां पर साइन थर्टी डिग्री दी गई है, में लुढ़कता है, विरामावस्था से चलना प्रारंभ करता है, दो सेकंड बाद इसका कुल ऊर्जा ज्ञात कीजिए। देखिए ऐसा कुछ कहना चाह रहे हैं, है ना। ये जो है ठोस गोला, ये हो गया एक गोला, यहां पे थर्टी डिग्री पे क्या हो रहा है भैया, यहां से ये लुढ़क रहा है, यहां पर ये गोला है और ये थर्टी डिग्री पे क्या हो रहा है, लुढ़क रहा है, है ना। दिया क्या क्या गया है, तो द्रव्यमान यहां पर गिवन है, इस गोले का द्रव्यमान मास गिवन है 0.1 केजी, ठीक है। दो सेंटीमीटर त्रिज्या, मतलब इसका जो रेडियस गिवन है, त्रिज्या जो गिवन है ये कितनी है भैया, दो सेंटीमीटर। अब दो सेंटीमीटर मतलब इसको मीटर में कन्वर्ट कर लीजिए तो ये हो जाएगा 0.02 मीटर, ठीक है। ठोस गोला नत समतल पे, मतलब यहां पर जो एंगल का मान है, है ना, थीटा जो यहां पर गिवन है वो 30 डिग्री है, तो सीधे रख ही लेता हूं साइन 30 डिग्री, इसकी वैल्यू कितनी होती है भैया, तो वन अपॉइंट टू। अच्छा ठीक है, कहने विरामावस्था से चलना प्रारंभ करता है, मतलब u इक्वल्स टू जीरो भी गिवन है, और t second के बाद इसका वेग और कुल ऊर्जा ज्ञात करनी। तो t second के बाद मतलब t is equals to two second, निकालना है इसका वेग और इसकी कुल ऊर्जा। तो चलते हैं हम एक एक करके निकालते हैं। सबसे पहले हम वेग को निकालने के लिए मेहनत कर लेते हैं थोड़ी सी, फिर इसके बाद हम कुल ऊर्जा को भी निकालेंगे। कुल ऊर्जा मतलब क्या कहना चाह रहे हैं भाई, तो रैखिक गतिज ऊर्जा प्लस हमारी घूर्णी गतिज ऊर्जा, इसको ही हम कहते हैं कुल ऊर्जा। तो चलिए सबसे पहले हम निकालते हैं इसमें एक एक करके। तो भैया हमको निकालना है अगर वेग, तो इसमें निकालनी पड़ेगी त्वरण, और नत समतल के लिए त्वरण का मान हमें पता है, नत समतल के लिए त्वरण भाई इसको लिखते हैं हम किससे, ए, है ना। होता कितना है, g sine theta upon one plus K square upon R square. ये K square upon R square की वैल्यू ले आकर के रखेंगे और यहां से एक्सेलरेशन मिल जाएगा। जैसे ही एक्सेलरेशन मिलेगा, टाइम गिवन है, इनिशियल वेलोसिटी गिवन है, हमको फाइनल वेलोसिटी मिल जाएगी। तो करें तो भैया देखिए, गोले के लिए, ठोस गोले के लिए अल्टीमेटली, है ना, गोले के लिए, ठोस गोले के लिए जड़त्व आघूर्ण कितना होता है, तो जड़त्व आघूर्ण का मान हमने अभी देखा, आई जो होता है वो होता है भैया एम के स्क्वायर, और अगर इसको करेंगे तो two upon five M R square. यहां से एम से एम ये कैंसिल हुआ तो क्या बचेगा भैया, K square upon R square is equal to two upon five. क्या बचेगा, K square upon R square की वैल्यू जो बचेगी वो बचेगी टू अपॉन फाइव। अब यहां पर मैं एसेलरेशन निकालता हूं एंड फिर अपन आगे बढ़ेंगे। तो मैं अगर यहां पर एसेलरेशन का मान निकालूंगा तो जी साइन थीटा, अब रख दूं क्या सब कुछ वैल्यू, जी की वैल्यू रख देता हूं 9.8 साइन 30 डिग्री, ये जो थीटा लिखा हुआ है अल्टीमेटली साइन 30 डिग्री है, तो sine 30 degree upon one plus K square upon R square की वैल्यू टू अपॉन फाइव, तो ये आगे टू अपॉन फाइव। फाइनली अगर इसको करेंगे तो 9.8 point eight into sine thirty का मतलब कितना हो गया भैया, वन अपॉन टू, ये नीचे कितना हो गया तो five plus two seven upon five, ठीक है, कितना हो गया सेवन अपॉन फाइव। इससे अगर इसको कैंसिल करते हैं, है ना, तो ये उनचास मतलब फोर पॉइंट नाइन में कैंसिल हो गया, ठीक, इंटू फाइव अपॉन में सेवन। इसको भी अगर कैंसिल करता हूं तो ये सात से सात बार में कैंसिल होगा, मतलब पॉइंट सेवन, है ना, और सात पंजे कितना हो गया भैया पैंतीस, मतलब ये थ्री पॉइंट फाइव। ये किसकी वैल्यू आई, ए की। ये मीटर पर सेकेंड स्क्वायर ही होगी क्योंकि एसिलरेशन है भाई, नॉर्मली त्वरण है, कोणीय वोणीय का कोई गेम इसके अंदर में नहीं है, है ना, एंगुलर का कोई गेम नहीं है, तो मीटर पर सेकेंड हुई। अब मैं कहता हूं कि मुझे चाहिए क्या भाई, फाइनल वेलोसिटी, यहां कह रहे हैं ना कि उसका वेग ज्ञात कीजिए, तो फाइनल वेलोसिटी कैसे निकलेगी, तो मैं कहता हूं गति के गति के प्रथम नियम से, गति के प्रथम नियम से। तो गति के प्रथम नियम में क्या कहते हैं भाई, तो v equals to U plus A T चलेगा। मुझे v चाहिए और यहां पे कहना है कि इसको विरामावस्था से प्रारंभ किया तो, तो इसको जीरो कर देता हूं। A की वैल्यू 3.5 आ चुकी है एंड t की वैल्यू इन्होंने कही है दो सेकेंड में निकाली है, तो 3.5 टू जा सेवन, तो v equals to कितना हो गया सेवन मीटर पर सेकेंड। क्या हो गया v equals to seven metre per second. अब चलते हैं, ये तो हो गई हमारी क्या, हमारा निकल गया भाई वेलोसिटी। अब मुझे निकालनी है क्या, अगला देखिए, अगला मुझे निकालना है कुल ऊर्जा, कुल ऊर्जा। और ये कुल ऊर्जा कितनी होती है भाई, तो हमारी रैखिक गतिज ऊर्जा प्लस घूर्णी गतिज ऊर्जा, इन दोनों का सम, घूर्णी गतिज ऊर्जा। तो लो भैया, रैखिक गतिज ऊर्जा का मतलब, रैखिक गतिज ऊर्जा का मतलब हाफ एम वी स्क्वायर, और ऐसा ही दिखने वाला घूर्णी गतिज ऊर्जा में भी होता है कौन, हाफ आई ओमेगा स्क्वायर, है ना। वेग की जगह कोणीय वेग, द्रव्यमान की जगह जड़त्व आघूर्ण, फॉर्म रखते हैं। वन अपॉइंट टू, मास की वैल्यू तो सीधे सीधे यहां पर गिवन है कितना, पॉइंट वन, तो ये हो गया zero point one into seven का स्क्वायर, है ना। वेलोसिटी कितनी आई थी, सेवन, तो सेवन का स्क्वायर, ठीक है, प्लस तो लगा दिया भैया वन अपॉइंट टू। आई की बात करते हैं, आई होता है भैया एम आर स्क्वायर, है ना, लेकिन ये गोला है तो two upon five M R square. और ओमेगा स्क्वायर की जब बात करेंगे तो हमने अभी थोड़ी देर पहले भी ऐसा समझा कि भैया रैखीय वेग बराबर त्रिज्या इंटू कोणीय वेग, त्रिज्या इंटू कोणीय वेग, मतलब यहां पे कह रहे हैं v equals to R omega होता है। तो मैं omega equals to v upon R लिखूं तो क्या गड़बड़ होगा, चलेगा। तो इस ओमेगा की जगह पे v upon are लिखिए, तो v upon are का स्क्वायर। नेक्स्ट लाइन में मैं अगर कहता हूं तो इसको वन अपॉन टू, है ना, और वन अपॉन ट्वेंटी कर लेता हूं, इंटू फोर्टी नाइन कर देता हूं, प्लस ये टू से टू तो कैंसिल हो गया, one upon five M R square V square upon R square. तो ये आर स्क्वायर से ये वाला आर स्क्वायर खत्म, क्या बचेगा भाई, ये forty nine upon twenty plus one upon five times of M की वैल्यू रखिए पॉइंट वन, Zero point one into V की वैल्यू तो सेवन का स्क्वायर, तो forty nine upon twenty plus ये भी कितना हो जाएगा, तो फिफ्टी लिख दूं नीचे, फोर्टी नाइन अपॉन फिफ्टी, ये दशमलव नीचे उतरेगा दस कर देगा, तो अगर इनका एलसीएम ले लूं तो सौ होना चाहिए भाई, बीस से पांच बार में, नौ पच्चे पैंतालीस, पांच चार और पंचों के बीस चार चौबीस, पचास से दो बार में तो उनचास दूनी अगर करते हैं तो कितना होगा अंठानवे, दो सौ पैंतालीस मतलब तीन सौ पैंतालीस, तीन सौ तिरालीस, तीन सौ तिरालीस बटा में सौ, यानी कुल ऊर्जा जो हो गई वो कितनी हो जाएगी 3.43 जूल। कितनी आ गई 3.43 जूल। क्लियर होगी बात। तो यहां से हमें बातें समझ में आती है कि भैया अगर हमने 30 डिग्री पे इसको इंक्लाइन किया है तो वहां से जब ये लुढ़केगा तो क्या करेगा भैया, कितनी एनर्जी प्रोड्यूस करेगा, तो ये 3.43 जूल प्रोड्यूस करेगा और उसका वेग कितना रहने वाला है तो 7 मीटर पर सेकंड रहने वाला है। ऐसे क्वेश्चन के बारे में तो अब आपको हर तरीके से आ चुका है भाई, कैसे भी उल्टा पुल्टा उल्टा कैसे भी करके दे दिए जाए आपसे ये क्वेश्चन बन जाता है। ठीक है, चलिए तो अब क्या काम करें, तो अब बढ़ते हैं हम जरा अगले सवाल की तरफ, है ना, क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ, और इसको चर्चा करते हैं कि यहां पर क्या कहना चाह रहे हैं। चलिए तेरहवें में कह रहे हैं कि तीन गेंदे प्रत्येक का द्रव्यमान एम ए भुजा वाले समबाहु त्रिभुज के शीर्षों पर रखी गई है। ठीक है, त्रिभुज के एक भुजा के मध्य बिंदु के परितः तथा उसके तल के लंबवत अक्ष के प्रति निकाय का जड़त्व आघूर्ण कितना होगा। तो मैं इसको डायग्राम बना लेता हूं। मैं अगर यहां पर डायग्राम बनाता हूं तो देखिए ये हो गया भैया हमारा क्या समबाहु त्रिभुज, जिसकी भुजा कितनी है ए। ये अगर पूरी भुजा ए है, है ना, तो तीनों शीर्ष रख लीजिए, मैं कहता हूं ये ए है, ये बी है और ये सी है। अब समबाहु त्रिभुज है तो तीनों भुजाएं बराबर होंगी। ठीक है, तो ये भी ए होगी, ये भी जो रहने वाला है क्या रहने वाला है ए, और ये वाली भुजा भी जो रहने वाली है वो क्या होने वाली है ए। ठीक है, कहते हैं कि एम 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 द्रव्यमान सभी जगहों पर रखा हुआ है, तो लो भैया यहां पर भी एक एम द्रव्यमान है, यहां पर भी एक एम द्रव्यमान है, यहां पर भी एम द्रव्यमान बराबर है। त्रिभुज के एक भुजा के मध्य बिंदु के परितः उसके तल के लंबवत, तो भैया एक भुजा के इसी इसी के लंबवत कर देता हूं, क्या करूं मैं इसी के लंबवत कर देता हूं। अगर मैंने इसी के लंबवत किया मैं इसको ओ कह देता हूं, चलिए एओ कर दिया। ये एओ के परितः क्या करना है, जड़त्व आघूर्ण ज्ञात करनी है। तो जड़त्व आघूर्ण होता कितना है भैया, तो देखिए हमने जड़त्व आघूर्ण के लिए पढ़ा है कब से करे आ रहे हैं, अब तो बड़े सिंपल सिंपल से क्वेश्चन आते जा रहे हैं। जड़त्व आघूर्ण, जड़त्व आघूर्ण क्या होता है? तो जड़त्व आघूर्ण आई बराबर हमने लिखा था summation of M R square. आप बोल रहे होगे कि कहीं पे मर्जी होता है आप summation of M R square लगाते हो, कहीं पे आप सिंपली एम आर स्क्वायर लिख देते हो, आखिर इनमें डिफरेंस क्या है? तो डिफरेंस है भाई, जब हमारा निकाय, हमारा सिस्टम एक से ज्यादा द्रव्यमानों से मिलकर के बना होगा तो चलेगा summation of M R square, और जब अकेला एक ही द्रव्यमान होगा तो एम आर स्क्वायर। तो यहां पे मुझे एक से ज्यादा निकाय, निकाय में एक से ज्यादा द्रव्यमान दिख रहे हैं, एक दो तीन द्रव्यमान दिख रहे हैं, तो जोड़ना तो पड़ेगा। तो क्या करेंगे भैया, अगर इसको आप ओपन करते हैं तो देखिए इसका मतलब होता है कि mass M one R one square plus M two R two square plus M three R three square. क्यों तीन तक ही खोलना, क्योंकि तीन ही मास दिया था तो तीन तक हमने ओपन किया। अब क्या करना है आपको, एम वन की वैल्यू कितनी है भैया, एम आर वन स्क्वायर है ना। मैं कहता हूं वन का मतलब, अच्छा इसको एक काम करते हैं, क्यों ना इसको एबीसीडी लिख लूं, है ना, इसको एबीसीडी करते हैं, A A B B C C. M A की वैल्यू कितनी है, ए पर जो मास है उसका एम है, और आर ए मतलब ये वाले डिस्टेंस यानी ए ओ का स्क्वायर, किसका स्क्वायर हो जाएगा, ए ओ का स्क्वायर। इसी तरीके से अगले वाले की बात करते हैं, तो ये हो गया भैया A O square plus M B O square plus, तीसरे की बात कीजिए तो इसका भी द्रव्यमान एम है और कितना है डिस्टेंस भाई, तो सी ओ, तो एम सी ओ का स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए एओ की अगर बात करूं तो ये ए ए है, तो अपने को पता है, देखिए ये जो बीच में जो लाइन ज्वाइनिंग है, एओ जो होता है root three upon two times of भुजा, क्या होती है भाई, root three upon two times of भुजा, ठीक है। तो ये फॉर्म होता है भाई, जो मध्यिका होती है इसके बीच की, मध्यिका बराबर root three upon two into भुजा। अब भुजा की लंबाई ए थी तो root three upon two into A, तो एम इक्वल्स एम को तो एम ही रखना पड़ेगा क्योंकि कुछ दिया तो है नहीं, ठीक है। एओ की बात करेंगे तो ये पूरा ए था, तो ये एओ कितना बचा होगा, ए अपॉन टू, ये भी कितना बचा होगा, ए अपॉन टू। तो एओ और एओ की बात तो हो गई है रूट थ्री अपॉन टू का स्क्वायर प्लस एम, बीओ की बात कर रहे हैं तो कितना है, ए अपॉन टू का स्क्वायर, एम सीओ की बात करें तो ए अपॉन टू का स्क्वायर, ठीक है। अच्छा अब अगर यहां से मैं लिखता हूं तो एम ये हो गया three A upon four plus M A square upon four plus M A square upon फोर। अब अगर इन सभी को जोड़ दें तो क्या मिलने वाला है भाई, तो ये I equals to, देखिए बड़े सिंपल शब्दों में, m upon four, m upon four, m upon four सब में कॉमन दिख ही रहा है, तो सीधे सीधे सब तो जुड़ जाएंगे, है ना। अगर ऐसे नहीं बनता तो भैया ऐसा कर लो, m upon four, क्या बचा थ्री ए, थ्री ए, ठीक है, three A square, A square, A square, तो three A square, four A square, five A square, क्या हो गया फाइव ए स्क्वायर, मतलब m, या फिर ऐसा लिख लो five upon four M A square, ये हो गई इसके जड़त्व आघूर्ण की value, five upon four M A square. तो क्लियर हो गई बात, क्लियर है इसकी, है ना। अगर हमारे समबाहु त्रिभुज के तीनों भुजाओं के शीर्ष पर एम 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 द्रव्यमान रखे होंगे और किसी भी एक, मैंने अभी एओ लिया था, आपको मन करे आप ये बीओ ले लो, यहां बना लो, यहां पे एक, उसके परितः घुमा, तब भी इतना ही आएगा, है ना, इसमें कोई चेंजेस नहीं आएंगे। चलिए आते हैं हम जरा अपने अगले सवाल की तरफ, क्वेश्चन नंबर 14 की तरफ। फोर्टीन क्वेश्चन में कह रहे हैं कि 4 किलोग्राम द्रव्यमान का एक गुटखा 5 मीटर त्रिज्या के पहिए के रिम, मतलब एक सिरे से लटक रहा है, विरामावस्था से छोड़ने पर गुटखा 2 सेकंड में 5 मीटर की ऊंचाई से गिरता है, पहिए का जड़त्व आघूर्ण। तो देखिए ना, ये सीधी, ये है भैया हमारा पहिया, ठीक है, हो क्या रहा है यहां पर, तो इसमें हमने रेडियस जो है ये है हमारी, रेडियस है 5 मीटर पॉइंट फाइव, रेडियस are लिख लेते तो चलिए बाहर लिख लेंगे डेटा। यहां से एक ऐसे ऐसे कोई रस्सी है इस तरीके से लटक रही है यहां पर, है ना। नीचे की तरफ इसमें क्या काम कर रहा होगा भैया, तो इस पे काम कर रहा होगा mg, लेकिन इसी के ऊपर, इसी के ऊपर इसको जो होल्ड करके रखा होगा वो कौन होगा, टेंशन, और ये इस तरीके से इस पे क्या कर रही है, घूम रही है। तो दिया गया मान तो लिख ही ले, दिया गया है, ठीक, हमको 0.5 मीटर, आर की वैल्यू गिवन है 0.5 मीटर, ठीक है। इसके अलावा हमें दी गई है विरामावस्था से छोड़ना है, मतलब यू की वैल्यू हमको गिवन है 0, ठीक। 2 सेकेंड में 5 मीटर की ऊंचाई से गिरता है, टाइम है 2 सेकेंड और हाइट हमको मिल गया 5 मीटर, मतलब इतनी डिस्प्लेसमेंट कॉज करने वाला वो, ठीक है। पहिए का जड़त्व आघूर्ण आई चाहिए, तो I इक्वल्स टू क्या होता है भाई, है ना, तो m, ठीक है, I इक्वल्स टू हमारा जो होगा एम आर स्क्वायर चाहिए। अब मुझे m निकालने के लिए करनी पड़ेगी थोड़ी बहुत मेहनत, तो मैं करता हूं जरा, देखिए मैं यहां पर लिखता हूं सबसे पहले कि भैया ये जो पिंड है, है ना, ये जब घूम रहा होगा, जब ये घूम रहा होगा तो ये कितने का आ, क्या निकाल लूं मैं, त्वरण कितने का प्रोड्यूस कर रहा होगा, त्वरण निकाला जा सकता है, ठीक है। तो मैं त्वरण निकाल के ले आता हूं। देखिए मैं कहता हूं कि गति के द्वितीय नियम से, गति के द्वितीय समीकरण से क्या कहते हैं भैया, तो S इक्वल्स टू होता है U T plus half A T square, यही होता है। मैं कहता हूं कि H इक्वल्स टू अब हो गया मेरा U T plus half A T square, जहां पर H की वैल्यू गिवन है पांच मीटर, तो ये रख दीजिए पांच। U विरामावस्था से शुरू हुआ था, मतलब U की वैल्यू कितनी है, जीरो, ये हो गया भैया zero plus one upon two, A की वैल्यू के A की बात करते हैं, निकालनी है, है ना, और टी स्क्वायर मतलब टू का स्क्वायर, सीधे सीधे फाइव इक्वल्स टू ये कितना होगा फोर, मतलब two A, A equals to कितना हो गया भैया फाइव अपॉइंट टू, यानी two point five metre per second square, ये हो गया, ठीक है। अब यहां पे थोड़ी सी और बात करें तो मैं कहता हूं कि mg नीचे की तरफ, टेंशन ऊपर की तरफ, और ओवरऑल क्या हो रही है, तो ये नीचे की ही तरफ गिर रही है, मतलब ma नीचे की ही तरफ लग रहा है। तो इसमें अगर एफबीडी लगाए, फ्री बॉडी डायग्राम, तो हमें क्या पता चल रहा है भाई कि mg जो है वो नीचे की तरफ इसको खींच रही है, टेंशन ऊपर की तरफ, लेकिन फाइनली जो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, फाइनली जो मूव हो रही है, जो बल, परिणामी बल है, वो किधर की तरफ, नीचे की तरफ, तो ma के इक्वल हो गया। अच्छा, तो यहां से t की वैल्यू क्या आ जाएगी, mg minus ma equals to T, m g minus a हो गया कौन, t, ठीक है, ये निकल जाएगा हमारा t की वैल्यू। अब मैं कहता हूं कि भैया चलिए कहां से, तो मैं कहता हूं कि बल आघूर्ण से क्या निकाल लूं, बल आघूर्ण। तो बल आघूर्ण बराबर है ना टॉर्क टाउ इक्वल्स टू, हमें पता है होता क्या क्या भाई, तो एक तो फॉर्म होता है हमारा कि टाउ इक्वल्स टू, जैसे एम ए होता था हमारा, एफ इक्वल्स टू क्या होता था एम ए, वैसे ही ये क्या हो जाएगा भाई, तो आई ओमेगा, क्या मिलेगा सीधे सीधे आई ओमेगा, आई मतलब मास और ओमेगा मतलब वही क्या है भाई, वो है हमारी वेलोसिटी, सॉरी आई अल्फा है ना, आई अल्फा है ना, एसिलरेशन चाहिए, त्वरण चाहिए है ना, जड़त्व आघूर्ण इंटू कोणीय त्वरण, ये क्या है जड़त्व आघूर्ण इंटू कोणीय त्वरण। और इसी तरीके से टाउ इक्वल्स टू हमने एक और बात पढ़ी है, क्या भाई, तो हमने पढ़ा फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, बल इंटू लंबवत दूरी, ये दोनों ही तो हमने फॉर्म पढ़े। अब जो दोनों ही फॉर्म पढ़े हैं तो दोनों को इक्वेट कर दूं। चलिए I alpha is equals to मैं लिखता हूं एफ आर, कैपिटल आर लिख रहा हूं तो कैपिटल आर लिखता हूं। आई अल्फा इक्वल्स टू क्या हो गया, एफ आर। अब क्या कर दो भाई, तो सीधे सिंपल सी बात है, मुझे चाहिए था आई, आई इक्वल्स टू क्या मिलेगा, तो आई इक्वल्स टू मिल जाएगा एफ आर अपॉन अल्फा। क्या मिल जाएगा, एफ आर अपॉन अल्फा। अब यहां पर अगर सबकी बात करें एक एक करके कि एफ कितना है, आर कितना है और अल्फा कितना है, तो क्या क्या चीजें मिल जाएगी भाई। तो देखिए ये जो फोर्स है इसकी जगह पे हमारे पास जो चल रहा है वो है कौन भाई, टेंशन टी, यही है ना वो फोर्स। और वो ऐसे ही अगर मैं यहां पर भी लिख दूं तो इसको भी टी आर करता हूं, इसको भी लिखूंगा तो क्या लिख लूंगा, टी आर। अब देखिए अब मेरे पास में क्या क्या मान है, टी का मान गिवन है तो मैं यहां पर लिखता हूं, देखिए टी का मान M G minus A into into R upon alpha का मान, अल्फा का मान अगर मैं निकालना चाहता हूं तो चलिए अल्फा के मान को और हम कैलकुलेट करके ले आते हैं। तो अल्फा का मान क्या मिल जाएगा भाई, ये मिल जाएगा मुझे ए अपॉन आर। कैसे मिलेगा तो देखिए अगले पेज पे ही कर लेता हूं। अल्फा का मान हमें निकालना है तो हमें पता है अल्फा जो होता है ये होता है कोणीय त्वरण। तो हमें पता है भैया कि रैखीय त्वरण जो होता है, कौन, रैखीय त्वरण जो होता है ए, इसका मान क्या होता है भाई, तो ये होता है कोणीय त्वरण इंटू त्रिज्या या लंबवत दूरी जिसको कहते हैं। तो मैं कहता हूं कि ए इक्वल्स टू क्या हो गया, अल्फा टाइम्स ऑफ आर। क्या हो गया, अल्फा टाइम्स ऑफ आर। तो अल्फा इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, ए अपॉन में आर। तो मैं यहां पर नहीं लिख सकता हूं कि ए अपॉन में आर। अब इन सबकी वैल्यू रखते हैं, एक काम करता हूं M G minus A R upon M G minus A R upon alpha की जगह पर भी क्या लिख दिया था, ए अपॉन आर. तो ये क्या मिलेगा, ये आर ऊपर चला जाएगा अल्टीमेटली, तो ये क्या बन जाएगा, M G minus A R square upon में ए। ठीक है, अब क्या करना है, अब इन पे वैल्यूज रख दीजिए।
इन सब की वैल्यू लाइए। एम की वैल्यू सबसे पहले चार केजी, एम की वैल्यू चार केजी, तो ये चार हो गया, ये 9.8 हो गया, माइनस ए की वैल्यू 2.5, तो ए की वैल्यू 2.5, ठीक है, इंटू आर की वैल्यू, तो भैया आर की वैल्यू आर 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 है 0.5, तो ये हो गया 0.5 का स्क्वायर, है ना, आर स्क्वायर अपॉन ए। तो ए तो अभी कैलकुलेट किया था हम लोगों ने कितना, 2.5, तो 2.5। अब कर लेते हैं इसको सॉल्व, है ना, ये हो गया फोर, नाइन्टी एट में से 25 माइनस कर दूं अगर, है ना, तो पचहत्तर मेरे हिसाब से सेवेंटी थ्री बचना चाहिए, है ना, सेवन पॉइंट थ्री इंटू ये कितना हो जाएगा 25, यानी point two five upon two point five. ये डेसिमल और इसका डेसिमल, मतलब नीचे 10 कर दूं 100 बेसिकली, ऊपर 10 कर दूं तो ये 25 से 25 खत्म हो जाएगा। इसको अगर मैं कैंसिल आउट करता हूं तो फाइनली ये मुझे वैल्यू दे देगा तीन केजी मीटर स्क्वायर। कितना हो जाएगा आई का मान, तीन केजी मीटर स्क्वायर। ठीक, इसको जैसे सॉल्व करेंगे कितना मिलेगा, थ्री केजी मीटर स्क्वायर। ठीक है, तो यहां से ये बात भी क्लियर हो जाती है कि किस तरीके से हम कैलकुलेट करेंगे भाई किसका मान। फोर केजी का द्रव्यमान एक गुटका बेसिकली लटका हुआ है और ये इसको क्या करेगा, ये घुमा रहा है, विरामावस्था से छोड़ेंगे तो क्या करेगा, उसको रोल करता हुआ नीचे गिरेगा। जब नीचे गिरेगा तो इस पे कितना टेंशन होगा या फिर जड़त्व आघूर्ण इस पे कितना होगा, ये हमने यहां पर कैलकुलेट करा हुआ है। बढ़ते अपने अगले पंद्रहवें नंबर सवाल, पृथ्वी के कक्षीय कोणीय संवेग सूर्य के परितः का इसके द्रव्यमान का अनुपात। देखिए कोणीय संवेग का इसके द्रव्यमान के अनुपात दिए हुए हैं, तो मैं जरा लिखता हूं, इसके दिया गया है में ही जो है दम है वो है क्या है, तो कोणीय संवेग। कोणीय संवेग का मतलब क्या हो जाएगा भैया, एम वी आर स्क्वायर. ठीक है, कोणीय संवेग पूरा ही लिख देता हूं, कोणीय संवेग एम वी आर स्क्वायर. ठीक है, इसके द्रव्यमान के परितः का अनुपात, तो कोणीय संवेग ये हो गया, तो कोणीय संवेग अपॉन द्रव्यमान, इसका मतलब क्या समझे आप, तो ये कह रहे हैं M V R square upon में एम, मतलब ये कैंसिल हो गया, वी आर स्क्वायर इसकी वैल्यू गिवन है, इसकी वैल्यू गिवन है कितना, 4.4 point four into ten to the power fifteen, Metre square per second. पृथ्वी की कक्षा द्वारा वह क्षेत्रफल कितना होगा? तो हमसे पूछ रहे हैं कि इसका क्षेत्रफल बताइए कि ये कितना एरिया जो है वो कवर करने वाला है। ठीक है, तो एक काम करते हैं, हम इस कहानी की शुरुआत यहीं से करते हैं। कहां से कर ले भाई, ये जो हमारे पास में गिवन है ना we are square, यहीं से इसकी पिक्चर की शुरुआत करते हैं। तो मैं कहता हूं कि वेलोसिटी कितनी होगी, मैं यहीं पे लिखता हूं वेलोसिटी कितनी होगी। तो पृथ्वी का वेग वी कितना होगा भाई, तो क्या होगा, कोणीय है ना, वेग की बात कर रहे हैं तो जितना विस्थापन अपटा में समय, विस्थापन कितना हो रहा है, तो विस्थापन जो आपको देखने को मिलेगा ये कितना होगा भाई, हमेशा टू पाई आर, कितना होगा टू पाई आर. अच्छा ठीक है, ये एम वी आर ही तो होगा, आर स्क्वायर नहीं भाई, एम वी आर है ना। तो टू पाई आर वेलोसिटी कितना होगा भाई, टू पाई आर परिधि के बराबर, जितनी परिधि होगी उसके परिधि के बराबर, upon upon time period, upon में क्या है टाइम पीरियड टी। अब टाइम पीरियड कितना है, अगर सूर्य के परितः घूमना है तो देखिए सूर्य के परितः घूमती हुई पृथ्वी की औसत वेग, तो भैया टोटल टोटल कितना टू पाई आर अपॉन में औसत वेग की बात करें मतलब टाइम कितना होगा, तो तीन सौ पैंसठ दिन में हम एक चक्कर पूरा करते हैं। तीन सौ पैंसठ दिन मतलब चौबीस घंटे से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। एक घंटा कितना भैया, तो साठ मिनट का और एक सेकेंड सिक्सटी। ये होगी पूरी वेलोसिटी की मान, है ना। ये किसकी मान होगी, पूरी वेलोसिटी की मान होगी। तो अब अपन उठा करके इसको रख सकते हैं यहां पर, है ना। क्या कर रहा हूं मैं, ये वेलोसिटी हमने निकाल ली, ठीक। तो मैं यहां पर रखता हूं सबसे पहले तो we are की जगह पर, है ना, वेलोसिटी की जगह पे। तो देखिए यहां से, अतः we are equals to क्या था भाई, तो 4.4 point four into ten to the power fifteen. इस v की जगह पे, इस v की जगह पे रखिए two pi r upon T, इसको रख दूं, मान ये वाला रखूंगा अभी, अभी रखता हूं टू पाई आर अपॉन में टी इंटू क्या भाई, तो इंटू यहां पर r four point four into ten to the power fifteen, ठीक है। अब क्या करना है, तो यहां पर मुझे पता है कि इसको अगर मैं सॉल्व करता हूं तो ये हो जाता है two pi r square upon में T four point four into ten to the power fifteen. अब टी को उधर भेज देता हूं, मैं ऐसा लिखता हूं, देखिए pi r square equals to कितना हो गया, T upon two into four point four into ten to the power fifteen. अब पाई आर स्क्वायर क्या होता है, क्षेत्रफल। पाई आर स्क्वायर क्या होता है, वृत्त का क्षेत्रफल। ये देखिए पाई आर स्क्वायर मतलब वृत्त का क्षेत्रफल, पाई आर स्क्वायर का मतलब क्या है, वृत्त का क्षेत्रफल। अब टी की जगह पे हम ये पूरा टाइम रख ले, तीन सौ पैंसठ क्रॉस चौबीस, है ना, तो ये पूरा रख देता हूं, ठीक है। इस टी की जगह पर रखता हूं तीन सौ पैंसठ तीन सौ पैंसठ क्रॉस चौबीस क्रॉस साठ क्रॉस साठ cross four point four into ten to the power fifteen, और अपॉन में यहाँ पे एक टू और चल रहा है, है ना, ये अपॉन में टू था वो चल रहा है। जब इसको अपन सॉल्व करते हैं तो हमें इसका फाइनल रिजल्ट जो मिलने वाला है, इसको जैसे ही आप हल करेंगे तो आप इसका फाइनल रिजल्ट जो पाएंगे वो रिजल्ट आपको मिल जाएगा भाई six point nine three into ten to the power ten to the power twenty two, ठीक है। कितना मिलेगा, पाई आर स्क्वायर, इसकी यूनिट स्क्वायर मीटर। ये जो क्षेत्रफल मिलेगा six point nine three into ten to the power twenty two square metre. तो मैं यहां पर लिख देता हूं भाई पाई आर स्क्वायर मतलब जो मिलेगा क्षेत्रफल, वो क्षेत्रफल मुझे मिल रहा है six point nine three into ten to the power twenty two square metre. ये हो जाएगा इसका फाइनल आंसर, ठीक है। चलिए तो अब बढ़ते हैं भैया अपने अगले सवाल की तरफ, है ना, अगले सवाल की तरफ बढ़ा जाए। क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर हमारा है सिक्सटीन। सोलहवें सवाल में कुछ कुछ बातें कर रहे हैं, चार सवाल है। अच्छा, कह रहे हैं कि नगण्य द्रव्यमान वाली एक रस्सी 20 किलोग्राम द्रव्यमान एवं 20 सेंटीमीटर त्रिज्या के गतिपालक पहिए के रिम पर लपेटी हुई। रस्सी पर 25 न्यूटन का कर्षण बल लगाया जाता है। गतिपालक पहिया एक क्षैतिज धुरी पर लटक रही है, है ना, गतिपालक पहिया कैसी, क्षैतिज धुरी पर लटक रही है, ठीक है, क्षैतिज धुरी है, इसके ऊपर यह लटक रही है, ठीक है, जिसके बेयरिंगों में घर्षण नहीं। भाई ऐसा एक पहिया लेकर के इस तरीके से क्या करे लटकाया गया, ऐसा ऐसा एक, है ना, वो साइकिल का पहिया ऐसा पकड़ लो भैया, ऐसा समझ। नगण्य द्रव्यमान वाली रस्सी है जिसका किलोग्राम 20 किलोग्राम द्रव्यमान और 20 सेंटीमीटर त्रिज्या के गतिपालक पहिए पर लपेटी गई है। तो देखिए द्रव्यमान जो है, यहां पर हम वैल्यूज लिख लेते हैं, आगे हम सॉल्व करेंगे। द्रव्यमान जो है वो कितना है भैया, 20 केजी, ठीक है, कितना है 20 केजी, और 20 सेंटीमीटर त्रिज्या है, मतलब रेडियस जो है, त्रिज्या जो है ये कितना है भैया, 20 सेंटीमीटर। लगे हाथों इसको है ना कन्वर्ट कर लो, 20 बटा में 100, खत्म खत्म, 0.2 मीटर, है ना, क्योंकि दिक्कत करेगा ही तो कन्वर्ट कर लो। गतिपालक पहिए के रिम पर लपेटी हुई है, ऐसा कुछ है, ठीक है, इसका रेडियस हो गया हमारा ये, इसके ऊपर इस तरीके से लपेटा गया है, ठीक। गतिपालक पहिए एक क्षैतिज धुरी पर, क्षैतिज धुरी पर लटकाया गया जिसमें बेयरिंगों में कोई घर्षण नहीं। अब पहिए के कोणीय त्वरण की गणना कीजिए, ठीक है, ठीक, चलिए इसको ऐसा नहीं, इसको ऐसा लपेट ही देते हैं, ये इसके ऊपर लपेटी गई है, ये ऐसा ऐसा कुछ लपेटा गया। हमसे कुछ कुछ बातें हो रही हैं। हमसे सबसे पहले बात हो रही है पहिए का कोणीय त्वरण ज्ञात कीजिए। सबसे पहला काम क्या है, पहिए का कोणीय त्वरण। तो कोणीय त्वरण निकालना है, ठीक है, सबसे पहला काम क्या भाई, कोणीय त्वरण हमें इसके अंदर कैलकुलेट करनी है। तो चलिए हम काम करते हैं, सबसे पहले निकाल लेते हैं इसको। तो इस अल्फा को निकालने के लिए, है ना, ये जो अल्फा हमें निकालना है, इस अल्फा को निकालने के लिए थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। क्या मेहनत करनी पड़ेगी? तो मैं कहता हूं देखिए ना, टॉर्क जो होता है, जो टॉर्क होता है बल आघूर्ण, है ना, ये टॉर्क का मतलब अल्टीमेटली क्या है, बल आघूर्ण। बल आघूर्ण जो होता है ये होता किसके बराबर है भाई? तो जिस तरीके से F equals to M A होता है उसी तरीके से ये होता है हमारा आई अल्फा। और मुझे एक और बात पता है, यही बल आघूर्ण होता है बल इंटू लंबवत दूरी, तो मतलब यही हो जाएगा क्या, फोर्स इंटू रेडियस। अब यहां पे ये जो हमने बनाया हुआ था कि भैया ये इस तरीके से एक रस्सी लटक रही है, इसके ऊपर क्या हो रहा है, ये नीचे की तरफ इसके ऊपर फोर्स लग रहा है, वो है कितना, तो 25 न्यूटन का, है ना। यहां पर एक बल भी दिया हुआ है भैया, बल कितना है, F का मान है 25 न्यूटन। तो यहां रख लेते हैं, F है हमारा 25 न्यूटन का, ये 25 न्यूटन का। अब यहां पर हमें कैलकुलेट करना अल्फा, तो अल्फा क्या मिलेगा, देखिए alpha equals to F into R upon I. तो F और आर तो दिख रहा है, है ना, आई नहीं है तो आई निकालना पड़ेगा, आई निकाल के लिए आते हैं। चलिए, तो आई के लिए हमें पता है, एक काम करते हैं, इधर आता हूं, मैं कहता हूं देखिए जड़त्व आघूर्ण, जड़त्व आघूर्ण I equals to होता है भैया एम आर स्क्वायर। अब I equals to M की वैल्यू तो गिवन है ना 20, और आर कितना है भाई 0.2, तो ये हो जाएगा 20, है ना, और आर हो गया 0.2 का स्क्वायर। लेकिन एक ट्विस्ट है क्या, तो इसका एम आर स्क्वायर अगर हम इसमें बात करते हैं तो ये कितना होगा भाई, है half of M R square, कितनी हो जाएगी one upon two M R square. One upon two क्यों लगा रहा हूं, क्योंकि ये जड़त्व आघूर्ण किसके लिए भाई, तो एक गतिपालक पहिया है। ये क्या है, गतिपालक पहिया, खोखला रिंग नहीं है, खोखला ऐसा रिम नहीं है, खोखला रिम होता तो हम जाते किस एम आर स्क्वायर, लेकिन ये पहिया है पूरी तरीके से ऐसा, तो ये हाफ एम आर स्क्वायर। अब ठीक है, तो I equals to कितना मिल गया भाई, तो ये वन अपॉइंट टू, तो ये तो टेन कर ही देता हूं, पॉइंट टू का स्क्वायर पॉइंट जीरो फोर, अगर आई लिखूं भी तो ये कितना हो जाएगा पॉइंट फोर, ठीक है, क्या हो गया point four K G metre square. अब तो मिल गया ना हमारा पहला आंसर अल्फा, क्या है भाई point four K G metre square. तो अब हो गया अल्फा, एफ की वैल्यू हमारे पास में थी 25, आर की वैल्यू पॉइंट टू, और हमारा आई आ चुका है point four, zero point four. तो ये पॉइंट से पॉइंट तो गया, दो से दो बार में कैंसिल, और ये दो से ट्वेल्व पॉइंट फाइव, मतलब अल्फा जो मिल गया ये कितना मिल गया भाई, तो बारह दशमलव पांच, बारह दशमलव पांच रेडियन पर सेकेंड स्क्वायर, रेडियन पर सेकेंड स्क्वायर। ठीक है, ये अल्फा की वैल्यू मिल गई। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अगले सवाल में कह रहे हैं कि दो मीटर रस्सी खुलने तक कर्षण बल द्वारा किए गए कार्य की गणना कीजिए। अब दो मीटर रस्सी खुली है, है ना, तो कार्य कितना होगा। देखिए दूसरा सवाल, दो मीटर रस्सी खुलने पर अर्थात विस्थापन कितना हो गया भैया, तो विस्थापन हो गया हमारा दो मीटर। ठीक है, विस्थापन कितना हो गया दो मीटर, तो कार्य कितना होगा, कार्य जो होता है यह होता है हमारा बल इंटू विस्थापन। बड़ा ही सिंपल सा सवाल है भैया। तो वर्क डन जो मिला मुझे, बल कितना, फोर्स कितना भैया, पच्चीस न्यूटन का। जो फोर्स लग रहा है इस पे कितने का, पच्चीस न्यूटन का। ये जो फोर्स लग रहा है वो कितने का, पच्चीस न्यूटन। और विस्थापन कितना हो रहा है भाई, तो विस्थापन हो रहा है दो मीटर इंटू टू, कितना, तो फिफ्टी जूल। क्या निकल गया, पचास जूल। सेकंड का भी आंसर। अब थर्ड में आते हैं, थर्ड में देखते हैं क्या कहानी है। थर्ड में कह रहे हैं कि इस क्षण पर पहिए की गतिज ऊर्जा की गणना कीजिए। मानिए कि पहिया शून्य से गति करना प्रारंभ करता है, यानी शून्य से ये पहिया जो है प्रारंभ कर रहा है गति करना। मुझे यहां पर गतिज ऊर्जा चाहिए, तो गतिज ऊर्जा, घूर्णी गतिज ऊर्जा अल्टीमेटली अब मुझे निकालनी पड़ेगी, घूर्णी गतिज ऊर्जा। तो काइनेटिक एनर्जी घूर्णी कितनी होती है भाई, तो यह होता है हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। अब सवाल है कि आई तो है मेरे पास, ओमेगा स्क्वायर चाहिए। अब ओमेगा स्क्वायर कैसे मिलेगा भाई, तो ओमेगा स्क्वायर निकालने के लिए हमें थोड़ी सी करनी पड़ेगी मेहनत, है ना। तो सबसे पहले तो हम निकाल लेते हैं कि भाई आ, विस्थापन कितना होगा। तो कह रहा हूं मैं कि दो मीटर घूर्णन बराबर, तो खुली हुई रस्सी की लंबाई, जितनी रस्सी खुली है, ठीक है, उसको अगर इसके इसके ये पहिए के त्रिज्या से डिवाइड कर दूं, पहिए के त्रिज्या से डिवाइड कर दूं, तो मुझे घूर्णन नहीं मिल जाएगा भैया। देखिए अगर ये ये दो मीटर की रस्सी है और मैं कहता हूं इसका रेडियस कितने का भैया, एक मीटर का, तो इससे अगर डिवाइड कर दूं, है ना, तो मुझे इसका मिल जाएगा ना कि रस्सी कितनी बार घूमी होगी। तो सीधे सीधे मैं क्या करता हूं, डिवाइड करता हूं। तो खुली हुई रस्सी की लंबाई कितनी है भैया, दो, और हमारे पास कितना है, पॉइंट टू है इसकी त्रिज्या।
दो मीटर खुली है और त्रिज्या है मेरे पास पॉइंट टू मीटर। अगर मैंने इसे डिवाइड कर दिया है ना, तो ये कितना बन जाएगा भाई, इसको ऊपर उठा के दस कर दीजिए तो ये दो से दो कैंसिल हो गया, यानी दस रेडियन। क्या मिलेगा भाई, दस रेडियन। अब मुझे ओमेगा स्क्वायर चाहिए, तो मैं कहता हूं देखिए किसमें मिल जाएगा, थर्ड इक्वेशन चले, घूर्णी गति के, घूर्णी गति के तृतीय समीकरण से। तो तृतीय समीकरण क्या कहता है भैया, ये कहता है omega square is minus omega naught का square is equal to two alpha theta. बिल्कुल same to same v square minus u square equals to two a s, बिल्कुल ऐसा ही दिख रहा है, बस घूर्णी में चल रहा है, ठीक। तो अब ओमेगा स्क्वायर इक्वल्स टू क्या लिख लूंगा, ओमेगा नॉट का square plus two alpha theta. अब भैया ओमेगा नॉट का स्क्वायर मतलब ओमेगा नॉट तो जीरो था, ये जीरो हो गया, plus two time alpha, alpha की वैल्यू अभी हम लोगों ने कैलकुलेट करी कहीं ना कहीं, ये रहा 12.5, तो ये हो गया 12.5। थीटा, थीटा कितना निकलेगा भैया, जो घूर्णन निकला है ये है ना थीटा, तो थीटा मिल गया मुझे 10। इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये 125 हो गया है ना, 10 का मल्टीप्लाई करेंगे 125 हो गया, 125 दूनी 250, मतलब ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू जो मिल गई वो सीधे सीधे मिल गई कितना, 250। अच्छा ठीक है, चलिए तो अब रख देते हैं हम सीधे कहां पे ले आकर के, इस फॉर्म में। तो अतः यहां पर वन अपॉइंट टू आई की वैल्यू पॉइंट फोर इंटू दो सौ पचास, इससे कैंसिल करेंगे कितना हो जाएगा पॉइंट टू, पॉइंट टू का मतलब कितना, दो सौ पचास दूनी पांच सौ और एक दशमलव लग जाएगा, मतलब पचास जूल। कितना मिला आपको, पचास जूल। यानी यहां पर दो मीटर रस्सी खुलने पर भी कितना मिला था, पचास जूल। और मैं कह रहा हूं कि घूर्णी गतिज ऊर्जा कितनी है भाई, ये भी पचास जूल। मतलब एक बात समझ में आ रही है कि भैया यहां पर ये जितना डिस्प्लेस होकर के वर्क डन करेंगे, ये घूम करके भी उतना ही कार्य करेगा। ये जितना विस्थापित होकर के कार्य कर रहा है उतना ही ये घूम करके काम करेगा। तो ऐसा नहीं कह सकते क्या कि विस्थापन करने में जितनी एनर्जी हमने लॉस करी है वही एनर्जी इसके घूर्णन में चली गई, या फिर मैं कहता हूं जितने का काम मैंने इसको रैखीय रूप से विस्थापित करने में की है उतने का ही काम यहां पर हुआ है क्या, घूर्णन में। तो देखिए ना, आखिरी सवाल कहते हैं बी और सी के उत्तरों की तुलना कीजिए। तो बी और सी के उत्तर के ही तुलना है, क्या है भैया, बी मतलब 50 जूल, ये भी आया था 50 जूल ये। तो इसका मतलब समझ में आता है कि इसमें जो हमारा रैखिक है ना, रैखिक इसके अंदर में कार्य जो हो रहा है वो किसके बराबर है भाई, तो जो इसमें घूर्णी गति हो रही है, घूर्णी गति ऊर्जा हो रही है उसके बराबर है, ठीक है। तो ये दोनों कार्य बराबर हो गए, मतलब लॉस कुछ भी नहीं हुआ। जितना मैंने यहां पर एनर्जी खर्च करी उससे ये पूरी की पूरी तरीके से क्या हो गया, ये रिम रोटेट हुआ।
जैसे साइकिल के पहिए की भी बात करिए तो उस पर चेन क्या करता है, जाकर के वो बियरिंग्स के जरिए उसको घुमाता है पहिए को। तो मैं कहता हूं जितना मैंने उस पैडल के ऊपर बल लगाया, जितना वो चेन के जरिए मैं चेन को आगे की तरफ खिसकाया, उतनी ही पहिया गोल घूमी है। तो बात बराबर हो गई। तो मतलब चलिए इसका कंपैरिजन भी हो गया, है ना, ठीक है। तो भाई इस प्रकार से कुल हमने 16 क्वेश्चंस के माध्यम से इस चैप्टर के अंतर्गत आने वाले मिसलेनियस टाइप के, मतलब बहुत सारे वैरायटीज ऑफ क्वेश्चंस हम लोगों ने देखे, समझे, सीखे। और ऑलरेडी हम लोगों ने क्या करा हुआ है भाई, तो हमने ऑलरेडी इस चैप्टर को पढ़ा हुआ है, उसमें भी हम लोगों ने क्वेश्चंस देखे थे। मतलब न्यूमेरिकल्स की एक्सक्लूसिवली मैंने कुछ सीरीज बनाई आपके लिए, जहां पर मैंने अलग-अलग तरीके से फॉर्मेट वाइज एक एक पैटर्न के क्वेश्चंस को कवर अप करा एंड फाइनली हमने मिसलेनियस भी। साथ ही साथ आपको मिल जाता है मैग्नेट ब्रेन्स की तरफ से पूरा कॉन्सेप्ट वीडियो एंड उसके साथ साथ आपकी NCERT के सॉल्यूशन वीडियो, मतलब NCERT के जितने एक्सरसाइज क्वेश्चंस हैं उसको भी हमने आपके लिए सॉल्व करा हुआ है, ठीक है। इसी तरीके से आपको मिल जाता है one shot revision video, MCQs की series, previous year question paper, most important question paper, value based questions, बहुत सारे सेगमेंट्स आपको देखने को मिल जाते हैं। ये पूरा ही कोर्स कंटेंट मैग्नेट ब्रेन्स लेकर के आते हैं आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट। मतलब आप चाहे सीबीएसई से हो, हिंदी मीडियम से हो, या फिर आप सीबीएसई के इंग्लिश मीडियम से हो, या फिर आप किसी भी स्टेट बोर्ड से हो, ये पूरा कोर्स कंटेंट NCERT बेस्ड है एंड आप किसी भी स्टेट बोर्ड से हैं, आपका कोर्स कंटेंट NCERT ही है, तो ये पूरा कोर्स कंटेंट आपके लिए भी लागू होता है। साथ ही साथ अगर आप यूपी एंड बिहार बोर्ड से, तो आपके लिए तो एक्सक्लूसिव प्लेलिस्ट अवेलेबल है, जहां पर आपके बोर्ड के अकॉर्डिंगली हम लेकर के आते हैं ये पूरा ही सेगमेंट। अगर आप हमसे जुड़े एनटीएसई, ओलंपियाड, सीयूईटी या फिर स्पोकन इंग्लिश के लिए, तो भैया बेसिकली बने रहिए इस चैनल के साथ, क्योंकि ये सारे ही कोर्सेज लेकर के आते हैं एक हाई क्वालिटी कंटेंट के साथ, फ्री ऑफ कॉस्ट लेकर के आते हैं, एक्सपीरियंस टीचर्स के साथ लेकर आते हैं। आप चाहते हैं और इंप्रोवाइजेशन और इंप्रूवमेंट, तो सिंपली इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, लिंक को फॉलो कीजिए एंड चेकआउट कर लीजिए अपने लिए बुक्स एंड ई बुक्स, जो कि एक्सक्लूसिवली मैग्नेट ब्रेन्स की टीम द्वारा आपके लिए डिजाइन की गई है। तो फटाफट जाइए, लिंक को फॉलो कीजिए एंड चेकआउट कर लीजिए इन बुक्स एंड ई बुक्स को भी। अब ये हिंदी मीडियम में भी अवेलेबल है। तो भाई जिस तरीके से आप कनेक्टेड हमारे यूट्यूब चैनल पे, ऐसे ही हमसे जुड़ सकते हैं हमारे social media platform that is Facebook, Instagram, Twitter, Telegram पर, जहां पर आपके कोई सजेशंस हो, कोई सुझाव हो, वो हम तक पहुंचा सकते हैं एंड हमारी तरफ से कोई भी नई इंफॉर्मेशन आती है वो फटाफट आप तक पहुंच सकती है। तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब एंड इसे अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दीजिए भाई, क्योंकि उन्हें भी तो बताना है कि मैग्नेट ब्रेन्स हिंदी लेकर के आते हैं क्वालिटी एजुकेशन एक्सपीरियंस टीचर्स के साथ, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो मिल रहे हैं हम अपने अगले सेशन में कुछ और धमाकेदार सीरीज के साथ। तब तक के लिए thanks for watching.